एक बार की बात है, जिग्यासू छात्रों से भरी एक जीवन्त कक्षा में रवी नाम का एक प्रतिभाशाली युवा लड़का रहता था। उनका दिमाग हमेशा सवालों से भरा रहता था और वे जटिल विश्यों को समझने की उत्सुकता के लिए जाने जाते थे। एक दिन, उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने के माध्यम से सबसे कठिन पाठों को आसान बनाने के लिए प्रसिद्ध थे, ने एक नई अवधारणा पेश करने का फैसला किया, in as a, वित्तिय विवर्णों की प्रस्तुती के लिए मानक। शिक्षक ने अपने पाठ की शुरुवात अपने सामान्य मनमोहक तरीके से करते हुए कहा, कल्प ना करो, रवी, तुम एक भव्य किताबों की दुकान के मालिक हो। यह सिर्फ कोई किताबों की दुकान नहीं है. यह शहर की सबसे बड़ी और सबसे पसंदीदा किताबों की दुकान है. अब अंत में प्रत्येक वर्ष आपको अपने ग्राहकों और निवेशकों को यह बताना होगा कि आपकी किताबों की दुकान कैसे चल रही है. क्या यहाँ पैसा कमा रहा है या क्या आपको कुछ चुनोतियों से पार पाना है इसके लिए आपको अपनी वित्तिय कहानी प्रस्तुत करने का एक स्पष्ट तरीका चाहिए रवी उच्सुकतावश आगे की ओर जुग गया लेकिन मैं वह कहानी कैसे बताऊ सर शिक्षक मुस्कुराएं अच्छा सवाल है रवी यहीं पर इंड आज एक आता है जैसे एक अच्छी तरह से लिखी गई किताब की शुरुवात मध्य और अंत होता है आपके वित्तिय विवर्णों को एक संगरचित प्रारूप का पालन करना चाहिए इंड एस एक वह मार्ग दर्शिका है जो आपको बताती है कि उस जानकारी को कैसे व्यवस्थित किया जाए ताकि इसे पढ़ने वाला कोई भी व्यक्ति आपके व्यवसाय को आसानी से समझ सके रवी की आखे जिग्यासा से चमक उठीन तो मुझे इस वित्तिय कहानी में क्या शामिल करना चाहिए अध्यापक समझाने लगे इंड एस एक आपको बैलन्स शीट से शुरुवात करने के लिए कहता है यह आपकी कहानी की नीम्व की तरह है जहां आप दिखाते हैं कि एक निश्चित समय पर आपके व्यवसाय का मालिक क्या है और उस पर क्या बकाया है इसे अपने किताबों की दुकान की वित्तिय स्थिती के रूप में सोचे ऐसा करें आपके पास बैंक के बकाया से अधिक किताबे भरी हुई है बैलन्स शीट से यही पता चलेगा वह रुके रवी को इस विचार को आत्मसात करने के लिए कुछ समय दिया और जारी रखा इसके बाद लाब और हानी का विवर्ण आता है यह वह जगह है जहां आप बताते हैं कि आपके व्यवसाय ने वर्ष के दौरान कितना कमाया और कितना खर्च किया क्या लोगों ने कई किताबे खरीदी या थे बिक्री धीमी है यह विवर्ण दिखाएगा कि आपकी किताबों की दुकान ने लाब कमाया यहानी रवी ने भी साथ-साथ चलते हुए सिर हिलाया और क्या यही सब है? शिक्षक ने हंसते हुए कहा बिल्कुल नहीं, मेरे उच्सुक छात्र उसके बाद आप Cash Flow Statement प्रस्तुत करते हैं यहाँ भाग बताता है कि आपके व्यवसाई में पैसा कैसे आता और जाता है और अधिक? यहाँ आपके किताबों की दुकान की धड़कन की तरह है जो दिखाता है कि इसे सुचारू रूप से चलाने के लिए परियाप्त नकदी है या नहीं रवी ने एक पल के लिए सोचा और पूछा लेकिन क्या होगा अगर मेरा व्यवसाई बढ़ता है और मैं इसे निवेशकों के लिए अच्छा बनाना चाहता हूँ मैं अपने बयानों में ऐसा कैसे कर सकता हूँ शिक्षक ने अपना हाथ उठाया और कहा आ, यह एक महत्वपूर्ण बिंदू है, रवी इंड-A.S.1 के लिए आपको सच्चा होना आवशक है आप जानकारी छिपा नहीं सकते हैं या अपने व्यवसाय को इससे बहतर नहीं दिखा सकते हैं सब कुछ निश्पक्ष और स्पष्ट रूप से प्रस्तुत किया जाना चाहिए आपके पाटकों को, चाहे वे निवेशक हों या ग्राहक उन्हें जो दिखता है उस पर भरोसा करना चाहिए इंड एस एक एक खेल के नियौमों की तरह है यह सुनिश्चित करता है कि हर कोई निश्पक्ष रूप से खेले रवी मुस्कुराया उसे लगा जैसे वह समझने लगा है तो, इंड एस एक मेरे वित्तिय व्यवसाय के लिए एक कहानी कहने वाली मार्गदर्शिका की तरह है जो यह सुनिश्चित करती है कि मैं अपनी किताबों की दुकान की स्थिती को स्पष्ट और सच्चाई से प्रस्तुत करूँ शिक्षक ने गर्व से सिरहिलाया बिलकुल, रवी, आप समझ गए याद रखें, एक महान कहानी की तरह स्पष्टता और इमानदारी महत्वपूर्ण है इंड आज एक आपको एक स्पष्ट तस्वीर चित्रित करने में मदद करता है ताकि हर कोई जान सके कि आपकी किताबों की दुकान वित्तिय रूप से कैसे चल रही है रवी ने उस दिन कक्षा छोड़ दी इस विश्वास के साथ की अब वह अपने शिक्षक के अविस्मरणी या कहानी कहने के कौशल की बदौलत वित्तिय विवर्ण ठीक से प्रस्तुत करने के महत्व को समझ सकता है क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें सदस्यता लें टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक धूप भरी दोपहर में रवी जिग्यासु छात्र कक्षा में बैठा था अपने शिक्षक से एक और मनोरम पाठ के लिए तयार जो अपनी कहानी कहने के जादू के लिए दूर दूर तक जाना जाता था आज शिक्षक ने एक नई अवधारणा को समझाने का वादा किया था इंड ऐस दो जो सूची से संबंधित है शिक्षक ने शुरू करते ही मुस्कुराते हुए कहा रवी चलो हम तुम्हारी किताबों की दुकान पर वापस चलते हैं अब कलपना कीजिए कि आपकी अलमारिया सभी प्रकार की पुस्तकों से भरी हुई है ये पुस्तके आपका स्टॉक है या लेखांकन के संदर्भ में आपकी इंवेंटरी है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि यह कैसे पता लगाया जाए कि इस इंवेंटरी का मूल्य कितना है रवी की आखे जिग्यासा से चमक उठीन मैंने इसके बारे में सोचा है सर लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी पुस्तकों का मूल्य कितना है शिक्षक ने सिर हिलाया खुश होकर की रवी सही प्रश्न पूछ रहा था यही पर इंडास दो आता है यह वह मार्क दर्शिका है जो आपके जैसे व्यवसायों को उनकी सूची के मूल्य का पता लगाने में मदद करती है इसे यह सुनिश्चित करने की एक विधी के रूप में सोचे कि आप अपनी अल्मारियों पर रखी हर चीज का सही मूल्य जानते है रवी उत्सुक था तो मैं अपनी इन्वेंट्री के मूल्य की गणना कैसे करूँ सर शिक्षक आगे की ओर जुके मानो कोई रहस्य साजा करने जा रहे हो दो मुख्य चरण है रवी सबसे पहले यह तै करना है कि किताबे अपने स्टोर तक लाने में आपको कितना खड़ जाएगा इसमें प्रकाशक से किताबे खरीदने के लिए आपके द्वारा भुक्तान की गई कीमत परिवहन लागत और यहां तक कि उन्हें अपने गोदाम में संग्रहित करने की लागत भी शामिल है रवी की आखे चौड़ी हो गई क्योंकि उसे एहसास हुआ कि इसमें कितने कारक शामिल थे तो मुझे किताब की कीमत के अलावा और भी बहुत कुछ सोचना होगा शिक्षक ने सिरहिलाया बिलकुल यहां केवल वह कीमत नहीं है जो आप किताब के लिए चुकाते हैं आपको उन लागतों के बारे में भी सोचना होगा जो उन पुस्तकों को बेचने के लिए तयार करने के लिए आवशक है यहां पहला भाग है लागत का पता लगाना रवी ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा लेकिन क्या होगा अगर किताबे अच्छी तरह से नहीं बिक रही हैं या वे बहुत लंबे समय से शेल्फ पर पड़ी हैं शिक्षक जानबूच कर मुस्कुराए आ, यहां हमें दूसरे भाग पर लाता है इंड एस दो हमें बताता है कि लागत की गणना करने के बाद आपको इसकी तुलना शुद्ध वसूली योग्य मूल्य से करनी होगी यहां वह राशी है जिस पर आप बिक्री के लिए किसी छूट या खर्च पर विचार करने के बाद पुस्तक बेचने की उम्मीद करते है यदी शुद्ध वसूली योग्य मूल्य लागत से कम है तो आपको अपनी इन्वेंटरी का मूल्य कम करना होगा रवी हैरान लग रहा था मैं मूल्य क्यों कम करूंगा, सर? अपने इसे 100 रुपय में खरीदा था लेकिन अब कोई भी इसे उस कीमत पर खरीदना नहीं चाहता नई किताबों के लिए जगह खाली करने के लिए आपको इसे 60 रुपय में बेचना पड़ सकता है इस मामले में शुद्ध वसूली योग्य मूल्य आपके द्वारा भुकतान की गई राशी से कम है इसलिए आपको इसे अपने खातों में प्रतिबिम्बित करना होगा इंड एस दो यह सुनिश्चित करता है कि आपकी इन्वेंटरी का अधिक मूल्यांकन नहीं किया गया है जो आपके व्यवसाय की अधिक सटीक तस्वीर दिखाता है रवी ने धीरे से सिरहिलाया तो मुझे अपनी पुस्तकों का मूल्य लागत और उस राशी दोनों के आधार पर तै करने की जरूरत है जिस पर मैं उन्हें बेच सकता हूँ बिल्कुल रवी शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कहा और याद रखें, इन्ड एस दो आपको अपनी इन्वेंटरी में कोई अनावशक लागत जोडने की अनुमती नहीं देता है आप विज्यापन या सामान्य प्रशासनिक व्याय जैसी चीजे शामिल नहीं कर सकते केवल किताबों से सीधे तोर पर जुड़ी लागते जैसे उन्हें खरीदना, परिवान करना या भंडारन करना शामिल की जानी चाहिए रवी ने एक पल सोचा और फिर पूछा लेकिन यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है सर? शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई यह महत्वपूर्ण है क्योंकि इन्वेंट्री आपके व्यवसाई की संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा है यदि आप अपनी इन्वेंट्री को अधिक महत्व देते हैं तो ऐसा लग सकता है कि आपका व्यवसाई वास्तव में उससे बहतर प्रदर्शन कर रहा है यह उन लोगों को गुम्रा कर सकता है जो आपकी किताबों की दुकान में निवेश करना चाहते हैं या यहां तक की अच्छे निरने लेने की आपकी क्षमता को भी प्रभावित कर सकते हैं Ind as though यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि आपकी inventory का सही मूल्यांकन किया गया है, ताकि हर कोई आपके व्यवसाई की सही तस्वीर जान सके. रवी अधिक आत्मविश्वास महसूस करते हुए मुस्कुराया. अब मैं समझ गया. सर, Ind as though मुझे मेरी अलमारियों पर रखी पुस्तकों के सही मूल्या का पता लगाने में मदद करता है. यह सुनिश्चित करते हुए कि मैं उनकी कीमत को बढ़ा च्छा कर नहीं आगता. शिक्षक ने गर्व से सिर हिलाया. बहुत बढ़िया. रवी. याद रखें, जैसे एक अच्छी कहानी को सच्चाई से बताने की जरूरत होती है. वैसे ही आपकी सूची का मूल्यांकन भी इमानदारी से किया जाना चाहिए. Ind as though आपको सही रास्ते पर बने रहने में मदद करने के लिए है. यह सुनिश्चित करते हुए कि आपकी किताबों की दुकान की कहानी हमेशा सटीक और निश्पक्ष हो. रवी ने उस दिन अपनी सूची को संभालने की सपष्ट समझ के साथ कक्षा छोड़ी. सबसे जटिल लेखांकन अवधारणाओं को भी सरल. यादगार कहानियों में बदलने की अपने शिक्षक की अद्विती अक्षमता के लिए धन्यवाद. क्रिप्या सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं. एक बरसात की दोपहर, सदैव जिग्यासू छात्र रवी, कक्षा में बैठा, खिर्की से बारिश को टकराता हुआ देख रहा था. वह गहरी सोच में डूबा हुआ था जब उसका प्रसिद शिक्षक एक और महत्वपूर्ण पाठ पढ़ाने के लिए तैयार होकर अंदर आया. आज का विशय इंड एस साथ था, जो नकदी प्रवाह के विवरण को शामिल करता है. शिक्षक, जो जटिल अवधारनाओं को आकरशक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, ने अपने सामान्य तरीके से शुरुवात की, रवी, कल्पना कीजिए कि जो बारिश आप बाहर देख रही हैं, वह आपके व्यवसाय में आने और जाने वाले पैसे की तरह ह कुछ दिनों में लगातार भारी बारिश होती है और कुछ दिनों में आसमान साफ रहता है, लेकिन चाहे बारिश हो रही हो या नहीं, आपको यह जानना होगा कि आपका पैसा कहां से आ रहा है और कहां जा रहा है, है ना? रवी ने उच्सुकतावश सिर हिलाया हाँ, सर लेकिन मैं अपने व्यवसाय में यह सब कैसे ट्रैक करूँ? रवी की बढ़ती जिग्यासा को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराए अच्छा सवाल है, रवी यही पर इंड-एस साथ चित्र में आता है यह आपको नकदी प्रवाह का विवर्ण बनाने में मदद करता है जो एक मानचित्र की तरह है जो दिखाता है कि एक निश्चित अवधी में आपके व्यवसाय में नकदी कैसे आती और जाती है रवी समझने को उच्सुक होकर जुग गया तो यह नकषा कैसे काम करता है श्रीमान शिक्षक ने आगे कहा चलो इसे तोड़े रवी अपनी किताबों की दुकान की फिर से कल्पना करें ऐसे तीन मुख्य रास्ते हैं जिनसे नकदी आपके व्यवसाय में आ और जा सकती है इन डैस साथ आपको इन्हें तीन श्रेणियों में विभाजित करने के लिए मार्ग दर्शन करता है परिचालन गतिविधिया, निवेश गतिविधिया और वित्पोशन गतिविधिया इन में से प्रत्येक आपके व्यवसाय की नकदी कहानी का एक अलग हिस्सा दिखाता है रवी की आखे चमक उठी इन में से प्रत्येक पत का क्या मतलब है, श्रीमान? रवी की सगाई से खुश होकर शिक्षक मुस्कुराए आइए परिचालन गतिविधियों से शुरुवात करें यह आपके व्यवसाय का मूल है रोज मर्रा की चीजे जो नकदी लाती हैं और बाहर भेजती हैं जब ग्राहक किताबे खरीदते हैं तो आपको मिलने वाले पैसे के बारे में सोचें यह नकदी आ रही है वे नकदी बाहर जाने के उदाहरण है इंडएस साथ आपको इंदैनिक गतिविधियों पर नजर रखने में मदद करता है ताकि आप देख सकें कि आपका व्यवसाय सुचारू रूप से चलने के लिए परियाप नकदी कमा रहा है या नहीं रवी ने सिर हिलाया तो यह मेरी किताबों की दुकान की जीवन रेखा की तरह है सर शिक्षक की आँखें गर्व से चमक उठीन बिलकुल रवी अब दूसरे रास्ते पर चलते हैं निवेश गतिविधिया यह वह जगह है जहां आप लंबी अवधी की संपत्ती खरीदने के लिए इस्तिमाल की गई नकदी दिखाते हैं जैसे कि यदि आप अधिक अलमारियां खरीदने या यहां तक की अपनी किताबों की दुकान की एक नई शाखा खोलने का निर्णय लेते हैं यह वह जगह भी है जहां आप संपत्ती बेचने से प्राप्त होने वाली नकदी को रिकॉर्ड करते हैं उदाहरन के लिए यदि आपने कुछ पुराने उपकरण बेचे हैं तो उस बिक्री से आपको जो पैसा मिलेगा वह यहां दिखाया जाएगा रवी ने एक पल रुख कर पूझा तो यह मेरे व्यवसाई में बड़े बदलावों के बारे में है, है ना? शिक्षक ने सिर हिलाया हाँ, यह आम तौर पर एक बार की या कभी कभार होने वाली घटनाएं है वे दिखाते हैं कि आप अपने व्यवसाई के भविश्य में निवेश कर रहे हैं या नहीं रवी का दिमाग यह सोच कर चक्रा गया कि एक दिन उसकी किताबों की दुकान कैसे बढ़ेगी और आखिरी रास्ते के बारे में क्या? सर, शिक्षक करीब आ गये, यह जानते हुए कि यह सब एक साथ लाने की कुझी थी आखिरी रास्ता है फाइनेंसिंग एक्टिविटीज यह वह जगह है जहां आप अपने व्यवसाई को वित्पोशित करने के तरीके से संबंधित नकदी को ट्रैक करते हैं यदि आप अपनी किताबों की दुकान का विस्तार करने के लिए रिण लेते हैं, तो रिण से प्राप्त नकदी यहां जाती है इसी तरह, जब आप उस रिण को चुकाते हैं, तो बाहर जाने वाली नकदी भी यहां दर्ज की जाती है यदि आपका व्यवसाय लाभांश का भुकतान करने के लिए परियाप्त रूप से विक्सित हो गया है, तो यहां आपके द्वारा निवेशकों को वापस दिया गया पैसा भी दिखाता है रवी का चहरा समझ से चमक उठा तो नकदी प्रवाह का विवरण मुझे दिखाता है कि मेरे व्यवसाय में पैसा कहां से आता है और कहां जा रहा है, ठीक है चाहे वह रोज मर्रा की बिक्री से हो, बड़े निवेश से हो, या रिन से हो, शिक्षक गर्मजोशी से मुस्कुराए यह सही है, रवी, और सबसे अच्छी बात यह है कि इन्डैस साथ का उप्योग करके आप देख सकते हैं कि आपका व्यवसाय स्वस्थ है या नहीं उदाहरन के लिए भले ही आप लाब कमा रहे हो, यदि आपकी परिचालन गतिविधिया परियाप्त नकदी नहीं ला रही है, तो आपको अपने बिलों का भुक्तान करने में कठिनाई हो सकती है यह विवर्ण आपको अपने व्यवसाय की नकदी स्थिती की बड़ी तस्वीर देखने में मदद करता है रवी ने एक पल सोचा, फिर पूछा, लेकिन यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है सर? तीचर ने सोच समझ कर रवी की ओड देखा कल्पना करो रवी, अगर आपकी किताबों की दुकान में स्टॉक और उपकरण जैसी चीजों के लिए बहुत सारा पैसा बंधा हो लेकिन आपके करमचारियों को भुकतान करने या नई किताबे खरीदने के लिए बहुत कम नकदी हो आप परेशानी में पढ़ सकते हैं, भले ही कागस पर ऐसा लगे कि आपका व्यवसाय अच्छा चल रहा है नकदी प्रवाह का विवरण यह सुनिश्चित करता है कि आप न केवल मुनाफे पर बलकि नकदी प्रवाह पर भी ध्यान केंदरित कर रही हैं, जो आपके व्यवसाय को जीवित रखता है तुकडों को एक साथ आते हुए महसूस करते हुए रवी मुस्कुराया अब मैं समझ गया, सर इंडाय साथ मुझे आने और जाने वाली सभी नकदी पर नजर रखने में मदद करता है जिससे यह सुनिश्चित हो जाता है कि मैं देख सकता हूँ कि मेरा व्यवसाय वास्तव में कैसा चल रहा है अध्यापक ने रवी की पीठ थपत पाई बहुत बढ़िया, रवी याद रखें, जैसे बार से बचने के लिए बारिश के पानी का ठीक से बहना जरूरी है वैसे ही आपके व्यवसाय में नकदी का प्रबंधन भी अच्छे से होना चाहिए इंड एस साथ आपको यहाँ देखने में मदद करता है कि आपकी नकदी कहां बह रही है ताकि आपकी किताबों की दुकान बिना किसी आश्चर्य के फलफूल सके रवी ने उस दिन यह स्पष्ट समझ के साथ कक्षा छोड़ी की नकदी प्रबाह का विवरण कैसे काम करता है अपने शिक्षक की अविश्वसनी या कहानी के लिए धन्यवाद जिसने सबसे जटिल विचारों को भी सरल बना दिया क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उज्जवल सुभा में रवी ने प्रत्याशा की भावना के साथ कक्षा में प्रवेश किया आज का दिन विशेश था, क्योंकि उनके शिक्षक, जो अपनी मंत्रमुग्द कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिध थे, एक नए और दिल्चस्प विशय को समझाने के लिए तयार थे, इन्ड एज आठ, जो लेखांकन नीतियों, लेखांकन अनुमानों में परिवर्तन और त्रूटियों से संबंधित है रवी की उत्सुक अभिव्यक्ति को देखते हुए, शिक्षक ने गर्म जोशी भरी मुस्कान के साथ कक्षा का स्वागत किया सुप्रभात, सभी को आज, हम लेखांकन की दुनिया में एक यात्रा शुरू करने जा रहे हैं, बिलकुल अलग-अलग रास्तों वाले जंगल में घूमने की तरह प्रत्यक पत एक व्यवसाय द्वारा लिये गए निर्णय का प्रतिनिधित्व करता है और यहां हमारे द्वारा बताई गई वित्तियक कहानी को कैसे प्रभावित करता है रवी की जिग्यासा बढ़ी रास्तों से आपका क्या मतलब है सर शिक्षक ने उत्तर दिया आईए कलपना करें कि आप अपनी प्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं रवी जब आप निर्णय लेते हैं कि अपनी पुस्तकों की लागतों को कैसे रिकॉर्ड किया जाए या उनके मूल्य की गणना कैसे की जाए तो आप अपनी लेखांकन नीतियां चुन रहे हैं इंडाजार्थ आपको इन विकल्पों को समझने में मदद करता है और यदि आप उन्हें बदलने का निर्णय लेते हैं या यदि आप कोई गल्ती करते हैं तो क्या होता है रवी ने उच्सुकतावश सिर हिलाया तो ये लेखांकन नीतियां क्या है शिक्षक ने आगे कहा लेखा नीतियां आपके व्यवसाई के लिए निर्धारित नियौमों की तरह है वे आपको अपने लेंदेन को रिकॉर्ड करने के तरीके के बारे में मार्ग दर्शन करते हैं उदाहरण के लिए आप फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पद्धती का उप्योग करके अपनी इन्वेंटरी की लागत रिकॉर्ड करने का निर्णय ले सकते हैं जिसका अर्थ है कि आप सबसे पुरानी किताबे पहले बेचते हैं यह विकल्प दर्शाता है कि आप वित्तिय रूप से अपने व्यवसाई का प्रतिनिधित्वक कैसे करना चाहते हैं रवी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा तो मेरी पसंद का तरीका मेरे वित्तिय विवर्णों के स्वरूप को प्रभावित कर सकता है बिलकुल शिक्षक ने कहा विभिन लेखांकर नीतियां अलग-अलग वित्तिय परिणामों को जन्द दे सकती है इसलिए इंडाज आठ के लिए आवशक है कि आप अपनी नीतियों में सुसंगत रहें ताकि आपके वित्तिय विवर्ण समय के साथ तुलनिय बने रहें यदि आप अपनी लेखांकर नीति को बदलने का निरने लेते हैं तो आपको अपने विवर्णों में परिवर्तन के कारणों और प्रभावों का खुलासा करना होगा रवी की भौमें सोच में पड़ गई क्या होगा यदि मुझे एहसास हो कि मुझे पहले लगाए गए अनुमान को बदलने की जरूरत है उदारन के लिए यदि मैंने शुरू में अनुमान लगाया था कि वर्ष के दौरान एक निश्चित संख्या में किताबे बिकेंगी लेकिन बाद में मुझे पता चलता है कि मैंने गलती की है रवी के व्यावारिक प्रश्न की सराहना करते हुए शिक्षक मुस्कुराए आ, यही वह जगह है जहां लेखांकन अनुमानों में परिवर्तन लागू होते हैं ये परिवर्तन व्यवसाय की स्वाभाविक प्रक्रिया का हिस्सा है कभी-कभी आप नई जानकारी एकत्र करते हैं या महसूस करते हैं कि आपके पिछले अनुमान सटीक नहीं थे आपके मामले में यदि आपने शुरू में अनुमान लगाया था कि कि किसी लोकप्रिय पुस्तक की 200 प्रतियां बिकेंगी लेकिन बाद में पता चलता है कि मांग कम है तो आपको अपने अनुमान को तदनुसार समायोजित करने की आवशक्ता हो सकती है रवी ने लची लेपन के महत्व को समझते हुए सिर हिलाया तो जब मैं अनुमान बदलता हूँ तो मुझे इसे अपने वित्तिय विवर्णों में भी प्रतिबिम्बित करना होगा बिल्कुल रवी शिक्षक ने कहा लेकिन यहां कुंजी यहां है लेखांकन अनुमानों में बदलाव के लिए पूर्वव्यापी समायोजन की आवशक्ता नहीं होती है इसके बजाए आप आगे बढ़ते हुए नया अनुमान लागू करते हैं इसका मतलब है कि आप अपने रेकॉर्ड अपडेट करते हैं लेकिन पिछले विवर्ण नहीं बदलते रवी को इस जानकारी को समझने में थोड़ा समय लगा और त्रूटियों के बारे में क्या? सर, यदि मैं अपने हिसाब किताब में कोई गल्ती करू तो क्या होगा? शिक्षक की अभिव्यक्ती और अधिक गंभीर हो गई अच्छा सवाल है, रवी त्रूटिया विभिन कारणों से हो सकती है चाहे गणितिय गल्तियों से, भूल से या तथ्यों की गल्त फैमी से यदि आपको अपने वित्तिय विवरणों में कोई त्रूटी मिलती है तो इंड अज आठ के अनुसार आपको इसे ठीक करना होगा यदि त्रूटी महत्वपूर्ण है यानि यह आपकी वित्तिय स्थिती को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करती है तो आपको अपने पिछले वित्तिय विवरणों को दोबारा बताना होगा और त्रूटी की प्रकृती का खुलासा करना होगा रवी की आखे चौड़ी हो गई तो अगर मैंने पिछले साल गलती से अपनी बिक्री बहुत अधिक दर्ज कर ली तो मुझे वापस जाकर उसे ठीक करना होगा शिक्षक ने सिर हिलाया हाँ, और इसके बारे में पारदर्शी होना महत्वपूर्ण है त्रूटियों को सुधार कर और आवशक्ता पढ़ने पर अनुमान बदल कर आप अपनी वित्तिय रिपोर्टिंग की अखंडता को बनाये रखते हैं यह आपके किताबों की दुकान की सटीक वित्तिय तस्वीर प्रदान करने की आपकी प्रतिबधता को दर्शाता है त्रूटियों को सुधारने में मदद करता है ताकि मेरी वित्तिय कहानी सच्ची और स्पष्ट रहें बिल्कुल रवी शिक्षक गर्व से जूम उठे आपने इसे पूरी तरह से समझ लिया है जिस तरह एक अच्छी कहानी सटीक और सम्मोहक होनी चाहिए उसी तरह आपके वित्तिय विवर्णों में आपके व्यवसाई की वास्तविक स्थिती प्रतिबिम्बित होनी चाहिए इमानदारी का यह सिध्धान्त ही आपकी किताबों की दुकान की कहानी को विश्वस्निय और भरोसेमंद बनाए रखता है जैसे ही रवी उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंडेयस आर्ट के बारे में ज्यान से सशक्त महसूस किया उसे एहसास हुआ कि लेखांकन की दुनिया केवल संख्याओं के बारे में नहीं है या एक ऐसी कहानी बताने के बारे में था जो माइने रखती थी जो उसकी किताबों की दुकान को उजवल भविश्य की ओर ले जा सकती थी कृप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक धूप भरी दोपहर में रवी ने कक्षा में प्रवेश किया अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकरशक पाठ के लिए उचसाहित होकर, जो अपनी कहानी कहने की प्रतिभा के लिए जाना जाता है आज का विशय इंड एस दस था, जो रिपोर्टिंग अवधी के बाद की घटनाओं पर केंद्रित है अपनी सीट पर बैठते ही रवी अपनी उचसुकता पर काबू नहीं रख सका शिक्षक ने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ शुरुवात की, सभी को शुब दोपहर आज, हम उन घटनाओं की अवधारणा का पता लगाने जा रहे हैं, जो रिपोर्टिंग अवधी के बाद, लेकिन वित्तिय विवर्णों को अंतिम रूप देने से पहले घटित होती है कल्पना कीजिए, रवी, आप अपनी प्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं आपने अभी-अभी वर्ष के लिए अपना वित्तिय विवर्ण पूरा किया है, लेकिन तभी आपको कुछ आश्चर्य जनक समाचार सुनने को मिलते हैं आएए जाने कि यहाँ खबर आपकी वित्तिय कहानी को कैसे प्रभावित कर सकती है रवी सीखने के लिए उच्सुक होकर आगे की ओर जुख गया कैसी खबर? सर शिक्षक ने आगे कहा, मान लीजिये कि यहाँ मार्च का अंध है और आपने वित्तिय वर्ष के लिए अपने खाते बंद कर दिये हैं जब आप अपने आपूर्ति करता से कॉल प्राप्त करते हैं, तो आप अपना वित्तिय विवर्ण बैंक को भेजने वाले होते हैं वे आपको सूचित करते हैं कि दुरलब पुस्तकों की खेप, जिसका आप बेसबरी से इंतजार कर रहे थे अप्रत्याशित परिस्थितियों के कारण विलंबित हो गई है शिप्मेंट अब मई में आने वाला है रवी ने भी साथ-साथ चलते हुए सिर हिलाया इससे मेरे वित्तिय विवर्ण पर क्या प्रभाफ पड़ेगा? सर, उतक्रिष्ट प्रश्न, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया इंड-स-10 के अनुसार, आपको यह आकलन करने की आवशक्ता है कि क्या यह घटना आपकी रिपोर्टिंग अवधी के अंत में मौजूद सितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान करती है इस मामले में, चुमकी शिप्मेंट मार्च में आना था इसलिए आपको इस बात पर विचार करना चाहिए कि क्या आपको अपने वित्तिय विवर्णों में किसी प्रभाव को पहचानना चाहिए यदी देरी का मतलब है कि आप बिक्री का एक महत्वपूर्ण अवसर चूग जाएंगे तो आपको उस तथ्य का खुलासा करने की आवशक्ता हो सकती है भले ही इससे आपके वित्तिय विवर्णों में संख्याएं न बदलें रवी ने एक क्षण सोचा तो मुझे यह तै करना होगा कि इस जानकारी को शामिल करना है या नहीं बिल्कुल शिक्षक ने उत्सा से कहा विचार करने के लिए दो प्रकार की घटनाएं है पहले समायोजन की घटनाएं है जो रिपोर्टिंग तिथी पर मौझूद स्थितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान करती है उदाहरण के लिए यदि आपको पता चलता है कि किसी ग्राहक ने रिपोर्टिंग अवधी के बाद दोशों के कारण एक बड़ा ओर्डर लोटा दिया है तो यह एक समायोजन घटना होगी और रिटर्ण को प्रतिबिम्बित करने के लिए आपको अपने वित्तिय विवर्ण अपडेट करने की आवशक्ता होगी रवी की आखे समझ से चौड़ी हो गई और दूसरे प्रकार की घटना के बारे में क्या? रवी की सगाई से प्रसन होकर शिक्षक मुस्कुराए दूसरा प्रकार गैरसमायोजित घटनाए है ये वे घटनाए हैं जो रिपोर्टिंग अवधी के बाद घटित होती है लेकिन रिपोर्टिंग तिथी से पहले मौजूद स्थितियों के बारे में नई जानकारी प्रदान नहीं करती है उदाहरण के लिए यदी अप्रेल में आपकी किताबों की दुकान में भीशन आग लग जाती है तो यह एक गैरसमायोजित घटना होगी हालांकी यह महत्वपूर्ण है और आपके भविश्य के कारियों को प्रभावित कर सकता है लेकिन इससे 31 मार्ज तक की वित्तिय स्थिती में कोई बदलाव नहीं आएगा आप इसे अपने वित्तिय विवर्णों के नोट्स में प्रकट करेंगे लेकिन आप आंकडों को समायोजित नहीं करेंगे रवी ने एक पल के लिए इस पर विचार किया तो अगर रिपोर्टिंग अवधी के बाद कुछ महत्वपूर्ण घटित होता है तो मुझे यह निर्धारित करने की जरूरत है कि क्या यहां अतीत को प्रभावित करता है या सिर्फ भविश्य को प्रभावित करता है बिल्कुल रवी शिक्षक ने उत्तर दिया उसकी आँखे अनुमोधन से चमक रही थी इंड एस दस के अनुसार आपको महत्वपूर्ण गैरसमायोजित घटनाओं का खुलासा करना होगा ताकि आपके वित्तिय विवरणों के उप्योग करताओं को आपके व्यवसाई के आगे बढ़ने पर संभावित प्रभावों के बारे में पता चल सके रवी ने और अधिक जानने की उत्सुकता से फिर से अपना हाथ उठाया यदि मैं किसी महत्वपूर्ण घटना का उलेक करना भूल जाओं तो क्या होगा शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई यदि आप रपोर्टिंग अवधी के बाद महत्वपूर्ण घटनाओं का खुलासा करने में विफल रहते हैं तो यह आपके वित्तिय विवरणों के उप्योग करताओं को गुम्रा कर सकता है यही कारण है कि रपोर्टिंग तिथी के बाद होने वाली सभी घटनाओं का आकलन करने और यहाँ निरधारित करने में महनती होना मہत्वपूर्ण है कि उन्हें समायोजित किया जाना चाहिए या खुलासा किया जाना चाहिए पारदर्शिता आपके निवेशकों और ग्रहकों के साथ विश्वास बनाये रखने की कुंजी है रवी मुस्कुराया प्रबुत्थ महसूस कर रहा था तो इंडेस दस मुझे उन घटनाओं पर नजर रखने में मदद करता है जो मेरी किताबों की दुकान को प्रभावित कर सकती है यह सुनिश्चित करते हुए कि मैं अपने व्यवसाई की सच्ची तस्वीर प्रदान करने के लिए सभी आवशक जानकारी साजह करूँ बिल्कुल शिक्षक ने गर्व से कहा याद रखें, एक सम्मोहक कहानी की तरह विवर्ण माइने रखते हैं रिपोर्टिंग अवधी के बाद होने वाली घटनाएं आपके व्यवसाई की कहानी बदल सकती है और आपके वित्तिय विवर्ण पढ़ने वालों के निर्णयों को प्रभावित कर सकती हैं जैसे ही रवी उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंड एस दस की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया उसे एहसास हुआ की लेखांकन केवल संख्याओं के बारे में नहीं है यह उसकी किताबों की दुकान के बारे में एक संपूर्ण और इमानदार कहानी बताने के बारे में था जो चुनौतियों और अफसरों दोनों के माध्यम से उसका मार्गदर्शन कर सके क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक तेज दोपहर में रवी अपने प्रसिद शिक्षक के एक और मनोरम पाठ में गोता लगाने के लिए तयार होकर कक्षा में चला गया आज विशय था इंडएस बारा, जो आईकर को कवर करता है रवी यह जानने के लिए उत्सुक थे कि यह महत्वपूर्ण विशय उनके शिक्षक की अनूठी कहानी कहने की शैली में कैसे सामने आएगा जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज हम आईकर की दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं, जो किसी व्यवसाय के प्रबंधन का एक महत्वपूर्ण पहलू है कल्पना कीजिए, रवी, कि आप अपनी पसंदीदा किताबों की दुकान चला रहे हैं, और आएए देखें कि आएकर आपकी वित्तिय यात्रा में कैसे भूमी का निभाता है रवी उच्षुकता से जुक गया आपका क्या मतलब है सर? शिक्षक ने आगे कहा, मान लीजिए कि एक साल की कड़ी मेहनत के बाद आपकी किताबों की दुकान ने लाब कमाया है आपने कई किताबे बेची हैं और आपके वित्तिय रिकॉर्ड अच्छी आए दर्शाते हैं हाला कि इसका मतलब यह भी है कि आपको अपने करदायत्वों पर विचार करना होगा इंडस्ट्रीज एस बारह के अनुसार आपको अपने वर्तमान बकाया कर और किसी भी स्थगित कर देंदारियों दोनों का हिसाब देना होगा रवी की जिग्यासा बड़ी मौजूदा टैक्स क्या है सर? शिक्षक ने समझाया वर्तमान कर आपके कर योग्य लाब के आधार पर चालू वर्ष के लिए आपके द्वारा दे आईकर की राशी है यहां आपकी कर्योग्याई पर सरकार द्वारा निर्धारित करदर को लागू करके निर्धारित किया जाता है इसलिए यदि आपकी किताबों की दुकान ने 10 लाख रुपए का लाभ कमाया है और करकी दर 25 प्रतिशत है तो आपको उस वर्ष के लिए 2,50,000 रुपए का कर देना होगा इस जानकारी को संसाधित करते समय रवी की आखे चौड़ी हो गई तो मुझे वह पैसा करो के लिए अलग रखना होगा बिल्कुल शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया हाला कि आएकर लेखांकन यहीं समाप्त नहीं होता है हमें स्थगित करों के बारे में भी सोचना होगा यह अवधारणा स्विकार करती है कि कभी-कभी लेखांकन लाब की गणना कैसे की जाती है और कर योग्य लाब की गणना कैसे की जाती है इसके बीच अस्थाई अंतर होते हैं रवी ने अपनी भौहें सिकोड ली अस्थाई मतभेदों से आपका क्या तातपर्य है शिक्षक ने आगे कहा मान लीजिये कि आपने अपनी किताबों की दुकान के लिए पांच लाख रुपए में नई अलमारिया खरी दी सरकार आपको उस वर्ष की पूरी लागत में कटोती करने की अनुमती दे सकती है जिस वर्ष आपने उन्हें खरीदा था यह आपके लेखांकन लाब और कर्योग्य लाब के बीच अंतर पैदा करता है यह अंतर उस चीज की ओर ले जाता है जिसे हम आस्थगित कर परिसंपत्ती या देंदारी कहते है रवी को समझ आने लगा था तो अगर मैं अभी पूरी लागत काट सकता हूँ तो मैं इस वर्ष उतना कर नहीं चुकाऊंगा लेकिन भविश में जब मेरी कटोती कम हो जाएगी तो मुझे और अधिक कर देना होगा सही, शिक्षक ने कहा यदि आप अभी अधिक कटोती कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप अप कम कर का भुकतान करेंगे जिससे कटोती कम होने पर भविश के लिए स्थगित कर देनदारी बनेगी इसके विपरीत यदि आपने कर परिसमपत्यों को स्थगित कर दिया है तो इसका मतलब है कि आप भविश में कम कर का भुकतान करेंगे रवी ने अवधारणा को समझते हुए सिर हिलाया तो यह समय के साथ मेरे कर भुकतान को संतुलित करने जैसा है बिल्कुल रवी शिक्षक ने उत्तर दिया इंड़हस बारा आपको इन स्थगित करों को पहचानने में मदद करता है ताकि आपके वित्तिय विवर्ण आपके करदायत्वों की अधिक सटीक तस्वीर दर्शा सके यह सुनिश्चित करता है कि आप न केवल वर्तमान कर पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं बलकि आने वाले कर के लिए भी तयार है रवी ने दूसरे प्रश्न के साथ हाथ उठाया यदि मैं अपनी करगणा में कोई गलती करू तो क्या होगा शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई यह एक महत्वपूर्ण बिंदू है रवी यदि आप अपनी आयकर देंदारियों या स्थगित करों को पहचानने में गलती करते हैं तो इसके महत्वपूर्ण परिणाम हो सकते हैं यह आपके वित्तिय विवर्णों को प्रभावित कर सकता है और उप्योग करताओं को आपके व्यवसाई की वित्तिय स्थिती के बारे में गुम्राह कर सकता है। पारदर्शिता और सटीकता महत्वपूर्ण है। रवी मुस्कुराया प्रबुत्थ महसूस कर रहा था। तो इन डेस बारा मुझे अपने करदायत्वों पर नजर रखने में मदद करता है और यहां सुनिश्चित करता है कि मैं वर्तमान और भविश्य के कर प्रभावों का सटीक हिसाब रखता हूँ। है ना? बिलकुल शिक्षक गर्व से जूम उठे। ठीक उसी तरह जैसे एक अच्छी तरह से गड़ी गई कहानी में हर विवरण माइने रखता है। आईकर को समझ कर आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपकी किताबों की दुकान वित्तिय रूप से स्वस्थ और नियोमों के अनुरूप बनी रहे। जैसे ही रवी उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने इंड एस बारह की सपष्ट समझ के साथ सशक्त महसूस किया। उसे एहसास हुआ की आईकर का प्रबंधन केवल संख्याओं के बारे में नहीं था, यह उनकी किताबों की दुकान को एक सफल भविश्य के लिए तैयार करने, वर्तमान दायित्वों को भविश्य की जिम्मेदारियों के साथ संतुलित करने और उनकी वित्तिय कहानी में ए एक उजवल और धूप वाली सुभा, रवी कक्षा में चला गया, अपने असाधारन शिक्षक से एक और पाठ के लिए उत्सा से भरा हुआ, जो हर विशय में आकर्शक कहानिया बुनने के लिए प्रसिध था, आज का विशय इंड ऐस सोलह था, जो संपत्ति, सन्यंत्र और उपकरण पर केंद्रित था, रवी यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस अवधारना को कैसे जीवन में लाएंगे, जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्सा के साथ छात्रों का स्वागत किया, सुप्रभात, सभी को, आज, हम संपत् रवी, सन्यंत्र और उपकरण या जैसा कि हम इसे अकसर कहते हैं, पी-पी की आकरशक दुनिया का पता लगाने जा रहे हैं, कल्पना कीजिए, रवी, कि आप अपनी खुद की किताबों की दुकान के गौरवानवित मालिक हैं, आईए यह समझने के लिए एक यात्रा शुर रवी, सन्यंत्र और उपकरण से आपका क्या तातपर्य है? श्रीमान, रवी की जिग्यासा को समझ कर शिक्षक मुस्कुराएं बहुत बढ़िया सवाल, रवी, संपत्ती, सन्यंत्र और उपकरण वे मूर्थ संपत्तियां हैं, जिनका उप्योग आप आए उत्पन्न करने के लिए अपने व्यवसाय संचालन में करते हैं. इनमें आपकी किताबों की दुकान की इमारत, किताबों से भरी अल्मारिया, इन्वेंट्री प्रबंधन के लिए आपके द्वारा उप्योग किये जाने वाले कम्प्यूटर और यहां तक की फरनीचर जहां ग्राहक बैठते हैं, शामिल हो सकते हैं. मूलतह, ये वे परिसंपतियां हैं, जिनका उप्योगी जीवन एक से अधिक लेखांकन अवधिका होता है. रवी ने सिर्हिलाया और तस्वीर देखने लगा. तो, मैं इन परिसंपतियों का हिसाब कैसे दूँ? शिक्षक ने आगे कहा, इंड एस सोला के तहट, पहला कदम अधिग्रहन के समय इन संपतियों की लागत को पहचानना है. उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए एक इमारत खरीदते हैं, तो लागत में न केवल खरीद मूल्य बलकि कोई भी संबंधित खर्च, जैसे कानूनी शुल्क, कर और स्थापना लागत भी शामिल है. यह कुल राशी आपकी संपति का प्रार प्रशक ने सगाई से प्रसन होकर उत्तर दिया. एक बार जब आप लागत पहचान लेते हैं, तो आपको यह विचार करने की आवशक्ता है कि परिसंपत्ति को उसके उप्योगी जीवन के दौरान कैसे मापा जाए. दो प्रात्मिक विधिया हैं, लागत मॉडल और पुनर मूल्यांकन मॉडल. लागत मॉडल के साथ आप परिसंपत्ति को किसी भी संचित मूल्यहरास को घटा कर उसकी लागत पर ले जाना जारी रखते हैं. मूल्यहरास यह है कि आप परिसंपत्ति की लागत को उसके उप्योगी जीवन के दौरान कैसे आवंटित करते हैं, जो आ अगर मैं पचास हजार रुपए में एक शेल्फ खरीदता हूँ और इसका उप्योगी जीवन दस साल है, तो मैं उस समय के दौरान इसका मूल्यहरास कर दूँगा। बिल्कुल, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। इस मामले में आप उस लागत के एक हिस्से को प्रत्यक वर्ष व्याई के रूप में पहचानेंगे। हाला कि यदि आप पुनर मूल्यांकन मॉडल चुनते हैं, तो आप समय समय पर परिसंपत्ती की वहन राशी को उसके उचित मूल्य पर समायोजित कर सकते हैं। इसका मतलब यहा है कि यदि आपकी इमारत का मूल्य बढ़ता है, तो आप अपनी सम्पत्ती के वास्तविक मूल्य को दर्शाते हुए, अपनी बैलन्स शीट पर इसका मूल्य बढ़ा सकते हैं। रवी मोहित हो गया। तो मेरे पास यह विकल्प है कि मैं अपनी परिसम्पत्तियों का हिसाब कैसे लगाऊं, इस आधार पर कि मैं उनके मूल्य का प्रतिनिधित्वक कैसे करना चाहता हूं। सही है, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की। लेकिन याद रखें, चाहें आप कोई भी तरीका चुने, तुलनियता सुनिष्चित करने के लिए आपको इसे लगातार समान संपत्तियों पर लागू करना होगा। यह पारदर्शी वित्तिय रिपोर्टिंग की कुन्जी है। रवी ने एक और सवाल उठाया, मरम्मत और सुधार के बारे में क्या? मैं उन्हें कैसे संभालू? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया। यदि आप अपनी संपत्यों को बनाए रखने या मरम्मत करने के लिए लागत उठाते हैं, तो उन खर्चों को आम तौर पर लाभ्याहानी के रूप में लिया जाता है। हाला कि यदि आप महत्वपूर्ण सुधार करते हैं, जो परिसंपत्ती के मूल्य को बढ़ाते हैं या उसके उप्योगी जीवन को बढ़ाते हैं, तो आप उन लागतों का पूंजी करण कर सकते हैं, जिसका अर्थ है कि आप उन्हें परिसंपत्ती की वहन राशी में जोड कर सकते हैं, रवी ने सोच समझ कर सिर हिलाया, तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान की प्रकाश व्यवस्था को अपग्रेड करता हूं, तो मुझे यह तै करना होगा कि क्या यह एक साधारन मरम्मत है या सुधार है, बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की, अब निप् और इस समपत्ती को बेचने या सेवानिवरित करने का निरनय लेते हैं, तो आपको इसे अपनी पुस्तकों से हटाना होगा। यदि आप कई वर्षों तक उप्योग करने के बाद किसी शेल्फ को 20,000 रुपए में बेचते हैं, तो आपको बिक्री के समय इसकी वहन राशी पर विचार करना चाहिए और निप्तान पर किसी भी लाभ्याहानी को पहचानना चाहिए। रवी मुस्कुराया प्रबुत्त महसूस कर रहा था। तो इंडेस सोला मुझे यह समझने में मदद करता है कि मैं अपनी किताबों की दुकान में उप्योग की जाने वाली सभी भ जैसे हर कहानी की शुरुवात मध्य और अंत होता है, संपत्ती, सन्यंत्र और उपकरण के साथ आपकी वित्तिय यात्रा में व्यवसाई की दुन्या में प्रवेश करते समय अपनी संपत्ती को पहचानना, मापना और अंत ता उसका निप्तान करना शामिल होता है। सन्यंत्र और उपकरण का प्रबंधन केवल संख्याओं के बारे में नहीं था, यह उन परिसंपत्तियों को रणनीतिक रूप से संभालने के बारे में था जो भविश्य में उनकी किताबों की दुकान को फलने फूलने और बढ़ने में मदद करेगी। क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक बरसात की दोफेर में, रवी अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकरशक पाठ लेने के लिए तयार होकर कक्षा में आया, जो जटिल विश्यों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए जाना जाता है। आज का विशय इंड ऐस सत्रह था, जो लीज से संबंधित था, एक अवधारणा जिसे जल्द ही इंड ऐस 116 द्वारा प्रतिस्थापित किया जाएगा। रवी यह जानने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस विशय को कैसे जीवन्द बनाएंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्सा के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुप दोपहर। आज, हम पट्टों की दुनिया का पता लगाने जा रही हैं, जो व्यापार के क्षेत्र में महत्वपूर्ण समझोते हैं। आईए कलपना करें कि आप, रवी, अपनी खुद की किताबों की दुकान के गौरवानवित मालिक हैं। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि पट्टे कैसे काम करते हैं और वे क्यों माइने रखते हैं। रवी उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया। पट्टा क्या है, श्रीमान। रवी की सीखने की उत्सुकता को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराएं। पट्टा अनिवार्य रूप से दो पक्षों के बीच एक अनुबंध है पट्टा दाता जो एक संपत्ती का मालिक है और पट्टेदार जो उस संपत्ती का उप्योग करने के लिए भुकतान करता है। आपके मामले में यदि आप भवन खरीदने के बजाए किराए की जगह पर अपनी किताबों की दुकान खोलने का निर्णय लेते हैं तो आप पट्टेदार होंगे और मकान मालिक पट्टा दाता होगा। रवी ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया। तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान के लिए जगह किराए पर लेना चाहता हूँ, तो मुझे ली समझोते पर हस्ताक्षर करना होगा। बिल्कुल शिक्षक ने पुष्टी की। यह समझोता आपके पट्टे की शर्तों को रेखांकित करता है, जिसमें अवधी, किराए का भुकतान और समपत्ती के संबंध में आपकी कोई भी जिम्मेदारियां शामिल हैं। इंडस्ट्रीज एस सत्रह के तहट, आप पट्टों को परिचालन पट्टों या वित्पटों के रूप में वर्गी कृत करेंगे। रवी ने उच्शुकतावश अपना हाथ उठाया। दोनों में क्या अंतर है, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया। ऑपरेटिंग लीज एक ऐसा पट्टा है, जो परिसंपत्ती के स्वामित्व के सभी जोखिमों और पुरसकारों को परियाप्त रूप से स्थानांतरित नहीं करता है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए किसी भवन को खरीदने के किसी विकल्प के बिना कुछ वर्षों के लिए किराय पर लेते हैं, तो इसे एक परिचालन पट्टा माना जाएगा। इस मामले में आप अपने आय विवर्ण में पट्टे के भुकतान को एक व्याय के रूप में पहचानेंगे। रवी को समझ आने लगा था. और वित पट्टे के बारे में क्या? अच्छा अवलोकन, शिक्षक ने कहा. दूसरी और एक वित पट्टा, परिसमपत्ती से जुड़े सभी जोखिमों और पुरसकारों को पट्टेदार को हस्तांतरित करता है. यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए एक डिलिवरी वाहन को पट्टे की अवधी के अंत में खरीदने के विकल्प के साथ पट्टे पर लेते हैं, तो इसे वित पट्टे के रूप में वर्गी कृत किया जाएगा. इस परिद्रिश्य में आप अपनी बैलेंस शीट पर परिसंपत्ती और देंदारी को पहचानेंगे, जो पट्टे पर दी गई संपत्ती के मूल्य और पट्टे का भुक्तान करने के आपके दायत्व को दर्शाती है. रवी की आखे समच से चौड़ी हो गई. तो एक वित्ट पट्टे के साथ मैं पट्टे पर दी गई संपत्ती के साथ ऐसा व्यवहार करता हूँ जैसे यहां मेरी अपनी है. बिल्कुल, शिक्षक मुस्कुराएं. आप परिसंपत्ती के उप्योगी जीवन पर उसका मूल यहराज भी करेंगे और पट्टे की देंदारी पर ब्याज व्याय को भी पहचानेंगे. यह द्रिश्टिकोण आपकी वित्तिय स्थिती का अधिक व्यापक द्रिश्टिकोण प्रदान करता है. रवी ने एक और सवाल उठाया, क्या होगा अगर मेरी लीज की शर्ते बदल जाती है, या अगर मैं लीज को जल्दी खत्म करने का फैसला करता हूँ? उत्कृष्ट पूछताच, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया. इंड ए 17 के अनुसार आपको नियमित रूप से अपने पट्टे की शर्तों का आकलन करना होगा. यदि परिवर्तन होते हैं, तो आपको यह पुनर मुल्यांकन करने की आवश्शक्ता हो सकती है कि आप पट्टे के लिए कैसे खाते हैं? इसमें यह निर्धारित करना शामिल है कि क्या किसी पुनर मुल्यांकन के परिणामस्वरूप आपकी लीज देंदारी या संपत्ती में संशोधन होता है. पट्टे की शीक्र समाप्ती के परिणामस्वरूप किसी भी दंड को व्याय के रूप में मान्यता दी जा सकती है रवी ने जानकारी संसाधित करते हुए सिरहिलाया इसलिए मुझे अपने पट्टा समझोतों और उनकी शर्तों पर कायम रहना होगा बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की प्रभावी वित्तिय प्रबंधन के लिए पट्टों को समझना महत्वपूर्ण है यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि यह समझोते आपके वित्तिय विवरणों और समग्र व्यावसाइक रणनीती को कैसे प्रभावित करते हैं शिक्षक ने आगे बढ़ने से पहले एक पल के लिए रुक कर कहा अब जबकी इंड ऐस सत्रह पटों के लिए लेखांकन के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है यह ध्यान रखना आवशक है कि इसे इंड ऐस 116 द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है जो पट्टे की देंदारियों और अधिकार के संबंध में नई अवधार्णाओं का परिचय देता है संपत्ति का उप्योग करें इंडस्ट्रीज एस 116 के तहट लगभग सभी पट्टे बैलेंस शीट पर दर्ज किये जाते हैं जिससे कंपनी के वित्तिय दायत्वों की सपष्ट तस्वीर मिलती है रवी की जिग्यासा और गहरी हो गई तो इंडस्ट्रीज एस 116 हमारे पट्टों को संभालने के तरीके को बदल देता है वास्तव में रवी शिक्षक ने उत्सा से उत्तर दिया यहां केवल पट्टे के भुकतान के बजाए किसी परिसंपत्ति का उप्योग करने के अधिकार पर केंद्रित है यहां बदलाव आपके बुकस्टोर जैसे व्यवसायों को उनकी वित्तिय स्थिती के बारे में अधिक सटीक द्रिश्टिकोंड प्रस्तुत करने में मदद करता है जैसे ही पाठ समाप्थ हुआ रवी ने इंड-A.S. सत्रा और इसके उत्तराधिकारी इंड-A.S. 116 की बहतर समझ के साथ सशक्त महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी उन्होंने महसूस किया कि पट्टों का प्रबंधन केवल समझोतों के बारे में नहीं था यह रणनीतिक रूप से परिसंपत्तियों और देनदारियों को संभालने के बारे में था जो उसकी किताबों की दुकान के भविश्य को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकता था पट्टों को समझने से वह सूचित निरणय लेने और आत्म विश्वास के साथ व्यापार की दुनिया में आगे बढ़ने में सक्षम होंगे क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उज्वल, हरशित दिन पर रवी ने कक्षा में प्रवेश किया, अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकर्शक पाठ के लिए उच्साह से भरा हुआ, जिसमें जटिल अवधार्नाओं को मनोरम कथाओं में बदलने की क्षमता थी आज, Focus Indes 19 पर था, जो कर्मचारी लाभों को संबोधित करता है। जितरेंगे और समझेंगे कि वे कर्मचारियों और व्यवसायों दोनों को कैसे प्रभावित करते हैं। कर्मचारी लाभ से आपका क्या तातपर्य है श्रीमान। रवी की उत्सुकता को महसूस करते हुए शिक्षक मुस्कुराए। कर्मचारी लाभ कर्मचारियों को उनके वेतन के अतिरिक प्रदान किये जाने वाले विभिन्न प्रकार के मुआवजे हैं। वे कई रूप ले सकते हैं जैसे पेंशन, स्वास्थ्य बीमा, सवैतनिक अवकाश और बोनस। इंडस्ट्रीज एस उन्नीस के तहट इन लाभों को कई श्रेणियों में वरगी कृत किया गया है। रवी ने उत्सुकतावश सिर हिलाया। ये श्रेणिया क्या है, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंडस्ट्रीज उन्नीस के तहट करमचारी लाभों की मुख्य रूप से तीन श्रेणिया हैं। पहली श्रेणी अल्पकालिक करमचारी लाभ है। ये वे लाभ हैं, जिनका रिपोर्टिंग अवधी समाप्त होने के बाद 12 महीनों के भीतर निप्टान होने की उमीद है। उदाहरण के लिए यदि आप अपने करमचारीओं को वार्षिक छुट्टी या बोनस प्रदान करते हैं, जिसका वे वर्ष के भीतर उप्योग कर सकते हैं या प्राप्त कर सकते हैं, तो ये इस श्रेणी में आएंगे। आप इन लाभों से संबंधित व्याय को पहचानेंगे क्योंकि वे करमचारीओं द्वारा अरजित किये गए हैं। रवी ने इस पर विचार किया। तो अगर मैं अपने करमचारीओं को बिक्री के आधार पर वर्ष के अंत में बोनस देता हूं, तो मुझे तुरंत इसका ह हिसाब देना होगा। बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की। अब दूसरी श्रेणी रोजगार के बाद के लाभों की हैं, जिसमें पेंशन और सेवानिवृत्ती योजनाएं शामिल हैं। जब आप अपने करमचारीओं के लिए पेंशन योजना की पेशकश करने का निर भविश्य के दायत्मों को पूरा करने के लिए परियाप्त धनराशी अलग रख रहे हैं। रवी ने सवाल करते हुए हाथ उठाया। मैं उन खर्चों की गणना कैसे करूँ? सर। उतक्रिष्ट प्रश्न, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया। रोजगार के बाद के लाभ जैसे विभिनकारकों का आकलन करना शामिल है। इससे आपको यह अनुमान लगाने में मदद मिलती है कि इन भविश्य के दायत्मों को पूरा करने के लिए आपको कितना अलग रखने की आवशकता है। रवी ने इस जानकारी पर विचार करते हुए सोच समझ कर सिरहिलाया और तीसरी श्रेणी क्या है? तीसरी श्रेणी अन्य दीरघकालिक करमचारी लाब है, शिक्षक ने समझाया। इन लाबों का बारा महिनों के भीतर निप्टान होने की उम्मीद नहीं है, लेकिन ये रोजगार के बाद के लाब भी नहीं है। इसका एक उदाहरन लंबी या विलंबित मुआवजा होगा। इन लाबों के लिए आप उस व्याय को पहचानेंगे क्योंकि करमचारी वर्षों से अपनी सेवाएं प्रदान करते हैं। रवी मुस्कुराया प्रबुत महसूस कर रहा था। तो मुझे विभिन प्रकार के लाबों का हिसाब किताब इस से कहा। इन एस उननीस के तहट इन करमचारी लाबों का सटीक हिसाब लगाना महत्वपूर्ण है। इससे न केवल आपको वित्तिय रिपोर्टिंग में मदद मिलती है बलकि आपके करमचारीों के साथ आपके रिष्टे भी मजबूत होते हैं। प्रतिसपर्धी लाब प् इन लाबों का ठीक से हिसाब किताब न करू तो क्या होगा। शिक्षक की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। यदि आप करमचारी लाबों को पहचानने या गलत तरीके से गणना करने में विफल रहते हैं तो यह आपके वित्तिय विवर्णों पर महत्वपूर्ण के बारे में हिद्धारकों को गुम्रा कर सकता है और कानूनी परिणाम भी दे सकता है। इसलिए करमचारी लाबों के लेखांकन में पारदर्शिता और सटीकता आवशक है। रवी ने विशय का महत्व समझते हुए सिरहिलाया। तो इन राज 19 मुझे यह समझने में मदद करता है कि करमचारी लाबों को प्रभावी धंग से कैसे प्रबंधित किया जाए और यह सुनिश्चित किया जाए कि मैं एक नियोकता के रूप में अपने दायत्वों को पूरा करूँ। है ना। बिलकुल शिक्षक मुस्कुराए। जैसा कि एक अच्छी तरह से बताई ग किताबों की दुकान आपके करमचारियों की प्रतिबधता और वफादारी के माध्यम से फल्ती फूलती है। जैसे ही रवी उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसे Industries AS19 की गहरी समझ के साथ सशक्त महसूस हुआ। उसने महसूस किया कि करमचारी लाभों का प्रबंधन करना के वर दायत्वों को पूरा करने के बारे में नहीं था या उनकी टीम के लिए एक सहायक और पुरस्कृत वातावर्ण बनाने उनकी किताबों की दुकान की दीरगकालिक सफलता सुनिश्चित करने के बारे में था। कृप्या सूचनाय प्राप्त करने के लिए साजह करें, इतिल विश्यों को आकर्शक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, से एक और व्यावारिक पार्ट के लिए उत्सुक होकर कक्षा में चला गया। आज का विशय इंड एस बीस था, जो सरकारी अनुदानों के लेखांकन और सरकारी सहायता के प्रक्तिकरण पर केंद्रित है। रवी इस बात को लेकर उत्सुक थे कि इस महत्वपूर्ण अवधारणा को कहानी कहने के माध्यम से कैसे चित्रित किया जाएगा। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्सा के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुप दो पहर। आज, हम सरकारी अनुदान और सहायता की आकरशक दुनिया का पता लगाएंगे। आईए कलपना करें कि आप, रवी, एक छोटी किताबों की दुकान के मालिक हैं और आपने हाल ही में अपने व्यवसाय के समर्थन के लिए सरकारी अनुदान के लिए आवेदन किया है। यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि ऐसे अनुदानों का हिसाब किताब कैसे रखा जाएं और उनका खुलासा कैसे किया जाएं। जाली वित्तिय सहायता है जैसे व्यवसाय शुरू करना या विस्तार करना, बुनियादी धाचे में सुधार करना या अनुसंधान करना। यह अनुदान विभिन रूपों में आ सकते हैं जैसे नकत भुकतान, करलाब या अनुकूल शर्तों पर रिन। रवी ने उच्सुकतावश सिर हिलाया, तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान को नई इन्वेंट्री खरीदने या स्टोर के लियाउट में सुधार करने में मदद के लिए अनुदान के लिए आवेदन करता हूँ, तो मैं इसका हिसाब कैसे दूँगा? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया इन्डेज 20 के तहट, सरकारी अनुदान के लिए लेखांकन उपचार इस बात पर निर्भर करता है कि आप अनुदान का उप्योग कैसे करना चाहते हैं मुख्य रूप से दो दृष्टिकोन हैं, आय दृष्टिकोन और आस्थगित आय दृष्टिकोन आए हमारी कहानी में इनका पता लगाएं रवी ने सीखा और अधिक सुनने के लिए उत्सुक था आय दृष्टिकोन क्या है? शिक्षक ने आगे कहा, कलपना कीजिए कि आपको अपनी किताबों की दुकान के लिए नई सामगरी खरीदने के लिए एक लाख रुपए का नकद अनुदान मिलता है आय दृष्टिकोन के तहत, आप इस अनुदान को प्राप्थ होने की अवधी में आय के रूप में पहचानेंगे इसका मतलब यहा है कि जब आप अनुदान प्राप्थ करते हैं तो आप इसे अपने आय विवरण में अपने राजस्व के हिस्से के रूप में रिपोर्ट करेंगे जो सरकारी सहायता से प्राप्थ लाब को दर्शाता है रवी ने एक क्षण सोचा तो मैं इस अनुदान को उस वर्ष की अपनी कमाई के हिस्से के रूप में दिखाऊंगा बिल्कुल शिक्षक ने पुष्टी की अब आईए आस्थगेताई द्रिश्टिकोन पर चर्चा करें इसके बजाए मान लीजिए कि आपको अपनी किताबों की दुकान में एक नया अनुभाग बनाने के लिए अनुदान प्राप्थ होता है इस द्रिश्टिकोन के तहट आप अनुदान को तुरंट आई के रूप में नहीं पहचानेंगे इसके बजाए आप इसे एक देंदारी के रूप में दर्ज करेंगे और इसे अनुदान के साथ अरजित संपत्ती के उप्योगी जीवन पर आई के रूप में पहचानेंगे इस तरह अनुदान से होने वाली आय संपत्ती के उपयोग में किये गए खर्चों से मेल खाती है रवी ने सिर हिलाया, समझने लगा तो अगर मुझे एक नया पढ़ने का क्षेत्र बनाने के लिए अनुदान मिलता है तो मैं उस ख्षेत्र का उपयोग करने के दौरान धीरे-धीरे उसाय को पहचान लूँगा बिल्कुल, शिक्षक ने कहा यहां विधी सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तिय विवरन अनुदान के चल रहे लाभों को सटीक रूप से दर्शाते है रवी ने एक और सवाल उठाया सरकारी सहायता के खुलासे के बारे में क्या कहेंगे सर? बहुत बढ़िया पूच्टाच, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया इंड एस बीस के तहट, आपको प्राप्त सरकारी अनुदान की प्रकृती और सीमा के बारे में जानकारी का खुलासा करना भी आवशक है इसमें शामिल है कि आपने उनका हिसाब कैसे लगाया, अनुदान से जुड़ी कोई शर्त और आपकी वित्तिय स्थिती पर प्रभाव हिद्धारकों को आपके व्यवसाय के वित्तिय स्वास्थे की सपष्ट तस्वीर प्रदान करने के लिए पारदर्शिता आवशक है पश्टता सुनिश्चित करने के लिए मुझे मिलने वाले किसी भी अनुदान के बारे में विस्त्रित जानकारी प्रदान करने की आवशकता है बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की यह पारदर्शिता विश्वास पैदा करती है और सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तिय विवरण विश्वस्निय और जानकारी पूर्ण है रवी ने सरकारी अनुदान के महत्व पर विचार किया तो वे मेरी किताबों की दुकान के लिए एक मूल्यवान संसाधन हो सकते हैं जिससे मुझे अपनी सेवाओं को बढ़ाने और भेतर बनाने में मदद मिलेगी बिल्कुल रवी शिक्षक ने गर्व से कहा जब समझदारी से उप्योग किया जाता है तो सरकारी अनुदान आपके व्यवसाई के लिए आवशक सहायता प्रदान कर सकता है हाला की सटीक वित्तिय रिकॉर्ड बनाए रखने और नियोमों का अनुपालन करने के लिए उनका सही हिसाब रखना महत्वपूर्ण है जैसे ही पार्ट समाप्थ हुआ रवी ने इंडस्ट्रीज एस बीस के बारे में प्रबुद्ध महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी उन्हें एहसास हुआ कि सरकारी अनुदान का हिसाब कैसे लगाया जाए और सरकारी सहायता का खुलासा कैसे किया जाए यह केवल संख्याओं के बारे में नहीं है यह रणितिक रूप से उन संसाधनों का उप्योग करने के बारे में था जो पारदर्शिता और अनुपालन सुनिश्चित करते हुए उनकी किताबों की दुकान को आगे बढ़ने में मदद कर सकते थे इस ज्ञान के साथ रवी ने सोच समझ कर निर्णय लेने में सक्षम महसूस किया जो उसकी प्रिय किताबों की दुकान के विकास और सफलता में सहायता करेगा क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उजवल और धूप वाले दिन, रवी अपने प्रिय शिक्षक से एक और आकरशक पाठ के लिए उतसाहित होकर कक्षा में आया, जो जटिल विश्यों के इर्दिगिर्द मनोरम कहानिया बुनने के लिए प्रसिध था आज, Focus Ind as 21 पर था, जो विदेशी मुद्रादरों में परिवर्तन के प्रभावों से संबंधित है रवी यह देखने के लिए उतसुक थे कि उनके शिक्षक कहानी सुना कर इस विशय को कैसे जीवन्त करेंगे जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उतसा के साथ छात्रों का स्वागत किया सुप्रभात, सभी को आज, हम विदेशी विनिमै दरों की आकर्शक दुनिया का पता लगाने जा रही हैं और वे व्यवसायों को कैसे प्रभावित करती है आइए कलपना करें कि आप, रवी, एक छोटी किताब की दुकान के मालिक हैं, जो विभिन्न देशों से किताबे आयात करता है यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि विदेशी मुद्रा दरों में उतार्च धाव आपके व्यवसाय संचालन और वित्तिय रिपोर्टिंग को कैसे प्रभावित करते है रवी सीखने के लिए उच्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया विदेशी विनिमे दरों से आपका क्या तात्पर्य है? श्रीमान रवी की जिग्यासा को समझ कर शिक्षक मुस्कुराए विदेशी विनिमे दरे एक मुद्रा के दूसरे के संबंध में मूल्य को संदर्भित करती है उदाहरन के लिए यदि आप संयुक्त राज्य अमेरिका से किताबे आयात करते हैं तो आपको अपनी खरीदारी करने के लिए भारतिय रुपए को अमेरिकी डॉलर में परिवर्तित करना होगा विनिमै दर यहां निर्धारित करती है कि आपको एक डॉलर के लिए कितने रुपए का भुक्तान करना होगा आर्थिक स्थिती, ब्याज जरे और राजनीतिक स्थिर्ता जैसे विभिन कारकों के कारण इन दरों में उतार चढ़ाव हो सकता है रवी ने उत्सुक्तावश सिर्हिलाया तो ये उतार चढ़ाव मेरी किताबों की दुकान को कैसे प्रभावित करते हैं? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया आइए कलपना करें, कि आप एक हजार अमेरिकी डॉलर की कीमत वाले लोकप्रिय उपन्यासों का एक सेट आयात करने का निर्ने लेते हैं जब आप खरीदारी करते हैं, तो विनिमय दर 75 रुपए से एक डॉलर होती है, जिसका अर्थ है कि लेंदेन पूरा करने के लिए आपको 75,000 रुपए की आवशकता होगी रवी ने इस परिद्रिश्य का चित्रन किया मैं समझता हूँ लेकिन क्या होगा यदि मेरे ओर्डर देने के बाद विनिमय दर बदल जाती है? बिलकुल, शिक्षक ने जारी रखा अब मान लीजिये कि जब तक आपका शिप्मेंट आता है, तब तक विनिमय दर 80 रुपए से 1 डॉलर में बदल जाती है अब आपको उपन्यासों के उसी सेट के भुकतान के लिए 80,000 रुपए की आवशक्ता होगी इस व्रिद्धी का मतलब है कि इन पुस्तकों को खरीदने की आपकी लागत बढ़ गई है, जिससे आपके लाभ मार्जिन पर असर पढ़ रहा है रवी ने इस पर विचार किया तो विनिमय दरों में उतार चढ़ाव से मेरी लागत अप्रत्याशित रूप से बढ़ सकती है बिल्कुल शिक्षक ने पुष्टी की इंड एस 21 के तहट, व्यवसायों को अपने वित्तिय विवरणों में इन विदेशी मुद्रा लेंदेन का हिसाब देना होगा जब आप अपने लेंदेन को रेकॉर्ड करते हैं, तो आप शुरू में उन्हें लेंदेन की तारीक पर विनिमय दर पर पहचान लेंगे हाला की प्रत्येक रिपोर्टिंग अवधी के अंत में आपको मौजूदा विनिमय दरों का उप्योग करके इन विदेशी मुद्रा मौद्रिक वस्तूओं जैसे नकदी, प्राप्य और देय का पुनर मूल्यांकन करने की आवशकता है रवी ने सवाल करते हुए हाथ उठाया यदी विनिमय दर मेरे पक्ष में बदलती है तो क्या होगा? उतक्रिष्ट पूछताच, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया यदी विनिमय दर में सुधार होता है और अधिक अनुकूल हो जाता है तो इससे आपकी लागत कम हो सकती है उदाहरण के लिए यदी विनिमय दर गिरकर सत्तर रुपे से एक डॉलर हो जाती है तो आपको उपन्यासों का वही सेट खरीदने के लिए केवल सत्तर हजार रुपे की आवशक्ता होगी इस मामले में आप विदेशी मुद्रा लाब को पहचान सकते हैं जो आपके वित्तिय परिणामों पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा रवी ने सिर हिलाया जिससे विनिमय दरो की निगरानी का महत्व समझ में आने लगा तो मुझे न केवल खरीदारी करते समय बलकि उसके बाद भी नियमित रूप से इन दरों के बारे में जागरूक रहने की आवशक्ता है बिल्कुल शिक्षक ने गर्व से कहा यह जागरूकता आपको अपने विदेशी मुद्रा जोखिमों को अधिक प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की अनुमती देती है इसके अतिरिक्त जब आप अपने वित्तिय विवरण तयार करते हैं तो आपको किसी भी विदेशी मुद्रा लाभ या हानी का खुलासा करना चाहिए जिससे यह स्पष्ट तस्वीर मिलती है कि मुद्रा में उतार चढ़ाव आपके व्यवसाय को कैसे प्रभावित करता है रवी इस विशय पर मोहित हो गए तो यदी मेरे पास एकाधिक मुद्राओं में लेंदेन है तो मुझे उन सभी को ट्रैक करने की जरूरत है बिलकुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की प्रत्येक विदेशी मुद्रा लेंदेन का हिसाब अलग से रखना होगा और आपको विनिमैदर में उतार्चधाव के आधार पर अपने लाभ या हानी विवरण में किसी भी समायोजन को पहचानना होगा जैसे जैसे पाठ जारी रहा शिक्षक ने विदेशी विनिमैदरों में परिवर्तन के प्रभावों को समझने के महत्व पर जोड दिया इन जोखिमों को प्रभावी धंग से प्रबंधित करके आप अपनी किताबों की दुकान की लाभप्रत्ता की रक्षा कर सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आप मुद्रा के उतार चढ़ाव से उत्पन होने वाली किसी भी संभावित चुनौती के लिए तैयार हैं जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई रवी इंडे ऐस 21 के बारे में नए ज्ञान से सशक्त महसूस करते हुए कमरे से बाहर चले गए उन्होंने महसूस किया कि विदेशी विनिमय दरों में बदलाव के प्रभावों को समझना केवल लेखांकन के बारे में नहीं था यह सूचित निर्णय लेने के बारे में था जो उसकी किताबों की दुकान के वित्तिय स्वास्थे की रक्षा कर सके इस ज्ञान के साथ रवी ने अंतराश्ट्रिय व्यापार की जटिलताओं से निपटने में खुद को सक्षम महसूस किया जिससे यह सुनिश्चित हुआ की उनका व्यवसाय लगातार बदलते वैश्विक परिद्रिश्य में फलता फूलता रहे कृप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक थंडी और हवादार दोपहर में, रवी ने उत्सुकता से कक्षा में प्रवेश किया अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और ज्यानवर्धक पाठ की आशा करते हुए जो सबसे शुष्क विश्यों को भी आकर्शक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते थे आज का विशय इंड एस तेईस था, जो उधार लेने की लागत से संबंधित है रवी यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक उनकी एक हस्ताक्षरित कहानी के माध्यम से इस अवधारणा को कैसे उजागर करेंगे जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, वह गर्म जोशी से मुस्कुराएं और अपने छात्रों का अभिवादन किया सभी को शुप दो पहर आज हम उधार लेने की लागत की दुन्या में उतरने जा रहे हैं कलपना कीजिए, रवी, कि आपने अपनी किताबों की दुकान में एक नया अनुभाग बनाने के लिए रिंड लिया है शायद आरामदायक कुरसियों और नवीनतम कुस्तकों से भरी अलमारियों के साथ एक आरामदायक पढ़ने का क्षेत्र यह कहानी हमें यह समझने में मदद करेगी कि पैसे उधार लेने से जुड़ी लागतों का हिसाब कैसे लगाया जाए रवी हमेशा की तरह जिग्यासा के साथ बैठ गया उधार लेने की लागत से आपका क्या मतलब है, श्रीमान? जैसे ही शिक्षक ने अपनी व्याख्या शुरू की, उसका चहरा खिल उठा उधार लेने की लागत से तातपर्य उस ब्याज और अन्य लागत से हैं जो आप तब उठाते हैं जब आप किसी परिसंपत्ती के वित्पोशन के लिए रिन लेते हैं जैसे कि आपकी किताबों की दुकान का विस्तार इन लागतों में रिन पर ब्याज, उधार दाताओं को भुकतान की गई कोई भी फीस और कभी-कभी यदि आपने विदेशी मुद्रा में रिन लिया है तो उधार पर विनिमैदर में अंतर भी शामिल हो सकता है रवी ने उधसुकतावश सिर हिलाया तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान का विस्तार करने के लिए रिन लेता हूँ तो उस रिन पर मैं जो ब्याज चुकाऊंगा वह उधार लेने की लागत होगी बिलकुल रवी शिक्षक ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया लेकिन इसमें और भी बहुत कुछ है इंड एस 23 के तहट मुख्य सवाल यह है कि क्या उधार लेने की लागत को तुरंत खर्च किया जाना चाहिए या पूंजी कृत किया जाना चाहिए यानि आपके द्वारा बनाई जा रही संपत्ती की लागत में जोड़ा जाना चाहिए या इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार की परिसंपत्ती का वित्पोशन कर रही है रवी समझने को उत्सुक होकर आगे की ओर जुका उधार लेने की लागत को पूंजिकरित करने से आपका क्या मतलब है बहुत बढ़िया सवाल शिक्षक ने कहा मान लीजिये कि आपने अपनी किताबों की दुकान में नया रीडिंग सेक्शन बनाने के लिए 10 लाख रुपए का रिन लिया है निर्माण में कुछ समय लगेगा, शायद 6 महीने इस अवधी के दौरान आप रिन पर ब्याज का भुकतान कर रही है उस ब्याज को तुरंत व्याय के रूप में पहचानने के बजाए आप उसका पूंजी करन कर सकते हैं जिसका अर्थ है कि आप ब्याज लागत को नए अनुभाग की कुल लागत में जोड सकते हैं रवी ने हाथ उठाया तो निर्माण अवधी के दौरान मैं जो ब्याज चुका रहा हूं वह संपत्ती की लागत का हिस्सा बन जाता है बिल्कुल शिक्षक ने पुष्टी की इन एस 23 के तहट यदि आप किसी योग्य संपत्ती के निर्माण के लिए धन उधार लेते हैं जैसे कि आपकी किताबों की दुकान का नया खंड तो निर्माण अवधी के दौरान आपके द्वारा खर्च की जाने वाली भ्याज लागत संपत्ती की लागत में जोड दी जाती है इसका मतलब है कि आप उधार लेने की लागत को परिसंपत्ती के मूल्य के हिस्से के रूप में पहचानते हैं न कि ततकाल व्याय के रूप में। रवी ने एक क्षण सोचा, योग्य संपत्ती क्या है, श्रीमान। फिर से अच्छा प्रश्ण है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया। योग्य संपत्ती वह है, जिसे अपने इच्छित उप्योग के लिए तैयार होने में परियाप्त समय लगता है। आपके मामले में नया रीडिंग अनुभाग एक योग्य संपत्ती होगी क्योंकि इसे बनाने में महीनों का समय लगता है। दूसरी और, यदि आपने केवल अधिक किताबे या छोटे उपकरण खरीदने के लिए रिण लिया है, तो वे योग्य संपत्ती नहीं होंगी क्योंकि उनका उप्योग तुरंद किया जा सकता है। उस स्थिती में उधार लेने की लागत तुरंद खर्च हो जाएगी। रवी ने अवधारणा को समझने की शुरुवात करते हुए सिर हिलाया। इसलिए अगर मैं कुछ ऐसा बना रहा हूँ जिसमें समय लगता है, तो मैं उधार लेने की लागत का पूंजी करन करता हूँ। लेकिन अगर यह तुरंद उप्योग के लिए तैयार किसी चीज के लिए है, तो मैं उधार लेने की लागत वहन करता हूँ। बिल्कुल, शिक्षक ने गर्व से कहा, अब एक और महत्वपूर्ण बात है, एक बार निर्मान पूरा हो जाने पर आप उधार की लागतों का पूंजी करण करना बंद कर देते हैं, उस बिंदू से रिंड पर किसी भी अन्य ब्याज भुकतान को आपके लाब और हानी विव मैं अभी भी उधार लेने की लागत का पूंजी करण करता हूँ, रवी के विवर्ण पर ध्यान देने पर शिक्षक मुस्कुराए, उतक्रिष्ट प्रश्न, यदि आपके नियंत्रण से परेकारणों, जैसे खराब मौसम या विन्यामक अनुमोदन के कारण निर्मान में देरी हो रही है, तो आप उधार लेने की लागत का पूंजी करण करना जारी रखेंगे। हाला कि यदि देरी आपके नियंत्रण में है, जैसे कि खराब परियोजना प्रबंधन, तो आप उस अवधी के दौरान पूंजी लगाना बंद कर देते हैं। कि मैं जो वित्पोशन कर रहा हूँ, उसकी प्रकृती और परिसंपत्ती उप्योग के लिए तैयार होने के समय के आधार पर उधार लेने की लागत का हिसाब कैसे दूँ? बिलकुल, रवी, शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कहा, उचित होने पर उधार लेने की लागत को पूंजी कृत करके, आप यह सुनिश्चित करते हैं, कि आपके वित्पिय विवर्ण आपकी संपत्ती की सही लागत को सटीक रूप से दर्शाते हैं। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपकी वित्पिय रिपोर्ट पढ़ने वाले किसी भी व्यक्ती को एक स्पष्ट तस्वीर देता है, चाहे वह निवेशक, लेंदार या अन्य हिद्धारक हों। जैसे ही पाट समाप्त हुआ, रवी ने इंडस्ट्रीज 23 की गहरी समझ के साथ सशक्त महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने महसूस किया कि उधार लेने की लागत का हिसाब किताब केवल ब्याज भुकतान के प्रबंधन के बारे में नहीं था, यह यह सुनिश्चित करने के बारे में था कि उसके वित्तिय विवर्ण उसकी किताबों की दुकान के विकास की पूरी कहानी बताएं। इस ज्ञान के साथ रवी ने सोच समझ कर निर्णय लेने के लिए तैयार महसूस किया जिससे उनके व्यवसाय को आर्थिक रूप से सुद्रिड तरीके से विस्तार करने में मदद मिलेगी क्रिप्या सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उजवल और प्रसन सुभा में, रवी ने कक्षा में प्रवेश किया, अपने पसंदीदा शिक्षक से दिन के पाठ को आत्मसात करने के लिए उच्सुक, जो जटिल विश्यों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए प्रसिध थे आज का विशय इंडएस 24 था, जो संबंधित पार्टी प्रक्तिकरण पर केंद्रित है रवी यह देखने के लिए उच्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस अवधारणा को कैसे स्पष्ट करेंगे जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया सुप्रभात, सभी को आज, हम संबंधित पक्ष लेंदेन की दुनिया और वित्तिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता के महत्व का पता लगाने जा रहे हैं आईए कलपना करें, रवी, कि आप एक लोकप्रिय किताबों की दुकान के मालिक हैं और आप परिवार के किसी सदस्य के साथ व्यवसाय करने पर विचार कर रहे हैं यह कहानी हमें संबंधित पक्ष के खुलासों के महत्व को समझने में मदद करेगी रवी उच्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया संबंधित पार्टी लेंदेन से आपका क्या तातपर्य है श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया संबंधित पार्टी लेंदेन तब होता है जब दो पक्ष इस तरह से जुड़े होते हैं जो उनके व्यापारिक लेंदेन को प्रभावित कर सकते हैं यह पारिवारिक संबंधों स्वामित्व हितों या नियंत्रण के माध्यम से हो सकता है। उदाहरण के लिए यदि आप अपने चाचा के स्वामित्व वाली प्रकाशन कमपनी से किताबे खरीदने का निरनय लेते हैं, तो उस लेंदेन को संबंधित पार्टी लेंदेन माना जाएगा। रवी ने सिर्हिलाया, समझने लगा। तो यह उन लेंदेन के बारे में हैं जिनमें वे पक्ष शामिल हैं, जिनका एक विशेश संबंध है। बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की। इंड एस चौबीस के तहट, पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए व्यवसायों को इन संबंधित पार्टी लेंदेन का खुलासा करना होगा। यहां महत्वपूर्ण हैं क्योंकि संबंधित पक्ष असंबत पक्षों के समान शर्टों पर काम नहीं कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आपको किसी अन्य प्रकाशक की तुलना में अपने चाचा से भैतर सौदा मिल सकता है, जो आपके वित्तिय विवर्णों की निश्पक्षता को प्रभावित कर सकता है। रवी ने एक क्षण सोचा, यदी मेरे पास संबंधित पार्टी लेंदेन है, तो मुझे किस प्रकार के खुलासे करने की आवशकता है। शिक्षक ने आगे कहा, आपको संबंधित पक्ष के साथ संबंधों की प्रकृती हुए लेंदेन और इसमें शामिल रकम का खुलासा करना होगा। परियाप्त जानकारी प्रदान करना आवशक है ताकि वित्तिय विवरण के उप्योग करता समझ सके कि ये लेंदेन आपके व्यवसाय को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। रवी ने और अधिक जानने के लिए उत्सुख होकर अपना हाथ उठाया। क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं। सर। निश्चित रूप से रवी शिक्षक ने उसके उत्सा से प्रसन्न होकर उत्तर दिया। मान लीजिए कि आपने अपने चाचा की प्रकाशन कंपनी को 10,000 रुपए मूल्य की किताबे बेची और फिर अपनी किताबों की दुकान में प्रचार समर्थन के बदले में 5,000 रुपए प्राप्त किये। अपने वित्तिय विवर्णों में आप अपने चाचा के साथ अपने संबंधों की प्रकृती, हुए लेंदेन और उनके मौधरिक मूल्य का खुलासा करेंगे इस तरह, आपकी वित्तिय रिपोर्ट देखने वाला कोई भी व्यक्ति यह देख सकेगा कि आपने किसी संबंधित पक्ष के साथ लेंदेन किया था और यह आकलन कर सकता है कि यह लेंदेन निश्पक्षता से किये गए थे या नहीं रवी को इन खुलासों की एहमियत नजर आने लगी थी तो यह केवल संख्याओं की रिपोर्ट करने के बारे में नहीं है यह यह सुनिश्चित करने के बारे में है कि सब कुछ पारदर्शी और समझा हुआ है बिलकुल रवी, शिक्षक ने गर्व से कहा निवेश को, लेंदारों और ग्रह को सहित हिद्धारकों के साथ विश्वास बनाने के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण है यदि वे संबंधित पार्टी लेंदेन के बारे में जानते हैं तो वे आपके व्यवसाय के बारे में सूचित निर्णय ले सकते हैं रवी ने संभावित प्रभावों पर विचार किया क्या होगा अगर मैं इन लेंदेन का खुलासा न करूँ फिर क्या होता है शिक्षक की अभिव्यक्ती गंभीर हो गई यदि आप संबंधित पार्टी लेंदेन का खुलासा करने में विफल रहते हैं तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं इससे यह धारणा बन सकती है कि आपके वित्तिय विवरण भामक है जो आपकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुचा सकता है और हिद्धारकों के साथ विश्वास को कम कर सकता है नियामक अधिकारी भी इस मामले को गंभीरता से लेते हैं और प्रक्तिकरण आवशक्ताओं का अनुपालन करने में विफल रहने पर दंड हो सकता है रवी ने इस अवधारणा के महत्व को समझते हुए सिरहिलाया तो संबंधित पक्ष के खुला से महज एक आपचारिकता नहीं है वे वित्तिय रिपोर्टिंग की अखंडता के लिए महत्वपूर्ण है बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की यह सुनिश्चित करके कि सभी संबंधित पक्ष लेंदेन का उचित रूप से खुलासा किया गया है आप अपने व्यवसाई की प्रतिष्ठा की रक्षा करते हैं और अपनी वित्तिय रिपोर्टिंग में जवाब देही को बढ़ावा देते हैं जैसे ही पार्ट समाप्थ हुआ रवी ने इन एस चौबीस के बारे में प्रबुथ महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी उन्होंने समझा की संबंधित पार्टी लेंदेन का उनके बुकस्टोर के वित्तिय विवरणों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पढ़ सकता है और विश्वास और विश्वस्नियता बनाये रखने के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण थी इस ज्ञान के साथ रवी ने अपने व्यवसाय को नैतिक और जिम्मेदारी से प्रबंधित करने में सक्षम महसूस किया यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने वित्तिय लेंदेन में हमेशा इमानदारी को पहले स्थान पर रखता है क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उज्जवल और धूब भरी दोफैर में रवी अपने पसंदीदा शिक्षक से सीखने के लिए उत्सुक होकर अपनी कक्षा में चला गया जो जटिल विश्यों के इर्दिगिर्द मनोरम कथाए बुन्ने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध था आज का पार्ट इंड ऐस 27 पर केंद्रित है, जो अलग-अलग वित्तिय विवर्णों से संबंधित है रवी यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी सुना कर इस विशय को कैसे जीवन्त करेंगे जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने उत्सा के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज, हम अलग-अलग वित्तिय विवर्णों की दुनिया में जाने जा रहे हैं आएक कलपना करें, रवी, कि आप एक सफल किताबों की दुकान के मालिक हैं और समय के साथ, आप एक सहायक कमपनी के रूप में एक छोटा प्रकाशन ग्रिह शुरू करने का निरने लेते हैं यह कहानी हमें अलग-अलग वित्तिय विवर्णों के पीछे के महत्व और सिध्धानतों को समझने में मदद करेगी रवी परिद्रिश्य से उच्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया तो अलग-अलग वित्तिय विवर्णों से आपका क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक मुस्कुराएं और शुरू हुए, अलग-अलग वित्तिय विवर्ण एक इकाई द्वारा तयार की गई वित्तिय रिपोर्ट हैं जैसे कि आपकी किताबों की दुकान जो अपनी सहायक कमपनियों या अन्य संस्थाओं से स्वतंत्र रूप से संचालित होती है पत्येक व्यवसाय के प्रदर्शन और वित्तिय स्थिती को स्वतंत्र रूप से देखने की अनुमती देता है रवी ने अवधारणा को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान और अपने प्रकाशन ग्रिह के लिए अलग-अलग वित्तिय विवरन तयार करता हूँ तो मैं मूल्यांकन कर सकता हूँ कि हर कोई अपने वित्त को मिलाए बिना कैसे कर रहा है बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की अलग-अलग वित्तिय विवरन तयार करके आप प्रत्यक इकाई की लाभप्रत्ता, संपत्ती और देंदारियों का आकलन कर सकते हैं यह निर्णय लेने और प्रत्यक व्यवसाई के वित्तिय स्वास्थि को समझने के लिए विशेश रूप से महत्वपूर्ण है उदारण के लिए यदि आपकी किताबों की दुकान फलफूल रही है लेकिन आपका प्रकाशन ग्रिह संघर्ष कर रहा है तो आप एक के वित्तिय परिणामों से दूसरे को प्रभावित किये बिना समायोजन की आवशक्ता की पहचान कर सकते हैं रवी ने और स्पश्टी करण के लिए उच्सुक होकर अपना हाथ उठाया सर, मुझे अपने अलग-अलग वित्तिय विवर्णों में कौन सी विशिष्ट जानकारी शामिल करनी चाहिए? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया अलग-अलग वित्तिय विवर्णों में आपको प्रत्य किकाई के लिए अपनी संपत्ति, देंदारियां, इक्विटी, आई और व्याई शामिल करना चाहिए आप सहायक कमपनियों में अपने निवेश को लागत पर पहचानेंगे, और सहायक कमपनी से प्राप्त किसी भी लाभांश को आपके आई विवर्ण में पहचाना जाएगा यह आपके किताबों की दुकान और आपके प्रकाशन ग्रिह की वित्तिय स्थिती की अलग-अलग स्पष्ट तस्वीर देता है रवी ने एक पल के लिए सोचा और पूछा, समेकन के बारे में क्या? जब मैं सहायक कंपनियों के साथ व्यवसायों के बारे में बात करता हूँ, तो मैं अक्सर समेकित वित्तिय विवर्णों के बारे में सुनता हूँ रवी की जिग्यासा से प्रसन होकर शिक्षक ने सिर हिलाया आप सही कह रहे हैं समेकित वित्तिय विवर्ण मूल कम्पनी और उसकी सहायक कम्पनियों के वित्तिय परिणामों को एक व्यापक रिपोर्ट में जोडते हैं हाला कि अलग-अलग वित्तिय विवर्ण प्रत्यक इकाई के व्यक्तिगत प्रदर्शन पर ध्यान केंद्रित करते हैं यह उन हित्धारकों के लिए विशेश रूप से उप्योगी है जो आपके व्यवसाय के प्रत्यक भाग के विशिष्ट योगदान को समझना चाते हैं। रवी ने इस द्रिश्टिकोन के नहितार्थों पर विचार किया। तो स्पष्टता और पारदर्शिता के लिए अलग-अलग वित्तिय विवर्ण आवशक हैं। बिलकुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की। वे हिद्धारकों को प्रत्यक इकाई के प्रदर्शन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं। और यह सुनिश्चित करने में मदद करते हैं कि वित्तिय रिपोर्टिंग स्पष्ट और समझने योग्य है। यह सूचित निर्णय लेने के लिए महत्वपूर्ण हैं। चाहें आप निवेशकों को आकरशित करना चाहते हूं, रिंड सुरक्षित करना चाहते हूं, या अपनी व्यावसायिक रणनीती का विशलेशन करना चाहते हूं. जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, शिक्षक ने इंड एस 27 का पालन करने के महत्व पर जोड दिया। उन्होंने समझा की अपने किताबों की दुकान और प्रकाशन ग्रिह के लिए अलग-अलग वित्तिय विवरन तयार करने से उन्हें प्रत्येक व्यवसाय के वित्तिय स्वास्थिका स्वतंत्र रूप से मूल्यांकन करने की अनुमती मिलेगी। क्रिप्या सूचनाय प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक बरसात की दोफेर में, जब बून्दे कक्षा की खिडकियों पर नृते कर रही थी, रवी ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और आकर्शक पाठ की प्रत्याशा से भरे परिचित स्थान में कदम रखा, जिनके पास जटिल विश्यों को सम्मोहक कथाओं में बदलने का उपहार था। आज का पाठ हिंड एज 28 के इर्दिगिर्द घूमता है, जो एसोसियर्स और सन्युक्त उद्यमों में निवेश को संबोधित करता है। रवी यह देखने के लिए उच्सुक थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस विशय को कैसे प्रकट करेंगे। जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, उन्होंने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुप दोपहर। आज, हम सहयोगियों और सन्युक्त उद्यमों में निवेश की अवधारणा का पता लगाएंगे। आइए कलपना करें कि आपने, रवी, सफलता पूर्वक अपनी किताबों की दुकान स्थापित कर ली है। और अब आप अपने स्टोर के भीतर एक कॉफी कॉर्नर खोलने के लिए किसी अन्यस्थानिय व्यवसाई के साथ साज्यदारी पर विचार कर रही है। यह साज्यदारी आज के विशय का एक उतक्रिष चितरन के रूप में काम करेगी। यह सोचकर रवी की आखे चमक उठीन। तो सहयोगियों और सन्युक्त उद्यमों से आपका क्या मतलब है, श्रीमान। शिक्षक ने शुरू किया, एक सहयोगी एक ऐसी कमपनी है जिसमें किसी अन्य कमपनी का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, जो आम तौर पर 20 से 50 प्रतिशत मतदान शक्ती के स्वामित्व का प्रतिनिधित्व करती है, इसके विपरीत एक सन्युक्त उद्यम एक साजहिदारी है जहां दो या दो से अधिक पार्टियां एक विशिष्ट परियोजना शुरू करने के लिए एक साथ हाती है, और उस प जुकतावश आगे की ओर जुग गया, मैं कॉफी कॉर्नर में अपने निवेश का हिसाब कैसे दूँगा, बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया, जब आप किसी सहयोगी या सन्युक्त उद्यम में निवेश करते हैं, तो आप इक्विटी पधती का उप्योग करके इसका हिसाब किताब करते हैं, इसका मतलब है कि आप शुरू में लागत पर निवेश को पहचानते हैं, बाद में आप सहयोगी या सन्युक्त उद्यम के लाभ या हानी के अपने हिस्से को प्रतिबिम्बित करने के लिए निवेश की वहन राशी को समायोज देंगे। रवी ने अवधारणा को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया। तो अगर कॉफी कॉर्णर एक लाख रुपए का मुनाफ़ा कमाता है और मैं इसका पचास प्रतिशत मालिक हूँ, तो मैं अपनी किताबों में अतिरिक्त पचास हजार रुपए तो आप अपने निवेश की वहन राशी को तदनुसार कम कर देंगे। यह विधी आपके वित्तिय विवरणों में सहयोगी या सन्युक्त उद्यम के प्रदर्शन को दर्शाती है, जिससे आपके निवेश के मूल्य की अधिक सटीक तस्वीर मिलती है। रवी ने और सपश शिक्षक ने उत्तर दिया। यदि कॉफी कॉर्नर लाभांश वित्रित करता है, तो आप उन लाभांश को अपने वित्तिय विवरणों में आय के रूप में पहचानेंगे। हाला कि आप प्राप्त लाभांश के लिए अपने निवेश की अग्रणीत राशी को समायोजित नहीं करेंगे क्योंकि वे लाभ के वित्रण हैं जिनका पहले ही हिसाब लगाया जा चुका है। रवी ने ऐसी साजहदारी के नहितार्त के बारे में सोचा। तो एक्विटी पधती का उप्योग करके मैं कॉफी कॉर्णर में अपने निवेश के प्रदर्शन को अपने वि अपने वित्तिय विवरणों को सपष्ट और सार्थक रखते हुए, सहयोगी या सन्युक्त उद्यम के लाभ या हानी में अपना हिस्सा प्रतिबिंबित करने की अनुमती देता है। यह विशेश रूप से तब उप्योगी होता है, जब सहयोगी या सन्युक्त उद्यम अंचालित होता है, लेकिन फिर भी या आपके समग्र वित्तिय स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, शिक्षक ने सहयोगियों और सन्युक्त उद्यमों के बारे में प्रासंगिक जानकारी का खुलासा करने के महत्व पर प्रकाश ड यहाँ पारदर्शिता हिद्धारकों को आपकी वित्तिय स्थिती पर इन निवेशों के प्रभाव को समझने में मदद करती है। रवी को अपने उपर एक स्पष्टता का भाव महसूस हुआ। इसलिए इंड-AS28 न केवल मुझे इन निवेशों का हिसाब किताब करने के बा धन्तों का पालन करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपके वित्तिय विवर्ण आपके निवेश का निश्पक्ष दृष्टिकों प्रस्तुत करते हैं जिससे हिद्धारकों को सूचित निरनय लेने की अनुमती मिलती है। जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने और सन्युक्त उद्यमों में निवेश की अवधारणा से प्रेरित होकर कक्षा छोड़ दी। उन्होंने महसूस किया कि साजहदारी में प्रवेश करने से न केवल उनकी किताबों की दुकान बढ़ सकती है, बलकि वित्तिय रिपोर्टिंग में मूल्यवान अंतर द्रिष्टी भी मिल सकती है। इस ज्ञान के साथ रवी ने अपने वित्तिय लेंदेन में पारदर्शिता और सटीकता बनाएं रखते हुए नए व्यावसाइक अवसरों का पता लगाने में सक्षम महसूस किया। क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक हलचल भरी दोफेर में, रवी अपने पसंदीदा शिक्षक, जो जटिल विश्यों को आकरशक कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, से एक और मनोरम पाठ के लिए उत्सा से भरा हुआ, अपनी कक्षा में चला गया। आज का विशय इंड आज 29 था, जो हाइपर इंफलेशनरी अर्थव्यवस्थाओं में वित्तिय रिपोर्टिंग से संबंधित हैं। रवी यहाँ देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल विशय को एक प्रासंगिक कथा में कैसे बुनेंगे। जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने एक उज्जवल मुस्कान के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुप दोपहर। आज, हम अती मुद्रा स्वीती की दिल्चस्प अवधारना का पता लगाएंगे और यह वित्तिय रिपोर्टिंग को कैसे प्रभावित करती है। आइए कल्पना करें, रवी, कि आप इन्फलेटिया नामक एक काल्पनिक देश में रहते हैं, जहां कीमते तेजी से बढ़ रही हैं, और मुद्रा आश्चर्य जनक दर से मूल्य खो रही है। यह परिद्रिश्य हमें इन्ट आश 39 के सिध्धान्तों को समझने में मदद करेगा। रवी उच्सुकता से जुक गया। महोदय, अती मुद्रा स्फीती का क्या मतलब है। शिक्षक ने शुरू किया, अती मुद्रा स्फीती तब होती है, जब मुद्रा स्फीती दर एक विशिष्ट सीमा से अधिक हो जाती है, जिससे अकसर तीन वर्षों में लगभग 100 प्रतिशत या उससे अधिक माना जाता है। ऐसी स्थिती में पैसे की क्रय शक्ती तेजी से कम हो जाती है, जिससे वित्तिय लेंदेन और रिपोर्टिंग बेहत चुनौती पूर्ण हो जाती है। जब कोई अर्थव्यवस्था अत्यधिक मुद्रास्वीती का अनुभव करती है, तो पारम पर एक वित्तिय रिपोर्टिंग विधियां अपर्याप्त हो जाती है। प्रासंगिक और विश्वसनिय बने रहें। रवी की जिग्यासा और गहरी हो गई। सर, हम इन वित्तिय विवरणों को कैसे समायोजित करें। शिक्षक ने आगे कहा, सबसे पहले, आपको सामान्य मूल्य सूचकांक और मुद्रास्वीती की वर्तमान दर की पहचान करने की आवशकता है। फिर, वित्तिय विवरणों को रिपोर्टिंग तिथी पर मुद्रा की क्रय शक्ती के संदर्भ में पुना प्रस्तुत किया जाना चाहिए। इसमें मूल्य सूचकांक का उप्योग करके एतिहासिक लागतों को वर्तमान मात्रा में परिवर्तित करना शामिल है। रवी ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। तो अगर मैंने पिछले साल एक लाख रुपए में एक संपत्ती खरीदी थी और तब से मूल्य सूचकांक काफी बढ़ गया है। तो मुझे अपने वित्तिय विवर्णों में उस संपत्ती के मूल्य को समायोजित करने की आवशकता होगी। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टी की। मान लीजिये कि आपकी खरीदारी के बाद से मूल्य सूचकांक में 50 प्रतिशत की व्रिद्धी हुई है। आप अपने वित्तिय विवर्ण में संपत्ती का मूल्य एक लाख पचास हजार रुपए तक समायोजित करेंगे। यह समायोजन सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तिय विवर्ण अत्यधिक मुद्रास्वीती वाले माहोल में वास्तविक आर्थिक स्थिती को दर्शाते हैं। आगे समझने की उत्सुकता से रवी ने अपना हाथ उठाया। आए और व्याय के बारे में क्या? वे कैसे प्रभावित होते हैं? बहुत बढ़िया सवाल शिक्षक ने उत्सापूरवक उत्तर दिया। आए और व्याय को भी समायोजित करने की आवशकता है। उदाहरण के लिए यदि आपने पिछले वर्ष 50,000 रुपए कमाए थे तो उस राशी को आज की क्रय शक्ती को प्रतिबिम्बित करने के लिए समायोजित करने की आवशकता होगी। यह समायोजन सुनिश्चित करता है कि वित्तिय विवर्ण के उप्योग करता समय के साथ लेंदेन के वास्तविक आर्थिक प्रभाव को समझ सकते हैं। रवी ने इस द्रिष्टिकोन के निहितार्थ के बारे में सोचा। तो अत्यधिक मुद्रास्वीती वाली अर्थव्यवस्थाओं में वित्तिय विवर्णों को दोबारा बताकर मैं अपने व्यवसाई के प्रदर्शन और वित्तिय स्थिती की स्पष्ट तस्वीर प्रदान कर सकता हूँ। बिलकुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, शिक्षक ने वित्तिय विवर्णों में किये गए समायोजन के बारे में जानकारी का खुलासा करने के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको रिपोर्टिंग अवधी के दौरान उप्योग किये गए मूल्य सूचकांक और मुद्रास्वीती की सीमा के संबंध में खुलासे प्रदान करने होंगे। आपकी विद्धिय रिपोर्टिंग के आधार को समझने के लिए हिद्धारकों के लिए यह पारदर्शिता महत्वपूर्ण है। रवी को अपने उपर स्पष्टता और जिम्मेदारी का एहसास महसूस हुआ। इसलिए इंड आज 29 न केवल अत्यधिक मुद्रासफीती वाली अर्थ व्यवस्थाओं में विद्धिय रिपोर्ट करने के तरीके का मार्ग दर्शन करता है। बलकि विद्धिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और प्रासंगिक्ता की आवशक्ता पर भी जोड देता है। बिल्कुल शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एज 29 के सिध्धान्तों का पालन करके आप यह सुनिश्चित करते हैं कि आपके विद्धिय विवरन चुनौती पूर्ण आर्थिक परिस्थितियों में भी आपके व्यवसाई के प्रदर्शन का सच्चा प्रतिबिम प्रदान करते हैं। जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने अत्यधिक मुद्रास्फीती वाली अर्थव्यवस्थाओं में विद्धिय रिपोर्टिंग के बारे में ज्यान महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी। उन्होंने समझा की हालां की आर्थिक परिद्रिश्य अप्रत्याशित हो सकता है। सही सिध्धान्तों का पालन करने से उन्हें सूचित विद्धिय निर्णय लेने में मार्गदर्शन मिल सकता है। इस नए ज्यान के साथ रवी ने आर्थिक माहौल की परवाह किये बिना वित्तिय रिपोर्टिंग की जटिलताओं से निपटने में खुद को सक्षम महसूस किया। क्रिप्या सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक उजवल दोपहर में जैसे ही कक्षा की खिडकियों से सूरज की रोशनी आ रही थी। रवी ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और आकर्शक पार्ट के लिए उच्सुकता की भावना के साथ प्रवेश किया, जो जटिल वित्तिय विश्यों को मनोरम कहानियों में बुनने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिध थे। आज का पार्ट हिंड अज 32 के बारे में था जो वित्तिय साधनों की प्रस्तुती पर केंद्रित है। रवी यह देखने के लिए उच्साहित थे कि उनके शिक्षक कहानी के माध्यम से इस विशय को कैसे प्रकट करेंगे। जैसे ही शिक्षक कक्षा में आये, उन्होंने स्वागत भरी मुस्कान के साथ अपने छातरों का स्वागत किया। सभी को शुप दोपहर। आज, हम वित्तिय साधनों की आकरशक दुनिया का पता लगाएंगे और हम उन्हें अपने वित्तिय विवरणों में कैसे प्रस्तुत करते हैं। आये कलपना करें कि रवी, आपने अपनी किताबों की दुकान की पूंजी बढ़ाने के लिए विभिन वित्तिय साधनों में निवेश करने का फैसला किया है। यह कहानी इंडस्ट्रीज एस 32 के सिध्धानतों को स्पष्ट करेगी। रवी उच्सुकता से जुख गया। वित्तिय साधनों से आपका क्या तात्पर्य है, श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, वित्तिय उपकरण ऐसे अनुबंध हैं, जो एक इकाई के लिए वित्तिय संपत्ति और दूसरे के लिए वित्तिय दायत्व या एक्विटी उपकरण बनाते हैं। आपके मामले में, यदि आप अपनी किताबों की दुकान के लिए धन जुटाने या किसी कमपनी के शेरों में निवेश करने के लिए बांड जारी करने का निरनय लेते हैं, तो इन गतिविधियों में वित्तिय उपकरण शामिल होते हैं। रवी ने अवधारणा को समझने की शुरुवात करते हुए सिरहिलाया। तो बांड और शेर वित्तिय साधनों के उदाहरण हैं। बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की। इन एस 32 के तहट, हमें वित्तिय उपकरणों को उनकी विशेशताओं के आधार पर वित्तिय परिसमपतियों, वित्तिय देंदारियों या एक्विटी उपकरणों के रूप में वर्गी कृत करने की आवशकता है। इस वर्गी करण को अपने वित्तिय विवरणों में सटीक रूप से प्रस्तुत करने के लिए समझना महत्वपूर्ण है। रवी ने इस पश्टी करण के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया। इन श्रेनियों के बीच क्या अंतर है? शिक्षक ने समझाया, एक वित्तिय संपत्ती वह संपत्ती है जो नकद है या जिसे नकदी में परिवर्तित किया जा सकता है, जैसे प्राप्य खाते या स्टॉक में निवेश। दूसरी और वित्तिय देंदारियां वे दायित्व हैं, जिनके लिए आपको किसी अन्य संस्था को नकदी या अन्य वित्तिय संपत्ती, जैसे आपके द्वारा जारी किये गए रिन या बांड वित्रित करने की आवश्शक्ता होती है। एक्विटी उपकरण किसी कंपनी में स्वामित्व का प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे शेर। वर्गी करण यहा निर्धारित करने में मदद करता है कि ये उपकरण आपके वित्तिय विवरणों में कैसे रिपोर्ट किये जाते हैं। रवी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा, तो अगर मैं अपनी किताबों की दुकान के लिए धन जुटाने के लिए बांड जारी करता हूँ, तो यहां मेरे लिए एक वित्तिय दाइत्व होगा। बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टी की, बांड धारकों को वापस भुक्तान करना आपका दाइत्व है। इसके विपरीत, यदि आप किसी अन्य कंपनी के शेरों में निवेश करते हैं, तो यहां आपके लिए एक वित्तिय संपत्ति होगी, क्योंकि यह उस निवेश से भविश्य के नकदी प्रवाह के लिए आपके दावे का प्रतिनिधित्व करता है। रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चहरे पर जिग्यासा स्पष्ट थी। वित्तिय साधनों की प्रकृती और सीमा का खुलासा करना चाहिए, जिसमें उनके जोखिम और उन्हें कैसे प्रबंधित किया जाता है। उदाहरण के लिए अपने बांड को देंदारियों के रूप में प्रस्तुत करते समय, आप ब्याजदरों, भुकतान शर्तों और किसी भी अन्य प्रासंगिक जानकारी का भी उल्लेक करेंगे जो उप्योग करताओं को आपके बुकस्टोर की वित्तिय स्थिति को समझने मे मदद करती है। रवी ने इस पर ध्यान से विचार किया। तो उचित प्रस्तुती हिद्धारकों को न केवल संख्याय बलकि मेरे वित्तिय साधनों के संदर्ब को भी देखने की अनुमती देती है। बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की वित्तिय साधनों को स्पष्ट र पूरी समझ के आधार पर सूचित निर्णय लेने में सक्षम बनाते हैं। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, शिक्षक ने उचित प्रक्तिकरण के महत्व पर प्रकाश डाला। आपको वित्तिय साधनों के वर्गी करण, उनके उचित मूल्य और उनसे जुड़े जोखिमो में किसी भी बदलाव के बारे में भी जानकारी प्रदान करनी चाहिए। यह पारदर्शिता विश्वास पैदा करती है और सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तिय विवरण प्रासंगिक और समझने योग्य बने रहें। रवी को अपने उपर स्पष्टता और प्रासंगिक्ता के महत्व पर भी जोड देता है। बिलकुल रवी शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एयस 32 के सिध्धानतों का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तिय विवरण आपके किताबों की दुकान की वित्तिय स्थिती को सटीक रूप से प्रतिबिम्बित करते हैं, जिससे हिद्धारकों के लिए आपके व्यवसाई की जटिलताओं से निपटना आसान हो जाता है। जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने वित्तिय उपकरणों की प्रस्तुती के बारे में ज्यान महसूस करते हुए कक्षा छोड दी। वह स मिताबों की दुकान को दूसरों द्वारा कैसे देखा जाता है। इस नए ज्यान के साथ, रवी ने अपने वित्तिय लेंदेन को प्रभावी ढंग से और पारदर्शी तरीके से प्रबंधित करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हो गया कि वह अपने व् एक धूप भरी दोफेर में, जब सूरज की सुनेरी किरणे कक्षा की खिडकियों से चन कर आ रही थी, रवी ने अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और मनोरम पाठ के लिए उचसुकता से कदम रखा, जो जटिल विश्यों को आकर्शक कथाओं में बदलने के लिए जाने जाते हैं. आज का विशय इंड एस 33 था, जो प्रती शेर आए को संबोधित करता है, जो प्रती शेर के आधार पर किसी कमपनी की लाभप्रत्ता को समझने के लिए आवशक अवधारना है. रवी यह देखने के लिए उचसाहित था कि उसके शिक्षक इस महत्वपूर्ण व आज हम प्रती शेर आए की अवधारना पर चर्चा करेंगे, जिसे अकसर EPS के रूप में संक्षिप्त किया जाता है. आईए कलपना करें, रवी, कि आपकी किताबों की दुकान ने हाल ही में स्टेशनरी उत्पादों की एक नई श्रिंखला लॉंच की है. यह रोमान चक उ और जुग गया. प्रती शेर आए का वास्तव में क्या मतलब है? श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया. प्रती शेर आए एक वित्तियम मीट्रिक है जो इंगित करती है कि एक कमपनी अपने सामान्य स्टॉक के प्रत्येक बकाया शेर के लिए कितना लाभ कमाती है. यह मीट प्रत्रिक निवेशकों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह उन्हें कमपनी की लाभ प्रत्ता का आकलन करने और सूचित निवेश निरनय लेने में मदद करता है. आपके मामले में जब आपकी किताबों की दुकान स्टेशनरी बेचने से लाभ कमाती है तो EPS दिखाए और मेरी किताबों की दुकान एक लाख रुपए का लाभ कमाती है तो मैं अपने EPS की गणना कैसे करूँगा? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया. EPS की गणना करने के लिए आप शुद्ध लाभ को अवधी के दौरान बकाया शेरों की भारित औसत संख्या से विभाजित करेंगे. इसलिए यदि आपकी किताबों की दुकान का शुद्ध लाभ एक लाख रुपए है और आपके पास सौ शेर हैं, तो आपका EPS एक हजार रुपए होगा. रवी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा, यदि मैं वर्ष के दौरान अधिक शेर जारी करूं तो क्या होगा? इसका मेरी गणना पर क्या प्रभाव पड़ेगा? उतक्रिष्ट बिंदू, शिक्षक ने उत्तर दिया. जब नए शेर जारी किये जाते हैं, तो आपको बकाया शेरों की भारित औसत संख्या की गणना करनी चाहिए. इसका मतलब है कि अवधी की शुरुआत में आपके पास मौजूद शेरों की संख्या, अवधी के दौरान जारी किये गए किसी भी शेर और वापस खरीदे गए किसी भी शेर पर विचार करना. यहाँ गणना सुनिश्चित करती है कि EPS किताबों की दुकान के वास्तविक प्रदर्शन को दर्शाता है. आगे समझने की उच्सुकता से रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया. विभिन्न प्रकार के शेरों के बारे में क्या? क्या वे EPS को प्रभावित करते हैं? शिक्षक मुस्कुराएं और सिर हिलाया. हाँ, वे करते हैं. इंड-S 33 Basic EPS और Diluted EPS के बीच अंतर करता है. Basic EPS की गणना केवल बकाया सामान्य शेरों का उप्योग करके की जाती है. जबकि पतला EPS जारी किये जा सकने वाले सभी संभावित शेरों पर विचार करता है. जैसे परिवर्तनिय प्रतिभूतियां या स्टॉक विकल्प. यदि सभी परिवर्तनिय उपकरणों का प्रयोग किया गया, तो यहाँ आए में संभावित कमी को दर्शाते हुए प्रतिशेर आए का अधिक रूडिवादी द्रिश्टिकोन प्रदान करता है. रवी ने इस पर ध्यान से विचार किया. तो अगर मेरे पास ऐसे विकल्प हो जो अतिरिक्त शेरों में परिवर्तित हो सकें, तो मुझे मूल और पतला EPS दोनों की गण्ना करने की आवशकता होगी? बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टी की. यहां अंतर हिद्धारकों के लिए उनके स्वामित्व और कमपनी की लाभप्रत्ता पर कमजोर पढ़ने के संभावित प्रभाव को समझने के लिए महत्वपूर है. जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, शिक्षक ने EPS की रिपोर्टिंग में पारदर्शिता के महत्वपर प्रकाश डाला. आपको गण्ना में उप्योग किये गए शेरों की संख्या के मिलान के साथ-साथ अपने आय विवरण के सामने मूल और पतला EPS दोनों का खुलासा करना होगा. यहाँ पारदर्शिता निवेशकों को अपने निवेश के सही मूल्य का आकलन करने की अनुमती देती है. रवी को अपने उपर एक स्पष्टता का भाव महसूस हुआ. तो इंड-AS 33 ना केवल EPS की गण्ना के लिए एक विधी प्रदान करता है बलकि निवेशकों के लिए स्पष्ट प्रक्तिकरण के महत्व पर भी जोड़ देता है. बिलकुल, रवी, शिक्षक ने गर्व से कहा. वह समझ गया कि यह मीट्रिक सिर्फ एक संख्या नहीं थी बलकि उसकी किताबों की दुकान के वित्तिय स्वास्थ्य और लाभप्रत्ता का प्रतिबिम्भ थी. इस नए ग्यान के साथ, रवी ने संभावित निवेशकों के साथ प्रभावी धंग से समवाद करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वे उसकी किताबों की दुकान में अपने निवेशके मूल्य को समझें. क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं. एक तेज दोपहरी में, प्रिष्ठ भूमी में पक्षियों के चहचाने की आवाज के साथ, रवी अपनी कक्षा में चला गया, अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और प्रेरनादायक पाठ के लिए उतसुक था, जो जटिल वित्तिय अवधारनाओं को आनंद में कहानियों में बदलने की अपनी क्षमता के लिए जाना जाता है। आज का विशय इंड S.34 था, जो अंतरिम वित्तिय रिपोर्टिंग से संबंधित है। रवी यह देखने के लिए उतसुक थे कि उनके शिक्षक कहानी कहने के माध्यम से इस अवधारना को कैसे जीवन में लाएंगे जैसे ही शिक्षक कमरे में दाखिल हुए, उन्होंने एक उजवल मुसकान के साथ अपने छातरों का स्वागत किया। सभी को शुप दो पहर। आज हम अंतरिम वित्तिय रिपोर्टिंग की दुनिया का पता लगाएंगे और यह आपके जैसे व्यवसायों के लिए क्यों आ प्रिद्रिश्य हमें Industries AS 34 के सिध्धान्तों को समझने में मदद करेगा। रवी उच्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया। अंतरिम वित्तिय रिपोर्टिंग वास्तव में क्या है? श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया, अंतरिम वित्तिय रिपोर्टिंग एक पूर् अधवार्शिक परिणामों को कवर करती है। व्यवसाय हिद्धारकों को उनके वित्तिय प्रदर्शन और स्थिती के बारे में समय पर और प्रासंगिक जानकारी प्रदान करने के लिए ये अंतरिम रिपोर्ट तयार करते हैं। आपके मामले में आपकी किताबों की दुका निवेश को, लेंदारों और अन्य हिद्धारकों को आपके व्यवसाय की प्रदती के बारे में सूचित करने के लिए प्रत्यक्तिमाही के अंत में एक अंतरिम रिपोर्ट तयार करेगी। रवी ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिरहिलाया। तो अंतरिम रिपोर्ट हिद्धारकों को वार्शिक रिपोर्ट की प्रतीक्षा करने के बजाए अधिक लगातार आधार पर आपकी किताबों की दुकान के प्रदर्शन का आकलन करने की अनुमती देती है। यह समय पर जानकारी जानकारी पूर्ण निरनय लेने के लिए महत्वपूर् जैसे कि आपकी किताबों की दुकान में निवेश करना या रिंद देना आगे समझने की उत्सुकता से रवी ने अपना हाथ उठाया मुझे अपनी अंतरिम वित्तिय रिपोर्ट में क्या शामिल करना चाहिए? शिक्षक ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया इंड एस 34 के तहट आपकी अंतरिम वित्तिय रिपोर्ट में एक संग्षिप्ट बैलेंस शीट, एक संग्षिप्ट आय विवर्ण, एक नकदी प्रवा विवर्ण और पिछली वार्षिक रिपोर्ट के बाद से आपकी वित्तिय स्थिती में महत्वपूर्ण बदलावों को सम मैं के साथ रुझान और बदलाव देखने को मिल सके। रवी ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। तो यहां केवल संख्याय दिखाने के बारे में नहीं है। मुझे संदर्ब और स्पष्टी करण भी प्रदान करने की आवशकता है। बिलकुल शिक्षक ने संदर्ब प्रदान करने से हिधारकों को आपके वित्तिय प्रदर्शन में किसी भी उतार्चधाव को समझने में मदद मिलती है। उदाहरन के लिए यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री छुट्टियों के मौसम के दौरान बड़ी है तो आपको अपनी रिपोर्ट में इसका स्पष्टी करण देना चाहिए। यह संदर्ब वित्तिय डेटा को स्पष्ट करने में मदद करता है और आपके व्यवसाय के स्वास्थि की अधिक व्यापक तस्वीर प्रदान करता है। रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चहरे पर जिग्यासा स्पष थी। लेखांकन नीतियों के बारे में क्या? क्या मुझे अंतरिम रिपोर्टों के लिए भी वही अनुसरन करने की जरूरत है जैसा कि मैं वार्शिक रिपोर्टों के लिए करता हूँ? शिक्षक ने सोच समझ कर सिरहिलाया। हाँ, आप करते हैं। इंडस्ट्रीज एस 34 के तहट आपको अपनी अंतरिम रिपोर्टों में वही लेखांकन नीतियां लागू करनी चाहिए जो आप अपने वार्शिक वित्तिय विवरणों में उप्योग करते हैं। हाला कि आपको अंतरिम अवधी के दौरान लेखांकन नीतियों या अनुमानों में किसी भी महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में अधिक विवरण प्रदान करने की आवशक्ता हो सकती है। पारदर्शिता कुंजी है। रवी को अपने उपर जिम्मेदारी का एहसास महसूस हुआ। तो अंतरिम रिपोर्ट सटीक, पारदर्शी और मेरी वार्शिक रिपोर्ट के अनुरूप होनी चाहिए। बिलकुल रवी, शिक्षक ने गर्व से कहा। इंड एस 34 के सिध्धान्तों का पालन करके आप सुनिश्चित करते हैं कि आपकी अंतरिम वित्तिय रिपोर्टे आपके बुकस्टोर के प्रदर्शन का सही प्रतिबिम प्रदान करती हैं, जिससे हिद्धारकों को विश्वस्निय जानकारी के आधार पर सूचित निरनय ले में सक्षम बनाया जाता है. जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने अंतरिम वित्तिय रिपोर्टिंग के बारे में ज्यान प्राप्त करते हुए कक्षा छोड़ दी. उन्होंने समझा कि ये रिपोर्टे पूरे वर्ष उनकी किताबों की दुकान के वित्तिय स्वास्थ को संप्रेशित करने के लिए महत्वपूर्ण उपकरन थी. इस नए ज्यान के साथ, रवी ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट प्रभावी धंग से तैयार करने में सक्षम महसूस किया, जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वह हिद्धारकों को अपनी किताबों की दुकान की प्र एक बरसाती दोपहर में कक्षा की खिडकियों से टकराती बारिश की बूंदों की लैबध ध्वनी के साथ, रवी परिचित स्थान में चले गए, अपने पसंदीदा शिक्षक से एक और ज्यानवर्धक पाठ के लिए उच्सुक थे, जो अपनी मनमोहक कहानी कहने की क्षमत के लिए जाने जाते हैं. आज का विशय इंड ऐस चतीस था, जो परिसंपत्यों की हानी से संबंधित है. रवी यह देखने के लिए उच्साहित था कि उसके शिक्षक इस महत्वपूर्ण अवधारणा को एक कहानी के माध्यम से कैसे समझाएंगे. जैसे ही शिक्षक अपन हम संपत्य हानी की अवधारणा पर विचार करेंगे. आइए कलपना करें, रवी, कि आपकी किताबों की दुकान कुछ वर्षों से चल रही है और आपने विभिन संपत्यों, जैसे अलमारियों, कंप्यूटर और इन्वेंटरी में निवेश किया है. यह परिद्रिश्य हमे इन्डस्ट्रीज एएस 36 को समझने में मदद करेगा. रवी अंदर जुग गया. यह जानने को उत्सुक था कि यह कैसे सामने आएगा. संपत्ती की हानी से आपका क्या तातपर्य है? श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया. संपत्ती की हानी तब होती है, जब किसी परिसंपत्ती की वहन राशी उसकी वसूली योग्य राशी से अधिक हो जाती है, जिसका अर्थ है कि यह अब बैलन्स शीट पर अपने मूल्य को उचित ठहराने के लिए परियाप्त भविश्य के नकद शिक्ति प्रवा उत्पन्न नहीं कर सकती है. सरल शब्दों में यदि कोई परिसंपत्ती अपेक्षित रिटर्न नहीं ला रही है या यदि उसका मूल्य काफी कम हो गया है, तो यहाँ खराब हो सकता है. रवी ने अवधारणा को समझने की शुरुवात करते हुए सिर हिलाया. तो यदि पास में एक नए प्रतिसपर्धी के खुलने के कारण मेरी किताबों की दुकान की बिक्री में भारी गिरावट आती है, तो इसका मेरी संपत्ती पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत अच्छा अवलोकन शिक्षक ने पुष्टी की. यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री में गिरावट आ रही है और परिणामस्वरूप, आपको एहसास होता है कि आपकी इन्वेंटरी या आपकी अलमारियों का मूल्य अपुनर प्राप्त नहीं किया जा सकत है, तो आपको यहाँ आकलन करने की आवशक्ता होगी कि क्या ये संपत्यां क्षतिग्रस्थ हैं. आप उनकी वहन राशी की तुलना उनकी वसूली योग्य राशी से करेंगे. रवी ने इस पश्टी करण के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया. मैं किसी परिसंपत्त की वसूली योग्य राशी का निर्धारण कैसे करूँ? शिक्षक ने समझाया वसूली योग्य राशी किसी संपत्ति के उचित मूल्य को बेचने की लागत और उप्योग में उसके मूल्य को घटा कर जो अधिक है, वह है. उचित मूल्य वह कीमत है, जिस पर आप परिसंप पत्ती को बाजार में बेच सकते हैं, जबकि उप्योग में मूल्य परिसंपत्ती से प्राप्थ होने वाले भविश्य के नकदी प्रवाह के वर्तमान मूल्य को संदर्भित करता है। यदि आप यह निर्धारित करते हैं कि कोई संपत्ती वास्तव में क्षती ग्रस्त है, शिक्षक ने आगे कहा आपको अपने वित्तिय विवर्णों में एक हानी हानी को पहचानना चाहिए, इस हानी की गण्ना वहन राशी और वसूली योग्य राशी के बीच अंतर के रूप दर्शाते हैं. रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसके चहरे पर जिग्यासा स्पष्ट थी. उलट फेर के बारे में क्या? यदि भविश्य में परिसंपत्ती का मूल्य बढ़ता है, तो क्या मैं हानी की भरपाई कर सकता हूँ? रवी के प्रश्न से प्रसन होकर शिक् दिखने की अनुमती देता है. यदि आपकी किताबों की दुकान की बिक्री में सुधार होता है और परिसंपत्ती की वसूली योग्य राशी बढ़ जाती है, तो आप हानी हानी को इस हद तक उलट सकते हैं, कि यह वहन राशी से अधिक न हो जो की निर्धारित की गई होती यदि कोई हानी हानी की पहचान नहीं की गई होती. यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तिय विवर्ण सटीक रहें और आपकी संपत्ती का सही मूल्य प्रतिबिंबित करें. रवी ने इस पर ध्यान से विचार किया. तो हानी का आकलन करना एक सतत प्रक्रिया है और मु नियामित मूल्यांकन आपको अपने व्यवसाई के बारे में सूचित निर्णे लेने में मदद करता है और यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तिय विवर्ण आपके किताबों की दुकान के स्वास्थिका सही प्रतिनिधित्व प्रदान करते हैं. इंडस्ट्रीज एस 36 व्यवसायों को परिसंपत्ती मूल्यों की सठीक रिपोर्टिंग करके पारदर्शिता और जवाब देही बनाये रखने के लिए प्रोच्साहित करता है. जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने संपत्ती की हानी के बारे में ज्यान महसूस करते हुए कक्षा छोड़ द इस नए ज्यान के साथ, रवी ने अपनी संपत्तियों की सावधानी पूर्वक निग्रानी करने में खुद को सशक्त महसूस किया और यह सुनिश्चित किया कि वह सोच समझ कर निर्णय ले जिससे लंबे समय में उनके व्यवसाय को लाब होगा. क्रिप्या सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। जिसमें प्रावधान, आकस्मिक देंदारिया और आकस्मिक संपत्यां शामिल हैं। रवी यह जानने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस अवधारणा को कैसे जीवन में लाएंगे। जैसे ही शिक्षक अंदर आये, उन्होंने अपनी खास गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ छात्रों का स्वागत किया। सभी को शुप दो पहर। आज, हम प्रावधानों और आकस्मिकताओं की आकरशक दुनिया का पता लगाएंगे। आये कलपना करें, रवी, कि आपकी किताबों की दुकान को हाल ही में कुछ अप्रत्याशित चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। यहाँ परिद्रिश्य हमें Industries AS 37 को समझने में मदद करेगा। कनेक्शन के बारे में उच्सुक होकर रवी अंदर आ गया। प्रावधानों और आकस्मिकताओं से आपका क्या तातपर्य है। श्रीमान शिक्षक ने शुरू किया। वित्तियर रिपोर्टिंग में एक प्रावधान वह राशी है जिसे आप भविश्य के दायत्वई या व्याय के लिए अपने खातों में अलग रखते हैं। जो संभावित हैं लेकिन समय या राशी में अनिश्चित है। उदारण के लिए मान ले कि आप आपूर्ति करता के साथ विवाद के कारण कुछ कानूनी लागतों का सामना करने की उम्मीद करते हैं। आप उस व्याय के लिए एक प्रावधान को पहचानेंगे। भले ही भुकतान की सटीक राशी और समय अभी तक ज्यात नहीं है। रवी ने सिर हिलाया, समझने लगा। तो कोई प्रावधान भविश्य के खर्चों के लिए सुरक्षा जाल की तरह है। बिलकुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की। प्रावधानों को पहचान कर, आप यह सुनिश्चित करते हैं, कि आपके वित्तिय विवरण आपके बुकस्टोर की वित्तिय स्थिति की अधिक सटीक तस्वीर दरशाते हैं। यह अभ्यास आपको वास्तवेक खर्चों के उत्पन्न होने की प्रतीक्षा कीए बिना संभावित देंदारियों के लिए तैयार होने में मदद करता है रवी ने उत्सुक्तावश फिर से अपना हाथ उठाया आकस्मिक देंदारियों के बारे में क्या? वे प्रावधानों से किस प्रकार भिन्न है? रवी की जिग्यासा से प्रसन होकर शिक्षक मुस्कुराए बढ़िया सवाल आकस्मिक दायत्व एक संभावित दायत्व है जो भविश्य की घटना के परिणाम के आधार पर उत्पन हो सकता है उदाहरन के लिए यदि आप पर वर्तमान में किसी ग्राहक द्वारा मुकदमा दायर किया जा रहा है लेकिन आपने अभी तक मामले का निप्तारा नहीं किया है या परिणाम निर्धारित नहीं किया है तो आप अपने वित्तिय विवर्णों में इस आकस्मिक दायत्व के अस्तित्व का खुलासा करेंगे हाला कि आप इसे एक प्रावधान के रूप में तब तक नहीं पहचानेंगे जब तक यह संभव न हो जाए कि आपको भुकतान करना पड़ेगा रवी ने एक क्षण सोचा तो आकस्मिक देंदारियों को वित्तिय विवर्णों में मान्यता नहीं दी जाती है लेकिन यदी वे महत्वपूर्ण है तो उनका खुलासा करने की आवशकता है बिलकुल शिक्षक ने उत्तर दिया यहाँ प्रक्तिकरण सुनिश्चित करता है कि हिद्धारक संभावित जोखिमों से अवगत है जो आपके बुकस्टोर के भविश्य के विद्धिय प्रदर्शन को प्रभावित कर सकते है विद्धिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता महत्वपूर्ण है रवी ने और अधिक जानने की उत्सुकता से एक बार फिर अपना हाथ उठाया आकस्मिक संपत्तियों के बारे में क्या? क्या वे आकस्मिक देंदारियों के समान है? शिक्षक ने सिर हिलाया हाँ, वे संबंधित अवधारणाएं हैं लेकिन इसके बजाए संभावित लाभों को दर्शाते हैं आकस्मिक संपत्ति एक संभावित संपत्ति है जो किसी पिछली घटना से उत्पन होती है और इसकी पुष्टी केवल एक या अधिक अनिश्चित भविष्य की घटनाओं के घटित होने से ही होती है उदारण के लिए यदि आपके पास किसी पूर्व करमचारी के खिलाफ क्षतिपूर्ती का दावा है और आप जीतने की उम्मीद करते हैं तो आप अपने वित्तिय विवर्णों में इस आकस्मिक संपत्ती का खुलासा करेंगे हाला कि आकस्मिक देंदारियों की तरह आप इसे तब तक नहीं पहचानेंगे जब तक कि यह वस्तुता निश्चित न हो जाए रवी ने इस जानकारी पर विचार किया तो प्रावधान, आकस्मिक देंदारियां और आकस्मिक संपत्तियां सभी वित्तिय रिपोर्टिंग में अनिश्चित्ताओं का प्रबंधन करने में मदद करती हैं बिल्कुल रवी, शिक्षक ने उत्सा से कहा इंड एस 37 का पालन करके आप न केवल नियामक आवशक्ताओं का अनुपालन करते हैं बल्कि संभावित भविश्य के दायत्वों और संपत्तियों के बारे में प्रासंगिक जानकारी प्रदान करके अपने हिद्धारकों के बीच विश्वास भी बढ़ाते हैं पारदर्शिता का यह स्तर हर किसी को सूचित निर्ने लेने में मदद करता है जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई रवी प्रावधानों आकस्मिक देंदारियों और आकस्मिक संपत्तियों के बारे में प्रबुद्ध महसूस करने लगा उन्होंने अपनी किताबों की दुकान के वित्तिय प्रबंधन में अनिश्चित्ताओं के लिए तैयारी के महत्व को समझा इस नए ज्यान के साथ रवी ने इन अवधारनाओं को प्रभावी धंग से लागू करने के लिए सशक्त महसूस किया जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि उन्होंने अपने और अपने हिद्धारकों के लिए एक स्पष्ट और पारदर्शी वित्तिय तस्वीर बनाए रखी क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक धूप भरी दोफेर में जब कक्षा की खिडकियों से सूरज की रोशनी आ रही थी, रवी ने उत्सुकता से प्रवेश किया वह अपने प्रियर शिक्षक से एक और आकर्शक पाठ की प्रतीक्षा कर रहा था, जो जटिल विश्यों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए प्रसिद्ध था आज का विशय इंडए जड़तीस था, जो अमूर्थ संपत्यों को कवर करता है रवी यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल अवधारणा को कैसे समझाएंगे जैसे ही शिक्षक ने प्रवेश किया, उन्होंने उत्सा के साथ अपने छात्रों का स्वागत किया सभी को शुप दोपहर आज, हम अमूर्थ संपत्यों की आकरशक दुनिया के बारे में जानेंगे आईए कल्पना करें, रवी, कि आपकी किताबों की दुकान सिर्फ किताबें बेचने की जगा नहीं है बलकि रचनात मकता, विचारों और नवीनता का केंद्र भी है यहाँ परिद्रिश्य हमें इंडस्ट्रीज एए सर्थीज को समझने में मदद करेगा रवी उच्सुकतावश अपनी सीट पर बैठ गया अमूर्थ संपत्ती वास्तव में क्या है? श्रीमान? शिक्षक ने शुरू किया अमूर्थ संपत्तियां, गैर मौदरिक संपत्तियां हैं जिन में भौतिक पदार्थ की कमी होती है लेकिन आपके व्यवसाई को मूल्य प्रदान करती है उनमें ट्रेड मार्क, पेटिंट, कॉपीराइट और सद्भावना जैसी चीजे शामिल हो सकती है उदारन के लिए कल्पना करें कि आपने अपनी किताबों की दुकान के लिए एक अनोखा लोगो बनाया है जिसे ग्राहक पसंद करते हैं और पहचानते हैं वह लोगो एक अमूर्द संपत्ती है क्योंकि इसका मूल्य है, भले ही इसे छुआ नहीं जा सकता रवी ने सिर हिलाया, विचार समझने लगा तो अमूर्द संपत्तियां मेरे व्यवसाई के लिए महत्वपूर्ण है, भले ही वे भौतिक वस्तुएं नहों बिलकुल, शिक्षक ने पुष्टी की अमूर्द संपत्तियां आपके किताबों की दुकान के प्रतिसपरधात्मक लाभ में महत्वपूर्ण योगदान दे सकती है उदाहरण के लिए, यदि आपके पास एक लोकप्रिय ब्रांड नाम है या आपने एक सफल मार्केटिंग रणनीती विक्सित की है तो ये तत्व ग्रहकों को आकर्शित कर सकते हैं और राजस्व उत्पन कर सकते हैं हाला की इंड आज 38 यहाँ बताता है कि इन संपत्तियों को कैसे पहचाना जाए, मापा जाए और उनका खुलासा कैसे किया जाए अधिक जानकारी के लिए उत्सुक होकर रवी ने अपना हाथ उठाया मैं अपने वित्तिय विवर्णों में किसी अमूर्थ संपत्ति को कैसे पहचानूं? शिक्षक ने समझाया किसी अमूर्थ संपत्ति को पहचानने के लिए उसे कुछ मानदंडों को पूरा करना होगा सबसे पहले, यहाँ पहचानने योग्यों होना चाहिए, जिसका अर्थ है कि यहाँ आपके व्यवसाय से अलग हो सकता है या समविदात्मक अधिकारों से उत्पन हो सकता है दूसरा, इसे आपके किताबों की दुकान द्वारा नियंतरित किया जाना चाहिए और तीसरा, इसे भविश्य में आर्थिक लाब प्रदान करना चाहिए उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी इन्वेंट्री के प्रबंधन के लिए एक नया सौफ्ट्वेर एप्लिकेशन बनाते हैं और यह इन मानदंडों को पूरा करता है, तो आप इसे एक अमूर्ध संपत्ती के रूप में पहचान सकते हैं रवी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा अमूर्ध संपत्ती के मूल्य को मापने के बारे में क्या? मैं उनका मूल्य कैसे निर्धारित करूँ? शिक्षक ने उत्तर दिया, अमूर्ध संपत्ती को दो तरीकों से मापा जा सकता है लागत मॉडल और पुनर मूल्यांकन मॉडल लागत मॉडल के तहट, आप परिसंपत्ती को उसकी लागत पर किसी भी संचित परिशोधन और हानी हानी को घटा कर पहचानते हैं उदाहरण के लिए, यदी आपने एक नई ब्रांडिंग रणनीती विक्सित करने के लिए पैसा खर्च किया है तो वह लागत अमूर्ध संपत्ती के मूल्यांकन का आधार बन जाती है पुनर मूल्यांकन मौडल के तहट, आप संपत्ती को उसके उचित मूल्य पर माप सकते हैं यदी उस संपत्ती के लिए एक सक्रिय बाजार मौजूद है, लेकिन अमूर्ध संपत्ती के लिए यह कमाम है रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया, उसकी आखों में जिग्यासा चमक उठी परिशोधन के बारे में क्या? अमूर्ध संपत्तियों का परिशोधन मूर्ध संपत्तियों की तरह किया जाता है शिक्षक ने सिर हिलाया हाँ, वे करते हैं सौफ्ट्वेर जैसी सीमित उप्योगी जीवन वाली अमूर्ध संपत्तियां उनके अपेक्षित उप्योगी जीवन पर परिशोधित की जाती है यह प्रक्रिया परिसंपत्ती की लागत को उस अवधी में फैलाती है जिससे आर्थिक ला भुत्पन होने की उम्मीद होती है दूसरी और सद्भावना जैसी अनिश्चित उप्योगी जीवन वाली अमूर्थ संपत्यों का परिशोधन नहीं किया जाता है बलकि सालाना हानी के लिए परीक्षन किया जाता है रवी ने इस पर ध्यान से विचार किया तो अमूर्थ संपत्यों का प्रबंधन भौतिक संपत्यों के प्रबंधन जितना ही महत्वपूर्ण है और मुझे उनके मूल्य और परिशोधन पर नजर रखने की जरूरत है बिलकुल रवी शिक्षक ने उत्तर दिया अपनी अमूर्थ संपत्यों को पहचानने और उचित तरीके से प्रबंधित करके आप ना केवल इंड एस 38 का अनुपालन करते हैं बलकि यह भी सुनिश्चित करते हैं कि आपकी किताबों की दुकान के वित्तिय विवरण इसके वास्तविक मूल्य को सटीक रूप से प्रतिबिंबित करते हैं यह पारदर्शिता निवेश को और हिधारकों को आपके व्यवसाय की वास्तविक संपत्ती से परे उसके मूल्य को समझने में मदद करती है जैसे ही कक्षा समाप्त हुई रवी अमूर्थ संपत्ती के बारे में ज्यान प्राप्त करते हुए कमरे से बाहर चला गया उन्होंने अपनी किताबों की दुकान में मूल्य जोडने और उन्हें पहचानने मापने और उन्हें सटीक रूप से प्रकट करने के महत्व को समझा इस नए ज्यान के साथ रवी ने अमूर्थ संपत्तियों का प्रभावी धंग से लाब उठाने में खुद को सशक्त महसूस किया जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि उनकी किताबों की दुकान प्रतिसपर्धी बाजार में फलफूल सके क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें सदस्यता लें टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उजवल और हवादार दोपहर में जैसे ही सूरज ने कक्षा की वह उन्हें बहुत पसंद आया आज का पाठ हिंड ऐस चालीस पर केंद्रित है जो निवेश संपत्ती से संबंधित है रवी यह देखने के लिए उच्सुक थे कि उनके शिक्षक इस विशय पर कैसे प्रकाश डालेंगे जैसे ही शिक्षक ने कक्षा में सबसे आगे अपना स्थान ग्रहन किया उन्होंने अपनी विशिष्ट मुसकान के साथ छातरों का स्वागत किया सभी को शुप दोपहर आज हम निवेश संपत्तियों की दिल्चस्प दुनिया का पता लगाएंगे आईए कल्पना करें रवी कि आपने अपने बिजनेस पोर्टफॉलियों को बढ़ाने के लिए अपनी किताबों की दुकान के लिए कुछ संपत्तियों में निवेश करने का फैसला किया है यहाँ परिद्रिश्य हमें इंडस्ट्रीज एस चालीस को समझने में मदद करेगा रवी उत्सुक्ता से जुक गया निवेश संपत्ति क्या है सर? शिक्षत ने शुरू किया निवेश संपत्ति को माल या सेवाओं के उत्पादन या आपूर्ती में उप्योग या प्रशासनिक उत्देशों के बजाए किराया अर्जित करने या पूर्जिगत प्रशंसा या दोनों के लिए रखी गई संपत्ति के रूप में परिभाशित किया गया है सीधे शब्दों में कहें तो यदि आप किराय पर देने के लिए या समय के साथ मूल्य में वृद्धी के लिए अपने पास रखने के लिए कोई इमारत खरीदते हैं तो उस संपत्ति को एक निवेश संपत्ति माना जाता है रवी की आखे समच से चमक उठीन तो अगर मैं एक जगह खरीदता हूँ और इसे किसी अन्य किताबों की दुकान पर किराय पर देता हूँ तो इसे निवेश संपत्ति के रूप में गिना जाएगा बिलकुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की निवेश संपत्तियों में भूमी या भवन शामिल हो सकते हैं और वे आम तौर पर उन संपत्तियों से अलग होते हैं जिनका उप्योग सीधे आपके व्यावसाय संचालन में किया जाता है उदारण के लिए वह स्थान जहां आप अपनी किताबों की दुकान संचालित करते हैं एक निवेश संपत्ति नहीं है क्योंकि इसका उप्योग आपकी व्यावसायक गतिविधियों के लिए किया जाता है जिग्यासा बुद्बुदाते हुए रवी ने अपना हाथ उठाया मैं अपने वित्तिय विवरणों में निवेश संपत्तियों का हिसाब कैसे दूँ? शिक्षक ने उत्तर दिया इंड एस चालीस के तहट आप निवेश संपत्तियों के लेखांकन के लिए दो मॉडलों के बीच चैन कर सकते हैं लागत मॉडल और उचित मूल्य मॉडल यदि आप लागत मॉडल अपनाते हैं, तो आप निवेश संपत्ती को लागत, कम संचित मूल यहरास और किसी भी हानी हानी पर मापेंगे इसके विपरीत यदि आप उचित मूल्य मॉडल चुनते हैं, तो आप निवेश संपत्ती को उसके उचित मूल्य पर मापेंगे शिक्षक ने समझाया उचित मूल्य मौडल बाजार की स्थितियों को प्रतिबिंबित करते हुए संपत्ती के मूल्य का अधिक वर्तमान द्रिष्टिकोण प्रदान करता है यदी संपत्ती के मूल्य तेजी से बदल रहे हैं तो यह द्रिश्टिकोंड विशेष रूप से फाइदे मंद हो सकता है. हाला कि इसके लिए नियमित पुनर मूल्यांकन और एक विश्वसनिय मा प्रक्रिया की आवश्शकता होती है. दूसरी और लागत मॉडल सरल है और कम बार मूल्यांकन की आवश्शकता होती है. अधिक जानकारी के लिए उत्सुक होकर रवी ने फिर से अपना हाथ उठाया क्या निवेश संपत्तियों के बारे में मुझे कोई विशेश खुलासे करने की आवशक्ता है? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने कहा हाँ, Industries AS 40 को विशेश्ट प्रक्तिकरन की आवशक्ता है यदि आप लागत मॉडल का उप्योग कर रही हैं तो आपको उप्योग किये गए माप के आधार निवेश संपत्तियों का उचित मूल्य और संपत्ती पर किसी भी प्रतिबंद के बारे में विवरण का खुलासा करना होगा इसके अतिरिक्त, यदि आपके पास संपत्ती से संबंधित कोई किराय की आय या परिचालन व्याय है तो उसका भी खुलासा किया जाना चाहिए रवी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा तो पारदर्शिता और अनुपालन के लिए इस सारी जानकारी पर नजर रखना महत्वपूर है बिलकुल रवी, शिक्षक ने पुष्टी की निवेश संपत्यों का उचित लेखांकन न केवल इंड एस 40 का अनुपालन सुनिश्चित करता है बलकि हिद्धारकों को आपकी वित्तिय स्थिती और आपके निवेश से संभावित आय के बारे में बहमूल्य जानकारी भी प्रदान करता है जैसे जैसे कक्षा समाप्थ होने लगी, रवी को निवेश संपत्यों की संभावनाओं के बारे में उच्सा महसूस हुआ उन्होंने परिचालन और निवेश संपत्यों के साथ साथ लेखांकन विधियों और प्रक्तिकरणों के बीच अंतर करने के महत्व को समझा इस नए ज्यान के साथ, रवी ने निवेश के अवसरों का पता लगाने के लिए सशक्त महसूस किया जो लेखांकन मानकों के अनुपालन को सुनिश्चित करते हुए उनकी किताबों की दुकान के वित्तिय भविश्य को बढ़ा सकता है क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक शांत दोफेर में, बाहर पत्तों की सरसराहट की धीमी आवाज के साथ, रवी ने कक्षा में प्रवेश किया यह जानने के लिए उत्साहित था कि उसके शिक्षक ने आज कौन सी मनोरम कहानी तयार की है जटिल विश्यों को आकर्शक आख्यानों में बदलने के लिए जाने जाने वाले, शिक्षक इंड एजिक्तालीस का पता लगाने वाले थे, जो क्रिशी से संबंधित है रवी शायद ही यह देखने के लिए इंतजार कर सके कि यह कैसे सामने आएगा जैसे ही शिक्षक अंदर आये, उन्होंने अपनी विशेश गर्मजोशी के साथ छात्रों का स्वागत किया सभी को शुप दोपहर आज, हम क्रिशी की आकर्शक दुनिया का पता लगाने जा रही हैं और वित्तिय विवरणों में इसका हिसाब कैसे लगाया जाता है कल्पना कीजिए, रवी, कि आप एक पारिवारिक खेत का प्रबंधन कर रही हैं, जहां आप विभिन्न प्रकार की फसले उगाते हैं यहाँ परिद्रिश्य हमें इंडस्ट्रीज एस 41 को समझने में मदद करेगा इस विचार से चकित होकर रवी अपनी सीट पर बैठ गया इंडस्ट्रीज का मेरे फाम के लिए क्या मतलब है, सर शिक्षक ने शुरू किया, इंडस्ट्रीज क्रिशी गतिविधी के लिए लेखांकन उपचार पर मार्गदर्शन प्रदान करता है क्रिशी गतिविधी में जैविक संपत्तियों का प्रबंधन शामिल है, जिसमें जीवित पौधे और जानवर शामिल है उदाहरण के लिए यदि आपके पास आम का बगीचा है, तो पेड़ जैविक संपत्ति हैं और उतपादित आम क्रिशी उपज माने जाते हैं रवी ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया, तो आम के पेड़ एक संपत्ति हैं क्योंकि वे आई उतपन कर सकते हैं, बिल्कुल रवी, शिक्षक ने पुष्टी की इंड एस 41 के तहट, जैविक संपत्तियों को बेचने की लागत घटा कर उनके उचित मूल्य पर मापा जाना चाहिए इसका मतलब है कि आपको बाजार की कीमतों के आधार पर अपने आम के पेडों के मूल्य का अनुमान लगाना होगा, आम बेचने से जुड़ी किसी भी लागत को घटा कर यहां माप सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तिय विवर्ण आपकी क्रिशी परिसंपत्तियों का सही मूल्य दर्शाते हैं रवी ने और अधिक जानने के लिए उत्सुक होकर अपना हाथ उठाया उन फसलों का क्या जो मैं काटता हूँ, मैं उनका हिसाब कैसे दूँ शिक्षक ने उत्तर दिया, एक बार जब आप फसल काट लेते हैं, तो वे क्रिशी उत्पाद बन जाते हैं फसल के समय, आपको उन्हें बेचने की लागत घटा कर उनके उचित मूल्य पर मापना चाहिए यहां आपकी इन्वेंटरी बन जाती है, जिसे आप अपने वित्तिय विवरणों में पहचान लेंगे उदाहरण के लिए, एक बार जब आप आम चुन लेते हैं, तो आप उनके बेचने तक उनका मूल्य इन्वेंटरी के रूप में दर्ज करेंगे रवी ने एक पल के लिए इस पर विचार किया यदी समय के साथ मेरी जैविक संपत्ती का मूल्य बदल जाए तो क्या होगा? क्या मुझे अपने खातों में उनका मूल्य समायोजित करते रहने की आवशक्ता है? हाँ, रवी, शिक्षक ने उत्सा से कहा आपको प्रत्येक रिपोर्टिंग तिथी पर अपनी जैविक संपत्तियों को फिर से मापने की आवशक्ता होगी यदी उचित मूल्य बदलता है, तो आप लाभ्या हानी में उन परिवर्तनों को पहचानते हैं यहाँ प्रक्रिया सुनिश्चित करती है कि आपके वित्तिय विवर्ण सटीक रहें और आपके खेत के प्रदर्शन को दर्शाते रहें रवी ने इस बारे में सोचा और दूसरा सवाल उठाया अगर मुझे अपनी फसलों को प्रभावित करने वाली बीमारियों जैसी चुनौतियों का सामना करना पड़े तो क्या होगा? इसका मेरे वित्तिय विवर्णों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? शिक्षक ने सोच समझ कर सिरहिलाया अच्छा सवाल है यदि आपकी जैविक संपत्ती बीमारी या प्रतिकूल मौसम की स्थिती के कारण हानी का सामना करती है तो आपको यह आकलन करना चाहिए कि क्या उनकी वहन राशी उनकी वसूली योग्य राशी से अधिक है? यदि ऐसा होता है, तो आपको अपने वित्तिय विवरणों में हानी को पहचानने की आवशक्ता होगी यहाँ अभ्यास सुनिश्चित करता है कि कठिन समय में भी आपकी वित्तिय स्थिती का सटीक प्रतिनिधित्वक किया जाता है रवी मोहित हो गया तो खेत के प्रबंधन में न केवल फसले उगाना शामिल है बलकि उनके वित्तिय मूल्य पर नजर रखना और चुनौतियों के लिए तयार रहना भी शामिल है बिल्कुल रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया इंड एस 41 को समझने और लागू करने से आप अपने खेत के संसाधनों को प्रभावी धंग से प्रबंधित कर सकते हैं यह सुनिश्चित करते हुए कि आप अपनी जैविक संपत्तियों और क्रिशी उपच के मूल्य के बारे में सूचित रहें यह ज्यान आपको अपने खेत के भविश्य के लिए भैतर निरने लेने में सशक्त बनाता है जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई रवी क्रिशी लेखांकन की जटिलताओं के बारे में प्रेरित और जानकार महसूस करते हुए चले गए उन्होंने जैविक परिसंपत्यों को मापने के महत्व और यह सुनिश्चित करने के लिए उचित मूल्य आकलन के महत्व को समझा की उनके वित्तिय विवरण उनके पारिवारिक खेत के प्रदर्शन को सटीक रूप से प्रतिबिम्बित करते हैं इस नई समझ के साथ रवी ने अपनी फसलों और अपने वित्त दोनों को प्रभावी धंग से प्रबंधित करने के लिए उपकरणों से लैस होकर क्रिशी की दुनिया को अपनाने के लिए तैयार महसूस किया क्रिप्या सूचनाएं प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उजवल और धूप वाली दोपहर में, रवी उच्सुक मुसकान के साथ कक्षा में दाखिल हुआ, अपने प्रसित शिक्षक के एक और आकरशक पाठ में डूबने के लिए तैयार था आज का विशय इंड एज एक सौ एक था, जो भारतिय लेखांकन मानको को पहली बार अपनाने पर केंद्रित है रवी यह देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था कि उसके शिक्षक इस जटिल विशय को एक आकरशक कहानी में कैसे पिरोएंगे जैसे ही शिक्षक कक्षा के सामने बैठे, उन्होंने छात्रों का गर्मजोशी से स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज, हम यह समझने के लिए एक यात्रा पर निकलेंगे कि पहली बार भारतिय लेखांकन मानको को अपनाने का क्या मतलब है आईए कल्पना करें, रवी, कि आपने अपने मौजूदा किताबों की दुकान को एक बड़े, अधिक गतिशील व्यवसाय में बदलने का फैसला किया है और अब आप पहली बार भारतिय लेखांको को अपनाने के लिए तयार है यहाँ परिद्रिश्य हमें इंडेज 101 का पता लगाने में मदद करेगा रवी की जिग्यासा बड़ी पहली बार इन मानको को अपनाने का क्या मतलब है सर शिक्षक ने शुरू किया इंडेज 101 वह धांचा है जो आपके बुकस्टोर जैसी संस्थाओं को पिछले लेखांकन मानकों से भारतिय लेखा मानकों में संक्रमन करने के तरीके पर मार्ग दर्शन करता है यहाँ परिवर्तन महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके लिए नए सिध्धानतों की व्यापक समझ की आवशकता है और वे आपके वित्तिय विवरणों को कैसे प्रभावित करते हैं इसे नए नियमों के साथ एक नए साहसिक कार्य की तैयारी के रूप में सोचें रवी ने इस विचार से उत्सुक होकर सिरहिलाया तो इन मानकों को अपनाने के लिए मुझे क्या कदम उठाने होंगे? शिक्षक ने समझाया सबसे पहले आपको अपनी संक्रमन तिथी निर्धारित करने की आवशकता है जो वह तारीख है जब आप इन्ड एस लागू करना शुरू करते हैं इस तिथी पर आप एक प्रारंभिक बैलन्स शीट तैयार करेंगे जो नए मानकों का अनुपालन करती है यह बैलन्स शीट आपकी वित्तिय स्थिती के स्नापशॉट के रूप में कार्य करती है जो इन्ड एस के तहट आपकी संपत्ती, देंदारियों और एक्विटी के मूलियों को दर्शाती है रवी ने और अधिक समझने की उत्सुकता से अपना हाथ उठाया मेरे पिछले वित्तिय विवर्णों के आंकडों के बारे में क्या? क्या मुझे उन्हें समायोजित करने की आवशकता है? उत्कृष्ट प्रश्ण, रवी, शिक्षक ने उत्सापूर्वक कहा हाँ, आपको पुराने लेखांकन मानको और नए इंड एस के बीच किसी भी अंतर को प्रतिविंबित करने के लिए अपने पिछले वित्तिय विवर्णों को समायोजित करने की आवशकता होगी. इस समायोजन प्रक्रिया को सुलह के रूप में जाना जाता है. आप एक समाधान विवर्ण तयार करेंगे जो बताता है कि आपके पिछले आंकडे इंड-AS के तहट नए आंकडों से कैसे भिन्न हैं। रवी ने गहराई से सोचा, क्या होगा यदि ऐसे क्षेत्र हैं जहां नए मानक विभिन्न उपचारों की अनुमती देते हैं। मैं कैसे तै करूं कि मुझे क्या करना है। शिक्षक ने समझ कर सिरहिलाया। इंड-AS 101 के तहट विशिष्ट छूटेण हैं जिने आप संक्रमन करते समय चुन सकते हैं। उदाहरण के लिए आप संपत्ती, सन्यंत्र और उपकरण या वित्तिय साधनों के लिए कुछ छूट लागू करने का चुनाव कर सकते हैं। यह लचीलापन आपको यह सुनिश्चित करते हुए संक्रमन प्रक्रिया को सरल बनाने की अनुमती देता है कि आपके वित्तिय विवरन तुल्निय बने रहें। रवी ने सवालों से भरा दूसरा हाथ उठाया। क्या इस परिवर्तन के दौरान मुझे जो खुला से करने की आवश्शकता है। उस पर कोई विशेश मार्गदर्शन है। हाँ, है, शिक्षक ने उत्तर दिया। इंडेस 101 में आपसे ऐसी जानकारी प्रकट करने की अपेक्षा की जाती है, जो आपके वित्तिय विवरनों के उप्योग करताओं को यह समझने में सक्षम बनाती है, कि परिवर्तन ने आपकी वित्तिय स्थिती और प्रदर्शन को कैसे प्रभावित किया है। इसमें आपके संक्रमन की तारीक, आपके द्वारा लागू की गई छूट और आपकी प्रारंभिक बैलेंस शीट पर प्रभाव के बारे में विवरन शामिल हैं। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ता गया, रवी नए लेखांकन मानकों को अपनाने की जटिलता और महत्व से अधिक आकरशित होता गया। उन्होंने महसूस किया कि यह परिवर्तन केवल संख्या के बारे में नहीं था, बलकि हिद्धारकों के साथ पारदर्शिता और विश्वा सुनिश्चित करने के बारे में भी था। तो पहली बार इंड-AS को अपनाना मेरे व्यवसाय को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण कदम है। उन्होंने पूछा, बिलकुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की। इस परिवर्तन को सफलता पूर्वक नेविगेट करके आप न केवल लेखांकन मानकों का अनुपालन करते हैं, बलकि बाजार में अधिक विश्वस्नियता और सफलता के लिए अपनी किताबों की दुकान को भी स्थापित करते हैं। सटीक और विश्वस्निय वित्तिय जानकारी प्रस्तुत करने की आपकी क्षमता आपके निवेश को, ग्राहकों और अन्य हिद्धारकों में विश्वास पैदा करेगी। जैसे जैसे कक्षा समाप्त होने लगी, रवी इंड एस 101 को अपनाने की यात्रा के बारे में प्रबुद्ध महसूस करते हुए चले गए। उन्होंने परिवर्तन में शामिल कदमों, पिछले वित्तिय आंकडों को समेटने के महत्व और स्पष्ट प्रक्तिकरण की आवशक्ता को समझा। कृप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। के लिए तयार थे, जो शेराधारित भुक्तान से संबंधित है। रवी उत्सुकता से अपनी सीट पर बैठ गया। आपने एक नई तकनी की कंपनी शुरू की है और आप प्रतिभाशाली कर्मचारियों को उनके मुआवजे के हिस्से के रूप में अपने व्यवसाई में शेर देकर आकरशित करना चाहते हैं। यहाँ परिद्रिश्य हमें Industries AS102 को समझने में मदद करेगा। रवी उत्सुकतावश आगे की ओर जुग गया। तो भुकतान के रूप में शेरों की पेशकश का क्या मतलब है। सर, शिक्षक ने शुरू किया शेराधारित भुकतान तब होता है जब कोई कमपनी अपने करमचारियों को उनके पारिश्रमिक के हिस्से के रूप में शेर या शेर विकल्प प्रदान करती है। यहाँ प्रथा कर्मचारियों के हितों को कम्पनी के प्रदर्शन के साथ जोड़ती है और उन्हें इसकी सफलता में योगदान देने के लिए प्रेरित करती है Industries AS 102 के तहट आपको अपने वित्तिय विवर्णों में शेराधारित भुकतान से जुड़े व्याय को पहचानने की आवशक्ता होगी रवी की आखे चौड़ी हो गई मैं अपने कर्मचारियों को दिये गए शेरों के खर्च की गणना कैसे करूँ? शिक्षक ने समझाया खर्च को अनुदान तिथी पर दिये गए शेरों या शेर विकल्पों के उचित मूल्य पर मापा जाता है उदारण के लिए यदि आप अपने कर्मचारियों को किसी विशिष्ट मूल्य पर शेर खरीदने के विकल्प देने का निरनय लेते हैं तो आपको उन विकल्पों के उचित मूल्य का आकलन उस समय करना होगा जब उन्हें विकल्प दिया गया हो यह मूल्य तब नहित अवधी में खर्च किया जाता है जो वह अवधी है जिसके दौरान कर्मचारियों को उन विकल्पों को अरजित करने के लिए काम करना चाहिए रवी ने इस पश्टता के लिए उत्सुकता से अपना हाथ उठाया क्या होगा यदी मेरे द्वारा विकल्प देने के बाद शेर की कीमत काफी बढ़ जाती है क्या इससे खर्च बदल जाता है बहुत अच्छा सवाल है रवी शिक्षक ने उत्तर दिया अनुदान तिथी पर आपके द्वारा गणना किया गया उचित मूल्य वही रहता है चाहे शेर की कीमत में भविश्य में कोई भी बदलाव हो हाला कि यदी विकल्पों का प्रयोग किया जाता है तो कंपनी अतिरिक्त इक्विटी को पहचानती है और इसे अपने वित्तिय विवरणों में दर्शाती है बाजार की कीमतों में उतार चधाव के कारण विकल्पों से संबंधित प्रारंभिक व्याय नहीं बदलेगा रवी ने इस अवधारणा पर गहराई से विचार किया क्या शेराधारित भुक्तानों के संबंध में मुझे खुलासे के लिए कोई विशिष्ट आवशक्ताएं हैं? हाँ, सच मुच, शिक्षक ने उत्तर दिया इंड-AS102 के तहट कमपनियों को शेराधारित भुक्तान व्यवस्था के बारे में विस्तरित खुलासे करने की आवशक्ता होती है आपको दिये गए विकल्पों की संख्या, प्रयोग मूल्य और विकल्पों का उचित मूल्य जैसी जानकारी का खुलासा करना होगा ये कुलासे हिद्धारकों को कमपनी की वित्तिय स्थिती और प्रदर्शन पर शेराधारित भुक्तान के प्रभाव को समझने में मदद करते हैं यदी मैं शेराधारित भुक्तान योजना को रद करने या संशोधित करने का निरनय लेता हूँ, तो क्या होगा? शिक्षक ने सिर हिलाया यदि आप शेराधारित भुक्तान व्यवस्था को रद्या संशोधित करते हैं तो आपको मूल नहित कार्यक्रम की परवाह किये बिना शेश व्याई को तुरंत पहचानने की आवशक्ता होगी आपके वित्तिय विवर्णों पर प्रभाव निर्धारित करने के लिए नई व्यवस्था के उचित मूल्य का भी आकलन करने की आवशक्ता होगी जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा रवी शेराधारित भुक्तान की अवधारना से अधिक आकर्शित होता गया उन्होंने महसूस किया कि इस द्रिष्टिकोन से न केवल करमचारियों को प्रोचसाहन मिला बलकि खर्चों और प्रक्तिकरणों के लेखांकन में भी सावधानी पूर्वक विचार करने की आवशक्ता थी तो शेराधारित भुक्तान का उप्योग करना मेरी कमपनी के लिए फाइदे मंध हो सकता है लेकिन इसमें लेखांकन में जिम्मेदारियां भी शामिल हैं उन्होंने पूछा बिल्कुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की शेराधारित भुक्तान कमपनी की सफलता के साथ करमचारियों के हितों को जोडते हुए प्रतिभा को आकरशित करने और बनाए रखने में मदद कर सकता है हाला कि आपकी वित्तिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और सटीकता सुनिश्चित करने के लिए लेखांकन मानकों का पालन करना महत्वपूर्ण है जैसे जैसे कक्षा समाप्थ होने लगी रवी को इंड एस एक सो दो की पेचीदगियों के बारे में ज्यान हो गया वह समझ गए कि शेराधारित भुक्तानों को कैसे मापना है उचित मूल्य मूल्यांकन का महत्व और उचित प्रक्तिकरण की आवशकता है इस नए ज्यान के साथ रवी ने खुद को सशक्त महसूस किया और शेराधारित भुक्तान की दुन्या में नेविगेट करने के लिए तैयार हो गए उन्हें विश्वास था कि वह लेखांकन मानकों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए प्रतिभाशाली व्यक्तियों को अपनी तक्नी की कम्पनी में आकर्शित कर सकते हैं क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक तेज दौपहर में, जब सुनेरी धूप कक्षा में गर्म चमक बिखेर रही थी, रवी ने यह जानने के लिए उतसाहित होकर प्रवेश किया कि उसके शिक्षक ने आज क्या मनमोहक पाठ तयार किया है जटिल विश्यों को आकर्शक बनाने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद, शिक्षक को इंड एज एक सौतीन की अवधारणा का पता लगाने के लिए तयार किया गया था, जो व्यावसायक सन्योजनों पर केंद्रित है रवी शायद ही यह देखने के लिए इंतजार कर सके कि यह कैसे सामने आएगा जैसे ही शिक्षक ने कमरे में प्रवेश किया, उन्होंने अपनी सामान्य गर्मजोशी के साथ छातरों का स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज हम व्यापारिक सन्योजनों की दुन्या में उतरने जा रहे हैं आईए कलपना करें, रवी, कि आपने सफलता पूर्वक एक छोटी लेकिन लोकप्रिय बेकरी बनाई है और अब आप अपने व्यापारिक का विस्तार करने के लिए एक और बेकरी खरीदना चाहते हैं यहाँ परिद्रिश्य हमें इंडस्ट्रीज एस एक सौ तीन को समझने में मदद करेगा इस विचार से चकित होकर रवी अपनी सीट पर बैठ गया दूसरा व्यावसाय हासिल करने का क्या मतलब है सर शिक्षक ने शुरू किया एक व्यावसायक सन्योजन तब होता है जब एक कमपनी दूसरी कमपनी पर नियंतरन प्राप्त कर लेती है यह इसकी परिसमपत्तियों शेरों के अधिग्रहन या यहां तक की विलय के माध्यम से भी हो सकता है इंडस्ट्रीज एस एक सौतीन के तहट यह निर्धारत करना आवशक है कि क्या लेंदेन एक व्यावसायक सन्योजन है और यदी यह है तो आपको इसका उचित हिसाब लगाना होगा रवी ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए सिर हिलाया तो दूसरी बेकरी खरीदते समय मुझे क्या कदम उठाने होंगे? सबसे पहले शिक्षक ने समझाया आपको अधिगरहन करता की पहचान करने की आवशकता है आपके मामले में आपकी बेकरी के मालिक के रूप में आप अधिगरहन करता होंगे इसके बाद आपको अधिगरहन की तारीक निरधारित करनी होगी जो वह तारीख है जब आप अन्य बेकरी पर नियंत्रन प्राप्त करते हैं अधिक जानकारी के लिए उच्सुक होकर रवी ने अपना हाथ उठाया किसी अन्य व्यवसाई पर नियंत्रन रखने का क्या मतलब है? शिक्षक ने उत्तर दिया नियंत्रन अधिगरहीत व्यवसाई की गतिविधियों से लाप प्राप्त करने के लिए उसकी वित्तिय और परिचालन नीतियों को नियंत्रित करने की शक्ती है इसका मतलब है कि व्यवसाई कैसे संचालित होता है? इसके बारे में निरने लेने की क्षमता होना उदाहरण के लिए यदि आप अन्य बेकरी में 50 प्रतिशत से अधिक शेर खरीदते हैं तो आप नियंत्रन हासिल कर लेते हैं और इसकी दिशा को प्रभावित कर सकते हैं रवी ने इस पर विचार किया और पूछा मैं जिस बेकरी का अधिग्रहन कर रहा हूँ उसकी संपत्ती और देंदारियों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दू? उतक्रिष्ट प्रश्न, रवी, शिक्षक ने जारी रखा जब आप कोई अन्य व्यवसाय खरीदते हैं तो आपको अर्जित की गई पहचान योग्य संपत्तियों और अधिग्रहन तिथी पर उनके उचित मूल्यों पर ली गई देंदारियों को पहचानना चाहिए इस प्रक्रिया को लेखांकन की क्रय विधी के रूप में जाना जाता है उदाहरण के लिए यदी अन्य बेकरी में उपकरण, इन्वेंट्री और एक पट्टा समझोता है तो आपको अधिग्रहन के समय इन परिसंपत्तियों और देंदारियों का उचित मूल्य निर्धारित करने की आवशक्ता होगी रवी की जिग्यासा बढ़ी क्या होगा यदी समपत्ति का उचित मूल्य मेरे द्वारा बेकरी के लिए भुक्तान किये गए खरीद मूल्य से अधिक हो शिक्षक ने समझाया यदी अरजित शुद्ध समपत्ति का उचित मूल्य खरीद मूल्य से अधिक है तो आपके पास नकारात्मक सद्भावना नामक स्थिती हो सकती है ऐसे मामलों में आपको सटीकता सुनिश्चित करने के लिए परिसंपत्यों और देंदारियों के उचित मूल्यों का पुनर मूल्यांकन करने की आवशक्ता होगी हाला कि आम तौर पर जब आप किसी व्यवसाय का अधिग्रहन करते हैं तो खरीद मूल्य किसी भी सद्भावना सहित पूरे व्यवसाय के मूल्य पर आधारित होता है यह शुद्ध पहचान योग्य संपत्यों के उचित मूल्य से अधिक खरीद मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है रवी ने एक क्षण सोचा तो सद्भावना उस प्रीमियम की तरह है जो मैं अधिग्रहीत बेकरी की प्रतिष्ठा और ग्राहक वफादारी के लिए चुकाता हूँ बिल्कुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की सद्भावना व्यवसाय को प्राप्त करने के अमूर्थ लाभों को दर्शाती है जैसे की इसका ब्रांड मूल्य, ग्राहक संबंध और आपके द्वारा प्राप्त की जाने वाली तालमेल Industries AS 103 के तहट आपको सालाना हानी के लिए सद्भावना का परीक्षन करने की भी आवश्शक्ता होगी जिसका अर्थ है कि यह आकलन करना कि क्या इसकी वहन राशी इसकी वसूली योग्य राशी से अधिक है जैसे जैसे पाठ समाप्त होने लगा, रवी को व्यावसायक सन्योजनों की अवधारणा के बारे में ज्यान प्राप्त हुआ उन्होंने अधिग्रहन करता की पहचान करने, संपत्तियों और देंदारियों को पहचानने और सद्भावना के लिए लेखांकन के महत्व को समझा तो दूसरा व्यावसाय हासिल करना सिर्फ संख्याओं के बारे में नहीं है, बलकि उनके पीछे के मूल्य को समझने के बारे में भी है, उन्होंने पूछा बिल्कुल, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया एक सफल व्यावसायक सन्योजन के लिए वित्तिय और रणनीतिक दोनों पहलूओं पर सावधानी पूर्वक विचार करने की आवशक्ता होती है Industries AS 103 का पालन करके, आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तिय विवर्ण हिद्धारकों को सपश्टता प्रदान करते हुए अधिग्रहन के प्रभाव को सटीक रूप से प्रतिबिम्बित करते हैं जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने INDAS 103 की व्यापक समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया उन्होंने महसूस किया कि एक व्यावसायक सन्योजन को नेविगेट करने में वित्तियक कौशल और रणनीतिक दूरदर्शिता दोनों शामिल हैं इस नए ज्यान के साथ, रवी ने अधिग्रहन के माध्यम से अपनी बेकरी के विस्तार की संभावनाओं का पता लगाने के लिए तैयार महसूस किया और व्यावसायक सन्योजनों की जटिलताओं को प्रभावी धंग से प्रबंधित करने की अपनी क्षमता पर विश्वास किया क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक तेज दोपहरी में जैसे ही कक्षा के बाहर पत्तियां धीरे-धीरे नाच रही थी, रवी ने दिन के पाठ के बारे में जिग्यासा की एक चिंगारी के साथ प्रवेश किया उनके शिक्षक, जो अपनी आकरशक कहानी कहने के लिए जाने जाते थे, इन एज एक सौचार की जटिल दुनिया में जाने के लिए तैयार थे, जो बीमा अनुबंधों पर केंद्रित है रवी यह देखने के लिए उत्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटिल विशय पर कैसे प्रकाश डालेंगे जैसे ही शिक्षक ने छात्रों का अभिवादन किया, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, सभी को शुब दोपहर आज, हम बीमा अनुबंधों के आकरशक शेत्र का पता लगाने जा रही है आईए कलपना करें, रवी, कि आपने हाल ही में एक नई बीमा एजनसी खोली है और आप यह समझने के लिए उत्सुक हैं कि आपके द्वारा बेचे जाने वाले बीमा अनुबंधों का हिसाब कैसे दिया जाए यहाँ परिद्रिश्य हमें इन्ड एज एक सौचार के सिध्धान्तों को समझने में मदद करेगा रवी उत्सुकता से जुक गया तो बीमा अनुबंध क्या है? श्रीमान शिक्षक ने शुरू किया बीमा अनुबंध बीमा करता और पॉलिसी धारक के बीच एक समझोता है जहां बीमा करता प्रीमियम के बदले पॉलिसी धारक को कुछ जोखिमों के लिए मुआवजा देने का वादा करता है Industries AS 104 के तहट, यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि वित्तिय विवरणों में इन अनुबंधों का हिसाब कैसे दिया जाता है रवी ने और गहराई में जाने की इच्छा से सिरहिलाया इन अनुबंधों के बारे में मुझे किन प्रमुख घटकों को समझने की आवशकता है बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया विचार करने के लिए कई प्रमुख पहलू है सबसे पहले, आपको यहाँ निर्धारित करना होगा कि अनुबंध बीमा अनुबंध की परिभाशा को पूरा करता है या नहीं इसमें यह आकलन करना शामिल है कि क्या अनुबंद पॉलिसी धारक से बीमा करता को महत्वपूर्ण बीमा जोखिम स्थानांतरित करता है यदि ऐसा होता है तो यह इंडस्ट्रीज एस एक सौचार के तहट एक बीमा अनुबंद के रूप में योग्य है रवी ने और अधिक जानने की उच्सुकता से अपना हाथ उठाया मैं पॉलिसी धारकों से प्राप्त प्रीमियम को कैसे मापू? पॉलिसी धारकों से आपको प्राप्त होने वाले प्रीमियम को शुरू में देंदारियों के रूप में मान्यता दी जाती है क्योंकि वे कवरेज प्रदान करने के आपके दायत्वक का प्रतिनिधित्व करते हैं समय के साथ आप इन प्रीमियमों को राजस्व के रूप में पहचान लेंगे लेकिन इस प्रक्रिया में उन अनुबंधों से जुड़े अपेक्षित भविश्य के दावों और खर्चों का अनुमान लगाना शामिल है शिक्षक ने समझाया रवी की जिग्यासा बढ़ी दावों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दू? शिक्षक ने आगे कहा दावे बीमा अनुबंधों का एक महत्वपूर्ण पहलू है आपको पॉलिसी धारकों को भुक्तान किये जाने वाले अपेक्षित दावों का अनुमान लगाना चाहिए यह अनुमान प्रक्रिया महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपके वित्तिय विवर्णों को प्रभावित करती है आप किये गए लेकिन अभी तक भुक्तान नहीं किये गए दावों के लिए एक दायित्व को पहचानेंगे जिसे दावा दायित्व के रूप में जाना जाता है वर्तमान परिस्थितियों को प्रतिबिम्बित करने के लिए इन अनुमानों की नियमित रूप से समीक्षा और समायोजन करना आवशक है रवी ने पूछने से पहले एक पल के लिए सोचा क्या होगा यदि एकत्र किया गया प्रीमियम भुक्तान किये गए दावों से अधिक हो मैं इसका हिसाब कैसे दूँ उतक्रिष्ट प्रश्न रवी शिक्षक ने उत्तर दिया ऐसे मामलों में एकत्र किये गए प्रीमियम और भुक्तान किये गए दावों के बीच का अंतर आपके लाभ में योगदान देता है हाला कि आपको भविश्य के दावों और खर्चों की संभावना पर भी विचार करना चाहिए यही कारण है कि आप इन अनिश्चित्ताओं को कवर करने के लिए रिजर्व बनाए रखेंगे ये भंडार बीमा करता की उसके भविश्य के दायत्मों को पूरा करने की क्षमता सुनिश्चित करने के लिए आवशक है रवी ने ध्यान से सुना, पूरी तस्वीर समझना चाहा क्या इन बीमा अनुबंधों के संबंध में मुझे कुछ विशेश खुलासे करने की आवशक्ता है? हाँ, सच मुझ है, शिक्षक ने पुष्टी की इन एस एक सौचार के अनुसार आपको अपने बीमा अनुबंधों के बारे में व्यापक जानकारी का खुलासा करना होगा जिसमें जोखिम की प्रकृती और सीमा, दावों का आकलन करने के लिए उप्योग की जाने वाली पद्धतियां और राजस्व पहचानने का आधार शामिल है ये खुलासे हिद्धारकों को आपकी बीमा एजनसी की वित्तिय स्थिती और प्रदर्शन को समझने में मदद करते हैं जैसे जैसे कक्षा आगे बढ़ी, रवी बीमा अनुबंधों की पेचीद्गियों से अधिक आकर्शित होता गया उन्होंने महसूस किया कि बीमा की दुनिया सिर्फ पॉलिसी बेचने के बारे में नहीं है बलकि जोखिमों के प्रबंधन और पारदर्शिता सुनिश्चित करने के बारे में भी है तो मेरी एजनसी को सफलता पूर्वक चलाने के लिए बीमा अनुबंधों को समझना महत्वपूर्ण है उन्होंने पूछा बिल्कुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की इंडेस 104 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तिय विवर्ण आपकी बीमा एजनसी के प्रदर्शन को सटीक रूप से दर्शाते हैं इससे पॉलिसी धारकों और निवेशकों में समान रूप से विश्वास बढ़ेगा जो आपकी एजनसी की सफलता के लिए महत्वपूर्ण है जैसे जैसे पाट समाप्त हुआ रवी ने इंड एस एक सो चार की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया उन्होंने बीमा अनुबंधों का हिसाब किताब करने प्रीमियम और दावों का अनुमान लगाने और प्रक्तिकरण आवशक्ताओं के अनुपालन को सुनिश्चित करने के बारे में समझ लिया इस नए ज्यान के साथ रवी बीमा की रोमान्चक दुनिया में आगे बढ़ने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे उन्हें अपनी नई एजनसी की जटिलताओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की क्षमता पर भरोसा था क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक धूप भरी दोफेर में, जब बाहर पक्षी खुशी से चहचा रहे थे, रवी अपनी कक्षा में दाखिल हुआ यह जानने के लिए उच्सुक था कि उसके शिक्षक ने आज के पाठ के लिए क्या तैयार किया है अपनी मनोरम कहानी कहने के लिए प्रसिद्ध, शिक्षक इंड एस एक सौ पाँच की अवधारना को समझाने के लिए तैयार थे जो बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान संपत्तियों और बंद किये गए संचालन से संबंधित है रवी यह देखने के लिए उच्सुख होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि यह जटिल विशय एक कहानी के माध्यम से कैसे सामने आएगा जैसे ही शिक्षक ने शुरुआत की, उन्होंने छात्रों का गर्मजोशी से स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज, हम वित्तिय रिपोर्टिंग इन एस एक सौपाँच के एक महत्वपूर्ण पहलू का पता लगाएंगे आईए कल्पना करें, रवी, कि आप एक सफल विनिर्मान व्यवसाई के मालिक है हाला कि आपने अपने एक डिवीजन को बेचने का फैसला किया है, जो विशेश उपकरण का उत्पादन करता है यह स्थिती हमें बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान परिसंपत्यों और बंद किये गई परिचालन के पीछे के सिध्धानतों को समझने में मदद करेगी रवी परिद्रिश्य से उत्सुक होकर जुग गया गैरचालू संपत्यों को बिक्री के लिए रखने का क्या मतलब है, श्रीमान शिक्षत ने समझाया, गैरवर्तमान संपत्यां आम तौर पर दीरगकालिक संपत्य होती हैं, जिन्हें कोई व्यवसाए एक वर्ष से अधिक समय तक रखने का इरादा रखता है, जैसे भवन और मशीनरी हाला कि जब कोई कंपनी इन परिसंपत्यों को बेचने का निर्णय लेती है, तो उन्हें इंडस्ट्रीज एस एक सौ पांच के तहट बिक्री के लिए रखी गई के रूप में वर्गी क्रित किया जाता है किसी परिसंपत्य को इस तरह वर्गी क्रित करने के लिए यह अपनी वर्थमान स्थिती में ततकाल बिक्री के लिए उपलब्ध होना चाहिए और अत्यधिक संभावित होना चाहिए कि बिक्री एक वर्ष के भीतर होगी रवी ने सिर हिलाया, समझने लगा तो अगर मैं डिविजन बेचना चाहता हूँ, तो मुझे क्या कदम उठाने होंगे? शिक्षक ने कहा, सबसे पहले आपको उस प्रभाग से जुड़ी संपत्यों की वहन राशी का आकलन करने की आवशकता है यदि वहन राशी बेचने की लागत घटा कर उचित मूल्य से अधिक हो जाती है, तो आपको हानी हानी को पहचानना पड़ सकता है इसका मतलब है कि आपको अपनी बैलेंस शीट पर परिसंपत्यों के मूल्य को नीचे की और समायोजित करना होगा रवी ने और अधिक जानने के लिए उच्सुक होकर अपना हाथ उठाया बिक्री प्रक्रिया के दौरान इस प्रभाग से संबंधित लाब और हानी का क्या होता है शिक्षक ने उत्तर दिया बंध किये गए ओपरेशन से लाब या हानी को आपके आय विवरण में अलग से प्रस्तुत किया जाना चाहिए यह पारदर्शिता आवशक है क्योंकि यह हिद्धारकों को बंध किये गए विभाजन के प्रभाव के बिना आपके शेश कारियों के चल रहे प्रदर्शन को देखने की अनुमती देती है उदाहरण के लिए यदि आपका विशेश उपकरण प्रभाग घाटा उत्पन कर रहा था तो आपको अपने मुख्य व्यवसाई की वित्तिय स्थिती दिखाने के लिए उन घाटे का अलग से खुलासा करना होगा रवी ने पूछने से पहले एक पल के लिए सोचा क्या होगा यदि बिक्री में उम्मीद से अधिक समय लग गया क्या इससे मेरे परिसमपत्यों की रिपोर्ट करने का तरीका बदल जाता है अच्छा प्रश्न शिक्षक ने उत्तर दिया यदि बिक्री के लिए धारित के मांदंड अब पूरे नहीं होते हैं तो आपको उन परिसमपत्यों को गैरवर्तमान परिसमपत्यों में वापस वर्गी करित करने और उन्हें उनकी वहन राशी या उचित मूल्य के निचले स्तर पर मापने की आवशक्ता होगी यहाँ पुनरवर्गी करण आपके संचालन की चल रही प्रकृती को दर्शाता है और सटीक रिपोर्टिंग सुनिश्चित करता है रवी ने पूरी प्रक्रिया को समझना चाहा और ध्यान से सुना जब मैं किसी डिविजन को बेचने का निरने लेता हूँ तो क्या मुझे कोई विशेश खुलासा करना चाहिए? हाँ, सच मुझ, शिक्षक ने पुष्टी की इंडेस 105 में बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान परिसंपत्यों और बंद किये गए परिचालनों के बारे में विस्तरित खुलासे की आवशक्ता है आपको बंद किये गए परिचालन की प्रकृती, बिक्री के कारणों और अपेक्षित वित्तिय प्रभाव के बारे में जानकारी प्रदान करनी होगी या आपके वित्तिय विवर्ण के उप्योग करताओं को आपके निर्णयों के नहितार्थ को समझने में मदद करता है उन्होंने महसूस किया कि वित्तिय रिपोर्टिंग के ये पहलू उनके व्यवसाई के वित्तिय स्वास्थे में पारदर्शिता और सटीक्ता बनाये रखने के लिए महत्वपूर्ण थे। तो यह समझना कि इन परिसमपत्तियों की रिपोर्ट कैसे की जाए? मेरे विनिर्माण व्यवसाई के लिए महत्वपूर्ण है। उन्होंने पूछा। बिलकुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की। रवी ने Industries AS-105 के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। उन्होंने समझ लिया कि बिक्री के लिए रखी गई गैरवर्तमान संपत्तियों को कैसे वरगी कृत किया जाए? हानी हानी की पहचान की जाए और बंद किये गए कारियों की अलग से रिपोर्ट कैसे की जाए? इस नए ज्ञान के साथ रवी को अपने विनिर्मान व्यवसाई में एक डिवीजन को बेचने की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस हुआ और रिपोर्टिंग आवशक्ताओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की उनकी क्षमता पर विश्वास था कृप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक जीवन्त दोपहर में, जब सूरज कक्षा की खिडकियों से गर्म चमक बिखेर रहा था, रवी एक और ज्ञानवर्धक पाठ के लिए उतसाहित होकर अंदर आया उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की क्षमता के लिए प्रसिध थे, एक आकरशक विशय का पता लगाने के लिए तयार थे, इंड एज एक सौच है, जो खनित संसाधनों की खोज और मूल्यांकन पर केंद्रित है रवी यह देखने के लिए उतसुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि उसके शिक्षक इस जटिल अवधारना को एक आकरशक कथा में कैसे बुनेंगे जैसे ही शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कक्षा का स्वागत किया, उन्होंने कहना शुरू किया, सभी को शुब दोपहर आज, हम खनित संसाधनों की दुनिया में एक साहसिक यात्रा पर निकलेंगे कल्पना कीजिए, रवी, कि आप बहमूल्य खनिजों की खोज करने वाली एक खनन कमपनी के प्रबंधक है आपकी यात्रा हमें इन्ड एज 106 के सिध्धान्तों को समझने में मदद करेगी रवी की आखे, जिग्यासा से चमक उठीन खनिज संसाधनों की खोज का क्या मतलब है, श्रीमान? शिक्षक ने उत्तर दिया, अन्वेशन में प्रित्वी की सतह के नीचे मूल्यवान खनिजों की खोज शामिल है इस प्रक्रिया में खनिज भंडार की व्यवहार्यता निर्धारित करने के लिए अनुसंधान, सर्वेक्षन और ड्रिलिंग में महत्वपूर्ण निवेश की आवशक्ता होती है Industries AS 106 के तहट, इस अन्वेशन चरण के दौरान होने वाली लागत इस बात के लिए महत्वपूर्ण है कि आप अपनी संपत्ती का हिसाब कैसे लगाते हैं रवी और अधिक जानने के लिए उच्सुक होकर आगे की ओर जुग गया तो मैं इन अन्वेशन लागतों का हिसाब कैसे दूँ? बहुत बढ़िया सवाल, शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया Ind AS 106 के अनुसार, यदि कुछ शर्ते पूरी होती हैं, तो आप इन अन्वेशन लागतों को पूंजिक्रित करना चुन सकते हैं विशेश रूप से, यदि आप प्रदर्शित कर सकते हैं, कि यह संभावना है कि आप आर्थिक रूप से व्यवहार्य खनिच संसाधनों की खोज करेंगे तो आप उन अन्वेशन लागतों को अपनी बैलेंस शीट पर एक संपत्ती के रूप में मान सकते हैं इसे लागतों का पूंजी करण करना कहां जाता है? रवी उत्सुक था लेकिन उसका एक और सवाल था यदि अन्वेशन से कोई खनिच संसाधन नहीं मिलता तो क्या होता है? शिक्षक ने समझाया वह परिद्रिश्य जहां अन्वेशन के परिणामस्वरूप व्यवहार्य संसाधन नहीं मिलते वह महत्वपूर्ण है ऐसे मामलों में आपको अपने लाब और हानी विवरण में पूंजी करित लागतों को व्याय के रूप में लिखना होगा यह इस वास्तविक्ता को दर्शाता है कि निवेश से लाबकारी संसाधन नहीं मिले अपनी अन्वेशन परियोजनाओं की व्यवहार्यता का नियमित रूप से आकलन करना महत्वपूर्ण है रवी ने इस प्रक्रिया के बारे में गहराई से सोचा यदी मुझे कुछ आशाजनक संसाधन मिले तो क्या होगा मैं लेखांकन के साथ कैसे आगे बढ़ू शिक्षक ने स्पष्ट किया एक बार जब आप आर्थिक रूप से व्यवहार्य खनिच संसाधन की पहचान कर लेते हैं तो आप अन्वेशन से मूल्यांकन की ओर बढ़ जाते हैं इसमें अधिक विस्तरित मूल्यांकन और विकास लागत शामिल है जिसे पूंजिकृत भी किया जा सकता है आपको यह निर्धारित करने की आवश्शकता होगी कि क्या संसाधन को लाभप्रद रूप से निकाला जा सकता है और इस मूल्यांकन से एक मूर्ध संपत्ती की पहचान हो सकती है रवी के मन में जिग्यासा जगी क्या इन अन्वेशन और मूल्यांकन लागतों के संबंध में मुझे कोई महत्वपूर्ण खुलासे करने चाहिए हाँ, बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टी की इन एस 106 आदेश देता है कि आप अपनी अन्वेशन और मूल्यांकन गतिविधियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी का खुलासा करें इसमें संसाधनों की प्रकृती, उनके मूल्यांकन के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों और इन परिसमपत्यों के मूल्यांकन को प्रभावित करने वाली किसी भी अनिशचित्ता के बारे में विवरण शामिल है आपके खनन कारियों में शामिल जोखिमों और अफसरों को समझने के लिए हिद्धारकों के लिए पारदर्शिता महत्वपूर्ण है जैसे जैसे पार्ट आगे बढ़ता गया, रवी इंड एस 106 की पेचीदगियों से मोहित होते गए उन्होंने महसूस किया कि एक खनन कंपनी की सफलता के लिए अन्वेशन और मूल्यांकन गतिविधियों के लिए लेखांकन का प्रबंधन करना आवश्चक था तो यह समझना कि इन लागतों का पून्जी करण और मूल्यांकन कैसे किया जाए मेरे खनन व्यवसाई के लिए महत्वपूर्ण है उन्होंने बढ़ते आत्मविश्वास के साथ पूछा बिल्कुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की इन एस 106 का पालन करके आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके वित्तिय विवर्ण आपके खनिच संसाधनों की क्षमता को सटीक रूप से प्रतिबिम्बित करते हैं जिससे निवेश को और हिद्धारकों को आपकी कमपनी के भविश्य के बारे में सूचित निरनय लेने में मदद मिलती है जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई रवी ने इंड एस 106 की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया उन्होंने समझ लिया कि अनवेशन लागत का हिसाब कैसे लगाया जाए मूल्यांकन का प्रबंधन कैसे किया जाए और खनिज संसाधनों के बारे में आवश्यक खुलासे कैसे किये जाए इस नए ज्यान के साथ रवी ने खनन उद्योग की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस किया और खनिज अनवेशन में अपने भविश्यके प्रयासों के वित्तिय पहलूओं को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की अपनी क्षमता पर विश्वास किया क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उजवल और हलचल भरी दोपहर में रवी दिन के पाठ के लिए उच्सुक होकर अपनी कक्षा में दाखिल हुआ उनके शिक्षक, जो जटिल विश्यों को मनोरम कहानियों में बदलने के लिए जाने जाते हैं, एक नई अवधारणा पेश करने के लिए तयार थे, इंड एज एक सौसाथ, जो वित्तिय साधनों से संबंधित खुलासों पर केंद्रित है रवी यह जानने के लिए उत्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि यह आवश्यक विशय कहानी कहने के माध्यम से कैसे सामने आएगा जैसे ही शिक्षक ने शुरुवात की, उन्होंने अपनी विशिष्ट गर्मजोशी से छात्रों का स्वागत किया सभी को शुप दोपहर आज, हम वित्तिय साधनों की आकरशक दुनिया और प्रक्तिकरण के महत्व पर चर्चा करेंगे आईए कलपना करें, कि रवी यहां एक बढ़ती हुई कमपनी का मुख्य वित्तिय अधिकारी है जो स्टॉक, बॉन्ड और डेरिवेटिव जैसे विभिन वित्तिय अउपकरणों में कारोबार करती है यहां परिद्रिश्य हमें इंडस्ट्रीज एस एक सौ साथ को समझने में मदद करेगा रवी इस कहानी से रोमान्चित होकर उच्साहित हो गया वित्तिय साधन वास्तव में क्या है, श्रीमान्द? शिक्षक ने समझाया, वित्तिय अउपकरण ऐसे अनुबंध हैं जो एक इकाई के लिए वित्तिय संपत्ति बनाते हैं और दूसरे के लिए वित्तिय देंदारियां या एक्विटी उपकरण बनाते हैं इन में परिसंपत्तियों की एक विस्तरित श्रिंखला शामिल है, जैसे नकदी, स्टॉक और बांड, साथ ही रिन और डेरिवेटिव जैसे दायत्व प्रभावी वित्तिय प्रबंधन के लिए इन उपकरणों को समझना महत्वपूर्ण है रवी ने जानकारी को आत्मसात करने की कोशिश करते हुए सिरहिलाया तो मैं इन उपकरणों से संबंधित प्रक्टी करणों का प्रबंधन कैसे करूँ उतक्रिष्ट प्रश्न, रवी, शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया इन एस एक सौसात के लिए आवशक है कि संस्थाएं पारदर्शिता सुनिश्चित करने और वित्तिय विवरणों के उप्योग करताओं को उनसे जुड़े जोखिमों को समझने में मदद करने के लिए अपने वित्तिय साधनों के बारे में विस्तरित खुलासे प्रदान करें एक मुख्य वित्तिय अधिकारी के रूप में आपको इन उपकरणों की प्रकृती, सीमा और जोखिमों के बारे में जानकारी प्रदान करनी होगी रवी और अधिक जानने के लिए उत्सुख होकर आगे की ओर जुग गया मुझे कौन से विशिष्ट खुलासे शामिल करने चाहिए? शिक्षक ने आगे कहा आपको अपने वित्तिय साधनों के उचित मूल्य का खुलासा करना चाहिए जो एक विशिष्ट समय पर उनके बाजार मूल्य का एक स्नैपशॉट प्रदान करता है इसके अतिरिक्त आपको यह वर्णन करने की आवशकता है कि आप उचित मूल्य को कैसे मापते हैं जिसमें उप्योग की जाने वाली पद्धतियां और बनाई गई कोई भी धारना शामिल है इससे हिद्धारकों को यह समझने में मदद मिलती है कि रिपोर्ट किये गए मूल्य कैसे प्राप्त किये गए रवी की जिग्यासा और गहरी हो गई जोखिमों के बारे में क्या? मैं उनकी रिपोर्ट कैसे करूँ? बहुत अच्छा अवलोकन शिक्षक ने उत्तर दिया आपको वित्तिय साधनों से जुड़े जोखिमों का खुलासा करना होगा जिसमें क्रेडिट जोखिम, तलता जोखिम और बाजार जोखिम शामिल है प्रत्यक प्रकार के जोखिम के लिए आपको यह बताना चाहिए कि इन जोखिमों का प्रबंधन कैसे किया जाता है और आपके वित्तिय विवरणों पर इसका संभावित प्रभाव क्या होगा यह पारदर्शिता निवेश को और लेंदारों को आपकी कमपनी के वित्तिय स्वास्थिका प्रभावी ढंग से आकलन करने की अनुमती देती है जैसे ही शिक्षक ने बात की रवी को बड़ी तस्वीर नजर आने लगी क्या कोई विशेश घटनाएं या परिवर्तन है जिन पर मुझे रिपोर्ट करने की आवशक्ता है वास्तव में शिक्षक ने पुष्टी की इंड-AS107 में एक रिपोर्टिंग अवधी से दूसरी रिपोर्टिंग अवधी तक वित्तिय साधनों के मूल्यांकन में किसी भी महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में खुलासे की भी आवशक्ता होती है यदि बाजार में बड़े बदलाव हुए हैं या महत्वपूर्ण जोखिम उभरे हैं तो आपको उनकी रिपोर्ट अवश्य करनी चाहिए क्योंकि वे हिद्धारकों के निर्णयों को प्रभावित कर सकते हैं रवी ने इस जानकारी पर विचार किया तो निवेशकों और हिद्धारकों के साथ विश्वास बनाने के लिए सटीक और पारदर्शी खुलासे बनाए रखना महत्वपूर्ण है बिल्कुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की इंड-AS107 के अनुसार व्यापक खुलासे प्रदान करके आप हिद्धारकों को आपकी कंपनी की विद्धिय स्थिती की सपष्ट समझ के आधार पर सूचित निरनय लेने में मदद करते हैं यह पारदर्शिता न केवल विश्वसनियता बढ़ाती है बलकि निवेशकों और रिंदाताओं के साथ रिष्टे भी मजबूत करती है जोड देते हुए विद्धिय साधनों से संबंधित प्रक्ती करणों का प्रबंधन कैसे किया जाएं इस ज्ञान के साथ रवी को अपनी भावी कंपनी के विद्धिय परिद्रिश्य को नेविगेट करने में सशक्त महसूस हुआ और मेहनती रिपोर्टिंग के माध्यम से हिद्धारकों के बीच विश्वास और समझ को बढ़ावा देने की उनकी क्षमता पर विश्वास था कृप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक जीवन्त दोफेर में, रवी अपने कहानी कहने के कौशल के लिए प्रसिद्ध, अपने शिक्षक से एक और आकरशक पाठ की प्रत्याशा से भरा हुआ, अपनी कक्षा में चला गया आज, शिक्षक इंड एज 108 की अवधारणा का अनावरण करने के लिए तयार थे, जो एक व्यवसाई के भीतर परिचालन क्षेत्रों पर केंद्रित है रवी अपनी सीट पर बैठ गया, यह देखने के लिए उत्सुक था कि कहानी कैसे सामने आएगी शिक्षक ने गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ कक्षा का स्वागत किया सभी को शुप दो पहर आज, हम ओपरेटिंग सेग्मेंट की दुनिया का पता लगाएंगे कलपना कीजिए कि रवी यहां एक विवित कमपनी का प्रबंधक है जो प्रोध्योगी की, विनिर्मान और खुद्रा सहित कई उद्योगों में काम करती है यहां परिद्रिश्य हमें इंड एज 108 को समझने में मदद करेगा रवी की आखे दिल्चस्पी से चौड़ी हो गई ओपरेटिंग सेग्मेंट वास्तव में क्या है? सर, शिक्षक ने समझाया, एक ओपरेटिंग सेग्मेंट एक व्यवसाय का एक हिस्सा है जो राजस्व उत्पन करता है और खर्च वहन करता है जिसके परिचालन परिणामों की कमपनी के प्रबंधन द्वारा नियमित रूप से समीक्षा की जाती है ताकि सेग्मेंट को आवंटित संसाधनों के बारे में निर्णय लिया जा सके और उसके प्रदर्शन का आकलन किया जा सके यह हित्धारकों को आपके व्यवसाई के विभिन घटकों को समझने की अनुमती देता है रवी ने अवधारणा को समझने की शुरुवात करते हुए सिर हिलाया तो मैं यह कैसे निर्धारित करूँ कि मेरे व्यवसाय के कौन से हिस्से परिचालन खंड के रूप में योग्य है बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया INDAS 108 के तहट, एक ओपरेटिंग सेग्मेंट को कुछ मानदंडो को पूरा करना होगा इसे उन गतिविधियों में शामिल किया जाना चाहिए जो राजस्व अरजित करती हैं और खर्च वहन करती हैं और इसके परिणामों की समीक्षा कंपनी के मुख्य परिचालन निर्णय निर्माता द्वारा की जानी चाहिए इसके अलावा खंड अकसर आंतरिक प्रबंधन रिपोर्टों के आधार पर रिपोर्ट किये जाते हैं जो कंपनी से कंपनी में भिन्न हो सकते हैं रवी उत्सुकतावश आगे की ओर जुग गया मुझे इन ओपरेटिंग सेग्मेंट के बारे में किस प्रकार की जानकारी का खुलासा करना चाहिए एक उत्कृष्ट पूछताच शिक्षक ने उत्सापूरवक उत्तर दिया आपको प्रत्येक ओपरेटिंग सेग्मेंट के बारे में विशिष्ट जानकारी का खुलासा करना आवशक है, जिसमें उसका राजस्व, लाभ्याहानी और संपत्ती शामिल है यहाँ जानकारी हिद्धारकों को यहाँ समझने में मदद करती है कि विभिन खंड कमपनी के समगर प्रदर्शन में कैसे योगदान करते हैं इसके अलावा, आपको खंडों की पहचान करने और उनमें अंतर करने के लिए उप्योग किये जाने वाले कारकों के साथ-साथ समय के साथ उन खंडों में होने वाले किसी भी बदलाव का भी खुलासा करना चाहिए रवी ने इस विचार पर विचार किया यदि मेरे पास ऐसे सेग्मेंट है जो अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही हैं, तो क्या होगा? मुझे अपने प्रक्तिकरणों में इसे कैसे संभालना चाहिए? पारदर्शिता ही कुझी है, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की यदि कोई ओपरेटिंग सेग्मेंट अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहा है, तो आपको उस जानकारी का भी खुलासा करना चाहिए यहां अंतरद्रिष्टी प्रदान करना महत्वपूर्ण है कि कोई खंड खराब प्रदर्शन क्यों कर रहा है और उन चुनोतियों का समाधान करने के लिए आपके पास क्या रणनीती है? इससे निवेशकों और हिद्धारकों को व्यवसाई के समग्र स्वास्थिका आकलन करने और सूचित निरने लेने में मदद मिलती है रवी ने एक और सवाल उठाया क्या कोई अन्य महत्वपूर्ण खुलासे हैं जिनके बारे में मुझे अवगत होना चाहिए? हाँ, सच मुझ, शिक्षक ने जारी रखा इंडेयस 108 के अनुसार आपको ऑपरेटिंग सेग्मेंट के कुल राजस्व, लाभ्या हानी और परिसंपत्यों के बीच वित्तिय विवर्णों में संबंधित योग के बीच सामन जस्य प्रदान करने की भी आवशक्ता होती है जैसे जैसे पार्ट आगे बढ़ता गया, रवी इंडेयस 108 की पेचीदगियों से मोहित होते गए उन्होंने महसूस किया कि उनकी भविश्य की कमपनी के भीतर प्रभावी प्रबंधन और रिपोर्टिंग के लिए ओपरेटिंग सेग्मेंट को समझना महत्वपूर्ण था तो मेरे ओपरेटिंग सेग्मेंट के बारे में स्पष्ट होने से निवेशकों और हिद्धारकों के साथ विश्वास बनाने में मदद मिलेगी उन्होंने पूछा बिल्कुल रवी शिक्षक ने पुष्टी की इंडएस 108 का पालन करके आप अपने व्यवसाई के विभिन घटकों में मूल्यवान अंतर द्रिष्टी प्रदान कर सकते हैं पारदर्शिता बढ़ा सकते हैं और हिद्धारकों को आपकी कमपनी के प्रदर्शन के बारे में सूचित निरने लेने में मदद कर सकते हैं जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई रवी ने इंडएस 108 की गहरी समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया उन्होंने पारदर्शिता और प्रदर्शन प्रबंधन के महत्व को पहचानते हुए ओपरेटिंग सेग्मेंट के बारे में जानकारी की पहचान और खुलासा करने का तरीका समझ लिया इस नए ज्यान के साथ रवी एक विवित व्यवसाई के प्रबंधन की जटिलताओं को पार करने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे विभिन ओपरेटिंग सेग्मेंट और समग्र सफलता में उनके योगदान के बारे में हिद्धारकों को सार्थक अंतर द्रिष्टी प्रदान करने की उनकी क्षमता में विश्वास था क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक धूप भरी दोफेर में, रवी अपनी कक्षा में टहल रहा था, अपने शिक्षक से एक और पाठ के लिए उच्साहित था, जो अपनी मनमोहक कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाना जाता था आज, शिक्षक एक महत्वपूर्ण विशय पर चर्चा करने के लिए तयार थे, इंड एज एक 109, जो वित्तिय साधनों से संबंधित है रवी अपनी सीट पर बैठ गया, यह देखने के लिए उच्सुक था कि कहानी कैसे सामने आएगी स्वागत भरी मुस्कान के साथ, शिक्षक ने कहना शुरू किया, सभी को शुप दोपहर आज, हम वित्तिय साधनों की दुनिया के माध्यम से एक साहसिक यात्रा पर निकलेंगे आईए कलपना करें कि रवी यहां एक संपन कंपनी का मुख्य वित्तिय अधिकारी है जोरिन, निवेश और डेरिवेटिव जैसे विभिन वित्तिय साधनों से संबंधित है यहां परिद्रिश्य हमें Industries AS109 को समझने में मार्गदर्शन करेगा रवी की रुची बढ़ी और उसने पूछा वित्तिय साधन वास्तव में क्या है सर, शिक्षक ने जवाब दिया वित्तिय उपकरण ऐसे अनुबंध हैं जो एक पक्ष के लिए वित्तिय संपत्ति बनाते हैं और दूसरे के लिए वित्तिय देंदारियां या एक्विटी उपकरण बनाते हैं इनमें नकदी, स्टॉक, बांड और यहां तक की जटिल डेरिवेटिव जैसी कई वस्तुएं शामिल हो सकती हैं किसी कमपनी के वित्तिय स्वास्थे के प्रबंधन के लिए इन उपकरणों को समझना आवशक है रवी ने जानकारी को आत्मसात करते हुए सिरहिलाया इंड एस एक सो नौ के तहत में इन वित्तिय साधनों का हिसाब कैसे दूँ बहुत बढ़िया सवाल शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया इंड एस एक सो नौ वित्तिय साधनों को वर्गी कृत करने मापने और पहचानने के लिए एक व्यापक धांचे की रूपरेखा तयार करता है इसके लिए आपको इन उपकरणों को तीन मुख्य वर्गी करणों में वर्गी कृत करने की आवशक्ता है परिशोधन लागत पर मापी गई वित्तिय संपत्ति अन्य व्यापक आय के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तिय संपत्ति और लाभ्याहानी के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तिय संपत्ती रवी उच्सुकतावश आगे की ओर जुग गया क्या आप बता सकते हैं कि इन में से प्रत्येक वर्गी करण का क्या अर्थ है बेशक, शिक्षक ने जारी रखा परिशोधन लागत पर मापी गई वित्तिय संपत्तियां आम तौर पर रिण और प्राप्य होती हैं जिन्हें आप परिपक्वता तक रखने का इरादा रखते हैं इन्हें किसी भी मूल भुक्तान और हानी हानी को घटा कर उनकी प्रारंभिक लागत पर मापा जाता है दूसरी और अन्य व्यापक आय के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तिय संपत्तियों में एक्विटी उपकरन शामिल होते हैं जिन्हें आप इस तरह मापने के लिए चुनते हैं परिसंपत्ति बेचे जाने तक उचित मूल्य में परिवर्तन अन्य व्यापक आय में दर्श किया जाता है अंत में लाभ्या हानी के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी जाने वाली वित्तिय परिसंपत्तियां वे होती हैं जिन्हें आप व्यापार के लिए रखते हैं, उचित मूल्य में परिवर्तन सीधे लाभ्याहानी में पहचाने जाते हैं। रवी ने इस पर गहराई से विचार किया। देंदारियों के बारे में क्या? मैं उनका हिसाब कैसे दू? उतक्रिष्ट प्रश्ण, रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया। परिशोधित लागत पर मापेंगे। हाला कि यदि आप व्यापार कर रही हैं या यह उचित मूल्य पर निर्दिष्ट है, तो कोई भी परिवर्तन लाभ्याहानी में पहचाना जाएगा। रवी ने एक और मुद्दा उठाया। हानी के बारे में क्या? या इस धाचे में कैसे फिट बैठता है? शिक्षक ने पुष्टी की नुकसान महत्वपूर्ण है। इंड-A.S.109 के तहट, आपको परिशोधित लागत या अन्य व्यापक आई के माध्यम से उचित मूल्य पर मापी गई वित्तिय परिसंपत्तियों पर अपेक्षित क्रेडिट हानी का आकलन करना आवशक है। इसमें परिसंपत्ति के जीवनकाल में संभावित नुकसान का अनुमान लगाना शामिल है। बिलकुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की, इन AS109 का पालन करके आप सटीक वित्तिय जानकारी प्रदान कर सकते हैं, जिससे हिद्धारकों को आपके वित्तिय साधनों से जुड़े जोखिमों और अवसरों का आकलन करने की अनुमती मिलती है। यहाँ पारदर्शिता विश्वास को बढ़ावा देती है और सूचित निर्णय लेने में सहायता करती है। जैसे ही पाठ समाप्थ हुआ, रवी ने इंड-A.S.109 की नई समझ के साथ कक्षा छोड़ दी। उन्होंने हानी मूल्यांकन के महत्व को पहचानते हुए, विभिन वित्तिय साधनों को वर्गी कृत करने, मापने और लेखांकन करने का तरीका समझ लिया। इस ज्ञान के साथ, रवी अपने भविश्य के करियर में वित्तिय प्रबंधन की जटिलताओं से निपटने के लिए तैयार महसूस कर रहे थे। उन्हें हिद्धारकों को पारदर्शी जानकारी प्रदान करते हुए अपनी कमपनी के वित्तिय स्वास्थ को बनाये रखने की क्षमता पर भरोसा था। क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक उजवल और धूप वाले दिन, रवी ने उत्साह की भावना के साथ अपनी कक्षा में प्रवेश किया। वह जानता था कि उसके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध हैं, जटिल अवधारनाओं को समझने में उसकी मदद करने के लिए एक बार फिर एक आकरशक कहानी बुनेंगे। आज का पार्ट इन एजेक 110 के बारे में था जो समयकित वित्तिय विवरणों पर केंद्रित था। रवी यह जानने के लिए उच्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस अवधारना को कैसे प्रस्तुत किया जाएगा। गर्म जोशी भरी मुस्कान के साथ शिक्षक ने कक्षा का अभिवादन किया सभी को शुप दोपहर आज हम समयकित वित्तिय विवरणों की दुनिया की यात्रा पर निकलेंगे। इस अवधारना को समझने में हमारी मदद करने के लिए आइए कलपना करें कि रवी यहां तेक इनोवेशन नामक एक कमपनी का मालिक है जिसने हाल ही में दो अन्य कमपनियों, स्मार्ट गैजेट्स और ग्रीन सॉल्यूशन्स का अधिग्रहन किया है। रवी कहानी से रोमान्चित होकर उच्साहित हो गया। तो मेरी कमपनियों के लिए इसका क्या मतलब है श्रीमान। शिक्षक ने आगे कहा, जब टेक इनोवेशन जैसी मूल कमपनी स्मार्ट गैजेट्स और ग्रीन सॉल्यूशन्स जैसी एक या अधिक सहायक कमपनियों का अधिग्रहन करती है, तो पूरे समूह की वित्तिय स्थिती और प्रदर्शन का सही और निश्पक्ष द्रिष्टिक और प्रस्तुत करना आवशक है. यही पर IndeAs 110 काम में आता है, जिसके लिए आपको सम्यकित वित्तिय विवरण तयार करने की आवशकता होती है. रवी उद्सुक था, सम्यकित वित्तिय विवरण वास्तव में क्या है? शिक्षक ने समझाया, समेकित वित्तिय विवर्ण मूल कम्पनी और उसकी सहायक कम्पनियों की वित्तिय जानकारी को वित्तिय विवर्णों के एक सेट में जोडते हैं यह केवल मूल कम्पनी के बजाए पूरे समूह के वित्तिय स्वास्थ्य और प्रदर्शन की स्पष्ट तस्वीर प्रदान करता है यह महत्वपूर्ण क्यों है? रवी ने स्पष्टता की तलाश में पूछा समेकित वित्तिय विवरण निवेश को लेंदारों और नियाम को सहित हिद्धारकों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वे समूह के समग्र संसाधनों और दायत्वों में अंतर द्रिष्टी प्रदान करते हैं यह उन्हें पूरी इकाई की वित्तिय स्थिती, लाभप्रत्ता और नकदी प्रवाह का आकलन करने की अनुमती देता है जिससे बहतर जानकारी वाले निरने लिए जा सकते हैं रवी ने सिर्हिलाया, समझने लगा मैं ये समयकित वित्तिय विवरण कैसे तयार करूँ? अच्छा सवाल है, शिक्षक ने कहा इंड़ेज 110 के तहट आपको कुछ चरणों का पालन करना होगा सबसे पहले, उन सहायक कमपनियों की पहचान करें जिन्हें आप नियंतरित करते हैं जिसका अर्थ है कि आपके पास उनकी वित्तिय और परिचालन नीतियों को नियंतरित करने की शक्ती है नियंतरन आम तौर पर तब मौजूद होता है जब आपके पास 50 प्रतिशत से अधिक मतदान अधिकार होते हैं लेकिन यह समझोतों या अन्य व्यवस्थाओं से भी उत्पन हो सकता है रवी करीब जुग गया आगे क्या है? शिक्षक ने आगे कहा एक बार जब आप सहायक कमपनियों की पहचान कर लेते हैं तो आपको उनके वित्तिय विवरणों को मूल कमपनी के साथ जोडना होगा इसमें संपत्ति, देंदारियान, राजस्व और व्याय जैसी समान वस्तूओं को एक साथ जोडना शामिल है दोहरी गिंती से बचने के लिए किसी भी अंतर कमपनी लेंदेन जैसे मूल कमपनी और सहायक कमपनीयों के बीच बिक्री को खत्म करना महत्वपूर्ण है रवी की आखे चोड़ी हो गई यह थोड़ा जटिल लगता है क्या मुझे कोई विशिष्ट समायोजन करने की आवशकता है? हाँ, रवी, वास्तव में कुछ महत्वपूर्ण समायोजन है शिक्षक ने पुष्टी की आपको गैरनियंतरित ब्याज का हिसाब देना होगा जो मूल स्वामित्व वाली सहायक कमपनी में इक्विटी के हिस्से का प्रतिनिधित्व करता है यह समेकित बैलेंस शीट और आय विवरण में दिखाई देगा इसके अलावा, अधिग्रहन के समय किये गए किसी भी उचित मूल्य समायोजन पर समेकन प्रक्रिया में भी विचार किया जाना चाहिए तो अगर मैं प्रीमियम पर एक सहायक कमपनी खरीदता हूँ तो मुझे समेकित विवरण में इसे प्रतिबिम्बित करना होगा, रवी ने पूछा बिल्कुल, शिक्षक ने उत्सा से कहा आपको अधिग्रहन तिथी पर सहायक कमपनी की पहचान योग्य समपत्तियों और देंदारियों के उचित मूल्य को पहचानना होगा शुद्ध संपत्ति के उचित मूल्य से अधिक भुकतान किया गया कोई भी अतिरिक्त भुकतान समेकित वित्तिय विवरणों में सद्भावना के रूप में दर्ज किया जाता है रवी ने इस जानकारी पर विचार किया क्या होगा यदी मेरी सहायक कमपनियों की लेखांकन नीतियां अलग-अलग होँ एक और बढ़िया बात रवी शिक्षक ने उत्तर दिया समेकित वित्तिय विवरण तयार करते समय आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि सहायक कमपनियों के वित्तिय विवरण मूल कमपनी की लेखांकन नीतियों के अनुरूप समायोजित किये गए हैं। यह समेकित बयानों के भीतर स्थिर्ता और तुलनियता सुनिश्चित करता है। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, रवी को इंडएस 110 का महत्व समझ में आने लगा। तो वित्तिय विवरणों को समेकित करके मैं हित्धारकों को अपने समूह के वित्तिय प्रदर्शन की पूरी तस्वीर प्रदान कर सकता हूँ। बिलकुल, रवी, शिक्षक ने पुष्टी की समेकित वित्तिय विवरण न केवल समूह की वास्तविक वित्तिय स्थिती को दर्शाते हैं, बलकि पारदर्शिता भी बढ़ाते हैं और हिद्धारकों के साथ विश्वास का निर्मान करते हैं। वे देख सकते हैं कि प्रतेक सहायक कम्पनी मूल कम्पनी की समग्र सफलता में कैसे योगदान देती हैं। जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, रवी ने इंड एस 110 की ठोस समझ के साथ खुद को सशक्त महसूस किया। उन्होंने सहायक कम्पनीयों की पहचान करना, समेकित वित्तिय विवरन तयार करना और आवशक समायोजन करना सीख लिया। इस ज्ञान के साथ, रवी ने समूह संग्रचना में वित्तिय रिपोर्टिंग की जटिलताओं से निपटने के लिए तयार महसूस किया। और अपनी कम्पनीयों के सामूहिक प्रदर्शन के बारे में हिद्धारकों को सार्थक अंतर द्रिष्टी प्रदान करने की अपनी क्षमता में विश्वास किया। क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं। एक उजवल दोपहर में रवी प्रत्याशा के साथ बुद्बुदाते हुए अपनी कक्षा में चला गया। उनके शिक्षक, जो अपनी आकर्शक कहानी कहने की तक्निकों के लिए जाने जाते हैं, एक और मनोरम पाठ प्रस्तुत करने के लिए तयार थे। आज, वे इंड एस 111 का पता लगाएंगे, जो सन्युक्त व्यवस्था से संबंधित है। रवी यहां देखने के लिए उच्सुक होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस विशय को कैसे जीवन्त किया जाएगा। प्रसन्न मुस्कान के साथ शिक्षक ने कक्षा का अभिवादन किया, सभी को शुप दोपहर, आज हम सन्युक्त व्यवस्था की दुनिया में एक रोमान्चक यात्रा शुरू करने जा रहे हैं। इस अवधारणा को सपष्ट करने के लिए आए कलपना करें कि रवी यहां युवा उद्यमियों की एक टीम का हिस्सा हैं, जिनोंने पर्यावरण के अनुकूल प्रोध्योगी की समाधानों पर ध्यान केंद्रित करते हुए इकोटेक नामक एक नया व्यवसाय शुरू करने के लिए एक साथ आने का फैसला किया है। सुनते सुनते रवी की जिग्यासा बढ़ती गई। इस बिजनेस में हम किस तरह की व्यवस्था कर सकते हैं, सर? बहुत अच्छा सवाल है, रवी, शिक्षक ने उत्सापूरवक उत्तर दिया। इन एस 111 के दाइरे में सन्युक्त संचालन और सन्युक्त उद्यम। आईए अपने एकोटेक उद्यम की सहायता से इन में से प्रत्यक का पता लगाएं। रवी आगे की ओर जुग गया, जानकारी ग्रहन करने के लिए तैयार। सन्युक्त उपरेशन कैसे काम करता है। शिक्षक ने समझाया, एक सन्युक्त में शामिल पक्षों के पास व्यवस्था की देंदारियों के लिए संपत्तियों और दायत्वों का अधिकार होता है। कल्पना करें कि आप और आपके साथी सन्युक्त रूप से एक नई सौर पैनल तकनीक विक्सित करने का निर्णय लेते हैं। प्रत्यक भागीदार उप करन और विशेशग्यता जैसे संसाधनों का योगदान देता है। और आप योगदान किये गए संसाधनों के आधार पर लाब और हानी को सीधे साजा करते हैं। दिल्चस्प लगता है। रवी ने कहा। तो मैं अपने स्वय के वित्तिय विवरणों में इस परियोजना से स आप सन्युक्त संचालन की संपत्तियों और देंदारियों के अपने हिस्से के साथ साथ उत्पन राजस्व और व्याय के अपने आनुपातिक हिस्से को पहचानेंगे। यह सुनिश्चित करता है कि वित्तिय विवरण ओपरेशन में आपकी भागीदारी को सटीक रूप से दर्शाते हैं। रवी ने एक पल के लिए इस पर विचार किया। और सन्युक्त उध्यमों के बारे में क्या? वे कैसे भिन्न है? उतक्रिष्ट पूछताच, रवी, शिक्षक ने प्रसन्न होकर कहा, एक सन्युक्त उध्यम में पार्टियों के पास व्यवस्था की शुद् अधिकार होता है। इसमें आम तौर पर एक अलग कानूनी इकाई बनाना शामिल है, जैसे साजहदारी या सीमित देयता कमपनी। मान लीजिए कि आप और आपके साजहदार हरित प्रोध्योगी की उतपादों को विक्सित करने और बेचने के लिए इको इनोवेशन नामक एक नई कमपनी स्थापित करने का निरनय लेते हैं। यहां इको इनोवेशन एक अलग इकाई बन जाती है और आप में से प्रत्यक के पास इसमें शेर होंगे। तो मैं सीधे अपने वित्तिय विवर्णों में इको इनोवेशन की संपत्तियों और देंदारियों की रिपोर करके इको इनोवेशन में अपने निवेश का हिसाब देंगे। इसका मतलब है कि आप शुरू में लागत पर अपने निवेश को पहचानेंगे और बाद में आप सन्युक्त उद्यम के लाभ या हानी के अपने हिस्से को प्रतिभिंबित करने के लिए अपने निवेश को सम रवी ने इस पर गहराई से विचार किया, क्या होगा यदी सन्युक्त उद्यम लाब कमाता है या हानी उठाता है? अच्छा प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया. यदी इको इनोवेशन लाब कमाता है, तो आप लाब के अपने हिस्से से अपने वित्तिय विवरणों में अ इसके विप्रीत, यदी इससे नुकसान होता है, तो आप तदनुसार अपना निवेश कम कर देंगे. यह सुनिश्चित करता है कि आपके वित्तिय विवरण सन्युक्त उद्यम में आपके निवेश के प्रदर्शन को दर्शाते हैं. रवी ने अवधारणाओं के साथ अध में महत्वपूर्ण खुलासे हैं. शिक्षक ने समझाया, इन एस 111 के तहट आपको उन सन्युक्त व्यवस्थाओं के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी का खुलासा करना आवशक है, जिनमें आप शामिल हैं, जिसमें व्यवस्थाओं की प्रकृती, संपत्ती में आपक अपकी भागीदारी को समझने के लिए हिद्धारकों के लिए यह पारदर्शिता महत्वपूर्ण है. जैसे ही पार्ट समाप्थ हुआ, रवी को इन एस 111 के बारे में ज्यान प्राप्थ हुआ. अब वह सन्युक्त संचालन और सन्युक्त उद्यमों के बीच अंतर वित्त के उद्यमशिलता प्रयासों में सन्युक्त व्यवस्था की जटिलताओं को नेविगेट करने में सक्षम महसूस हुआ. उसे विश्वास था कि वा अन्य व्यवसायों के साथ सहयोग पर प्रभावी धंग से प्रबंधन और रिपोर्ट कर सकता है. कृप्या सूचनाएं प् और मनोरम पाठ की प्रतीक्षा में जो अपनी कहानी कहने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध थे. आज कक्षा को इंड एज 112 में गहराई से जाने के लिए निर्धारित किया गया था, जो अन्य संस्थाओं में हितों के प्रक्तिकरण पर केंद्रित है. रवी अपनी सीट पर बैठ गया, यह जानने को उच्सुक था कि यह जटिल विशय एक कहानी के माध्यम से कैसे सामने आएगा. उजवल मुसकान के साथ शिक्षक ने छातरों का अभिवादन किया, सभी को शुप दोपहर, आज हम वित्तिय प्रक्तिकरण की दुन्या की खोज में एक यात्रा पर निकलेंगे, विशेश रूप से इंड एज 112 पर ध्यान के इंद्रित करते हुए. इस अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए आए कलपना करें कि रवी यहां विभिन उद्यमों में काफी व्यस्त है. इको टेक और इको इनोवेशन के साथ अपने काम के अलावा उन्होंने दो अन्य कमपनियों, ग्रीन एनर्जी सॉल्यूशन्स और सस्टेनेबल प्रोडक्स कमपनी में भी निवेश किया है. सुनते ही रवी की दिल्चस्पी बढ़ गई. मेरे निवेश के लिए इसका क्या मतलब है? सर, शिक्षक ने आगे कहा, उतक्रिष्ट प्रश्न, रवी. जैसे ही आप इन कमपनियों में निवेश करते हैं, आपके लिए उनमें अपने हितों का खुलासा करना आवश्चक हो जाता है, खासकर अपने वित्तिय विवरण तयार करते समय. इन्डस्ट्रीज एस 112 के तहट, आपको अन्य संस्थाओं में अपने हितों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण खुलासे करने होंगे, जिनमें सहायक कमपनियां, संयुक्त व्यवस्थाएं और सहयोगी शामिल हो सकते हैं. रवी ने विचार को समझने की कोशिश करते हुए अपनी भौहें सिकोड ली. तो मुझे इन कमपनियों के बारे में वास्तव में क्या खुलासा करना चाहिए? बहुत बढ़िया पूछताच, शिक्षक ने उत्तर दिया. आपको प्रत्य किकाई में अपनी रुची की प्रकृती के बारे में जानकारी प्रदान करने की आवशक्ता होगी, जिसमें उनके साथ आपके संबंध का प्रकार भी शामिल है. उदाहरण के लिए क्या वे सहायक कमपनिया हैं जहां आपका महत्वपूर्ण नियंतरन है, क्या वे सन्युक्त उद्यम हैं जहां आप नियंतरन साजा करते हैं, या सहयोगी हैं जहां आपका महत्वपूर्ण प्रभाव है लेकिन नियंतरन नहीं है. रवी ने सिर्हिलाया, समझने लगा और मैं यह कैसे निर्धारित करूं कि महत्वपूर्ण प्रभाव क्या है। इसलिए मुझे अपने खुलासे में इन रिष्टों को सपष्ट करने की जरूरत है। रवी विचारशी लग रहा था। क्या होगा यदि इन संस्थाओं की वित्तिय जानकारी तक पहुँचने के मेरे अधिकारों पर कोई प्रतिबंध हो। अच्छी बात है। रवी शिक्षक ने जारी रखा। यदि आप जिन संस्थाओं से जुड़े हैं, उनके वित्तिय प्रदर्शन या स्थिती के बारे में जानकारी प्राप्त करने की आपकी क्षमता पर प्रतिबंध हैं, तो आपको उसका भी खुलासा करना होगा। या उन हित्धारकों के लिए पारदर्शिता बढ़ाता है जो निर्णे लेने के लिए आपके वित्तिय विवरणों पर भरोसा करते हैं। रवी की आखे एहसास से चमक उठीन। तो इन खुलासों का उद्देश अन्य संस्थाओं में मेरी रुचियों की पूरी तस्वीर प्रदान करना है। बिल्कुल, शिक्षक ने उत्सापूर्वक उत्तर दिया। इन्ट-A.S. 112 वित्तिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और जवाब देही पर जोड देता है। यह सुनिश्चित करता है कि निवेश को लेंदारों और नियामकों सहित हिद्धारकों के पास अन्य संस्थाओं में आपके हितों के बारे में प्रासंगिक जानकारी तक पहुँच हो। इससे उन्हें आपके समग्र व्यावसाइक संचालन के वित्तिय स्वास्थ्य और प्रदर्शन का आकलन करने में मदद मिलती है। जैसे जैसे रवी का आत्म विश्वास बढ़ता गया, कक्षा जारी रही। मुझे अपने हितों के बारे में और क्या खुलासा करने की आवशकता है। शिक्षक ने विस्तार से बताया, आपको इन हितों के वित्तिय प्रदर्शन का भी खुलासा करना होगा। उदारण के लिए यदि आपके सहयोगी या सन्युक्त उद्यम महत्वपूर्ण लाभ्या हानी उत्पन करते हैं, तो इस जानकारी को शामिल करना आवशक है। इसके अतिरिक्त आपकी कंपनी और इन संस्थाओं के बीच किसी भी लेंदेन का खुलासा किया जाना चाहिए, क्योंकि वे दोनों पक्षों की वित्तिय स्थिती को प्रभावित कर सकते हैं। जैसे जैसे पार्ट समाप्त होने लगा, रवी को इंडस्ट्रीज एस 112 की सपष्ट समझ के साथ सशक्त महसूस हुआ। उन्होंने वित्तिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता की आवशक्ता को पहचानते हुए, अन्य संस्थाओं में अपने हितों का खुलासा करने के महत्व को समझा। इस ज्ञान के साथ, रवी अपने निवेश की जटिलताओं को सुलजाने और यह सुनिश्चित करने के लिए भैतर ढंग से तयार थे कि वहाँ अपने वित्तिय विवरणों में विश्वास और जवाबदेही को बढ़ावा देते हुए, अपने व्यावसायक उद्यमों के बारे में हिद्धारकों को सार्थक अंतर द्रिष्टी प्रदान करें, कृपया सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं, एक धूप भरी दोपहर में रवी अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, यह जानने के लिए उच्सुक था कि कौन सा मनोरम पाठ उसका इंतिजार कर रहा है। उनके शिक्षक, जो अपनी कहानी कहने की प्रतिभा के लिए जाने जाते हैं, छातरों को इंड एज एक 113 की जटिल दुनिया के माध्यम से मार्ग दर्शन करने के लिए तयार थे, जो उचित मूल्य माप पर केंद्रित है। रवी यह जानने के लिए उच्साहित होकर अपनी सीट पर बैठ गया कि इस जटिल विशय को एक कहानी के माध्यम से कैसे व्यक्त किया जाएगा। गर्म जोशी भरी मुस्कान के साथ शिक्षक ने कहना शुरू किया, सभी को शुब दोपहर। आज हम उचित मूल्य माप की आकरशक अवधारणा का पता लगाने जा रहे हैं। इसे सपष्ट करने के लिए आए कलपना करें कि रवी ने हाल ही में पेंटिंग के लिए अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए एक छोटी आर्ट गैलरी शुरू की है। उसके पास कई खूबसूर ने आगे कहा, लेखांकन की दुनिया में उचित मूल्य को उस कीमत के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो किसी परिसंपत्ती को बेचने के लिए प्राप्त की जाएगी या माप तिथी पर बाजार सहभागियों के बीच एक व्यवस्थित लेंदेन में देयता को थानांतरित करने के लिए भुक्तान किया जाएगा, जब आप अपनी कलाकृतियों के मूल्य का आकलन करेंगे तो यह परिभाशा आपका मार्गदर्शन करेगी, तो सर, मैं अपनी पेंटिंग का उचित मूल्य कैसे निर्धारित करूँ, रवी ने उच्सुकता से पूछा शिक्षक ने उत्तर दिया, बहुत बढ़िया प्रश्न, रवी इंडस्ट्रीज एस 113 के तहट, उचित मूल्य को मापने के लिए तीन प्रमुख द्रिष्टिकोन हैं, बाजार द्रिष्टिकोन, आए द्रिष्टिकोन और लागत द्रिष्टिकोन आईए एक उदाहरण के रूप में अपनी आर्ट गैलरी का उप्योग करके इन में से प्रत्येक द्रिष्टिकोन का पता लगाएं जानकारी को आत्मसात करने के लिए उत्सुक होकर रवी आगे की ओर जुग गया बाजार द्रिष्टिकोन क्या है? शिक्षक ने समझाया बाजार द्रिष्टिकोन समान समपत्तियों के लिए अवलोकन योग्य बाजार कीमतों पर निर्भर करता है आपके मामले में आप अपने स्थानियक शेत्रिया आउनलाइन प्लाटफॉर्म पर बेची जाने वाली समान कलाकृतियों की कीमते देख सकते हैं यदि आपको कोई तुल्निय पेंटिंग मिलती है जो दस हजार रुपए में बिकी है तो आप इस जानकारी का उप्योग अपनी कलाकृती के उचित मूल्य का अनुमान लगाने के लिए कर सकते हैं तारकिक लगता है रवी ने कहा आए द्रिष्टिकोन के बारे में क्या आए द्रिष्टिकोन शिक्षक ने विस्तार से बताया भविश्य में नकदी प्रवा पर आधारित है जो एक परिसंपत्ती उत्पन होने की उम्मीद है अपनी पेंटिंग के लिए आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप समय के साथ अपनी कलाकृतियों को बेचने से कितना राजस्व अर्जित करने की उम्मीद करते हैं भविश्य के नकदी प्रवा को उनके वर्तमान मूल्य पर छूट देकर आप अपनी पेंटिंग के लिए उचित मूल्य पर पहुँच सकते हैं यहां विधी उन परिसंपत्यों के लिए अच्छा काम करती है जो नियमित आय उत्पन करती हैं दिल्चस्प और लागत द्रिष्टिकोन क्या है रवी ने पूछा उसकी जिग्यासा गहरी हो गई शिक्षत ने उत्तर दिया लागत द्रिष्टिकोन उस राशी पर केंद्रित है जो किसी संपत्ती को बदलने या पुन उत्पन करने में लगेगी आपके मामले में इसका मतलब आपकी कलाकृती बनाने में लगने वाली सामगरी और श्रम की लागत पर विचार करना है यदि किसी विशेश पेंटिंग को बनाने में आपको पांच हजार रुपै का खर्च आया तो आप इस आंकडे का उप्योग उचित मूल्य के रूप में कर सकते हैं यदि आपको लगता है कि यहाँ बाजार में संपत्ती के मूल्य को सटीक रूप से दर्शाता है रवी ने इस अवधारणा के बारे में अधिक आश्वस्त महसूस करते हुए सिरहिलाया तो मैं वह द्रिश्टिकोंड चुन सकता हूँ जो मेरी पेंटिंग्स के मूल्य को सर्वुत्तम रूप से दर्शाता है बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की हाला कि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि द्रिश्टिकोंड का चुनाव डेटा की उपलब्धता और परिसंपत्ती की विशिष्ट परिस्थितियों पर आधारित होना चाहिए इसके अलावा आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि उचित मूल्य माप समय के साथ सुसंगत रहें और उन्हें अपने वित्तिय विवर्णों में उचित रूप से प्रकट करें रवी ने और अधिक समझने की उच्छुकता से अपना हाथ उठाया यदि मेरी कलाकृतियों के लिए कोई सक्रिय बाजार नहीं है, तो क्या होगा? फिर मैं उनका उचित मूल्य कैसे माप सकता हूँ? शिक्षक मुस्कुराए, एक वैद चिंता, रवी ऐसे मामलों में, आपको उचित मूल्य पर पहुँचने के लिए मूल्यांकन तक्निकों का उप्योग करने की आवशक्ता हो सकती है, जिसमें बाजार डेटा और अन्य प्रासंगिक जानकारी शामिल हो यही पर बाजार और विशिष्ट परिसंपत्ती की गहरी समझ के साथ-साथ पेशेवर निर्णय भी काम आता है जैसे जैसे पाठ जारी रहा, रवी को इंडस्ट्रीज एस 113 के ज्यान से सशक्त महसूस हुआ उन्हें अपनी संपत्ती के मूल्य की सटीक रिपोर्ट करने में उचित मूल्य माप के महत्व का एहसास हुआ जिससे यह सुनिश्चित हुआ कि वहाँ अपनी आर्ट गैलरी की वित्तिय स्थिती को पारदर्शी और विश्वस्निय रूप से प्रस्तुत कर सकें अंत में जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई शिक्षक ने सभी को याद दिलाया याद रखें उचित मूल्य माप केवल संख्याओं के बारे में नहीं है यह बाजार की गतिशीलता को समझने और सोच समझ कर निरनय लेने के बारे में है इस ज्ञान के साथ आप आत्मविश्वास के साथ अपनी संपत्ती के मूल्यांकन की जटिलताओं से निपटने में सक्षम होंगे उस दिन रवी ने प्रबुद्धता महसूस करते हुए कक्षा छोड़ दी वह अपनी आर्ट गैलरी में उचित मूल्य माप के सिध्धान्तों को लागू करने के लिए तैयार था यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर सके और अपने व्यवसाय को प्रभावी ढंग से प्रबंधित कर सके क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं एक उचली सुभा में रवी अपनी कक्षा में दाखिल हुआ यह देखने के लिए उच्सुक था कि उसके शिक्षक ने उस दिन के लिए कौन सा अनोखा पाट तयार किया था अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध, शिक्षक छात्रों को इंड एस 114 के जटिल विशय के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए तयार थे जो नियामक स्थगन खातों से संबंधित है जैसे ही रवी अपनी सीट पर बैठा, वह इस बात को लेकर उत्सुक था कि इस अवधार्णा को कहानी में कैसे बुना जाएगा सुप्रभात, कक्षा, शिक्षक ने शुरुआत की उसकी आँखें उत्सा से चमक रही थी आज, हम विन्यामक स्थगन खातों की आकरशक दुनिया का पता लगाएंगे इस अवधार्णा को और अधिक प्रासंगिक बनाने के लिए आईए कल्पना करें कि रवी ने हाल ही में अपने समुदाएं में बिजली सेवाएं प्रदान करने वाला व्यवसाएं शुरू किया है रवी के कान खड़े हो गए बिजली सेवाएं यह दिल्चस प्लकता है सर शिक्षक ने आगे कहा हाँ, रवी इस परिद्रिश्य में आपको ग्राकों से उनके द्वारा उपभोग की गई उर्जा के आधार पर शुल्क लेने की अनुमती है लेकिन आपके पास कुछ नियामक समझोते भी हैं जो आपको कुछ लागतों को स्थगित करने की अनुमती देते हैं मान लीजिये कि उचित मूल्य निर्धारन सुनिश्चित करने के लिए सरकार यह नियंतरित करती हैं कि आप अपने ग्राहकों से कितना शुल्क ले सकते हैं रवी ने स्थिती को समझने की कोशिश करते हुए सिर हिलाया तो ये विनियामक स्थगन कैसे काम करते हैं? बहुत अच्छा सवाल है रवी, शिक्षक ने उत्तर दिया इन AS 114 के तहट, नियामक स्थगन खातों का उप्योग उन खर्चों और राजस्व को पहचानने के लिए किया जाता है जिने आप अपने व्यवसाई को नियंतरित करने वाले नियोमों के कारण स्थगित करने की अनुमती देते हैं उदाहरण के लिए, यदि आप अपने बिजली के बुन्यादी धाचे में सुधार के लिए लागत लगाते हैं, लेकिन उन लागतों के लिए अपने ग्रहकों से तुरंत शुल्क नहीं ले सकते हैं, तो आप इन लागतों को नियामक स्थगन खातों के रूप में पहचान स रवी उत्सुक दिखे, तो मैं इन लागतों को रिकॉर्ड कर सकता हूँ, भले ही मैं अपने ग्रहकों से तुरंत शुल्क न ले रहा हूँ। वास्तविक आर्थिक प्रभाव को प्रतिबिम्बित करते हैं। आप इस दो मिलियन रुपए के खर्च को अपनी बैलेंस शीट पर एक नियामक स्थगन खाते के रूप में पहचान सकते हैं। जैसे ही आप अपने ग्रहकों से भुकतान एकत्र करते हैं, आप धीरे धीरे इन राशियों को नियामक स्थगन खाते से राजस्व के रूप में अपने आई विवरण में स्थानांतरित कर देंगे। बिंदूओं को जोडते हुए रवी की आखे चौड़ी हो गई। तो मैं दिखा सकता हूँ कि मैंने ये लागते वहन की हैं, लेकिन मुझे तुरंत अपने लाभ्या हानी पर प्रभाव डालने की जरूरत नहीं है। बिलकुल शिक्षक ने उत्तर दिया। हाला कि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि नियामक स्थगन खाते को केवल तभी मान्यता दी जानी चाहिए जब यह इन एस 114 द्वारा निर्धारित विशिष्ट मान्दंडों को पूरा करता हो। इसमें यह प्रदर्शित करना शामिल है कि लागत की वसूली संभव है और स्थगन को संबंधित नियामक द्वारा अनुमोदित किया गया है। अधिकार रवी ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा क्या होगा यदि नियामक संस्था उन लागतों को वसूलने के बारे में अपना मन बदल दे। एक और उतक्रिष्ट प्रश्न शिक्षक ने उत्तर दिया यदि नियामक वातावर्ण बदलता है या यदि आप यह निर्धारित करते हैं कि पुनर प्राप्ति अब संभव नहीं हैं तो आपको नियामक स्थगन खाते की मान्यता रद्द करनी होगी। इसका मतलब है कि आपको अपने आय विवरण में नुकसान को पहचानना होगा। विनियामक परिवर्थनों के बारे में अध्यतन रहना और उसके अनुसार अपने खातों का प्रबंधन करना आवशक है। जैसे जैसे पाट आगे बढ़ा, रवी को इंडस्ट्रीज एस 114 के बारे में आत्मविश्वास महसूस हुआ। उन्होंने नियामक ढांचे का अनुपालन करते हुए अपने बिजली व्यवसाई की वित्तिय स्थिती का सटीक प्रतिनिधित्व करने में नियामक स्थगन खातों के महत्व को समझा। कक्षा के अंध तक शिक्षक ने संक्षेप में कहा याद रखें विन्यामक स्थगन खाते आपके जैसे व्यवसायों को भविश्य के राजस्व के साथ लागतों का मिलान करने की अनुमती देते हैं, जिससे वित्तिय रिपोर्टिंग में पारदर्शिता और निश्पक्ष सुनिश्चित होती है. यह प्रथा उन उद्योगों में महत्वपूर्ण है जहां नियम मूल्य निर्धारण और लागत वसूली निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं. जैसे ही रवी उस दिन कक्षा से बाहर निकला, उसने खुद को पहसूस किया और विन्यामक स्थगन खातों के बारे में मूल्यवान ज्यान से सुसज्जित हो गया. वह इन सिध्धान्तों को अपने बिजली व्यवसाय में लागू करने के लिए तैयार था. यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने संचालन को नियंतरित करने वाले नि दिकन दबाएं. एक धूप भरी दोपहर में रवी दिन के पाठ के लिए उत्सा से भरा हुआ अपनी कक्षा में चला गया. उनके शिक्षक जो अपने उल्लेखनी या कहानी कहने के कौशल के लिए जाने जाते हैं, इन डेयस 115 की जटिलताओं को जानने के लिए उत्सुक थ जो ग्राहकों के साथ अनुबंध से राजस्व पर केंद्रित है. जैसे ही रवी अपनी सीट पर बैठा, उसने सोचा कि उसके शिक्षक इस जटिल विशय को कैसे जीवन्त करेंगे. शुप दोपहर, कक्षा, शिक्षक ने शुरू किया, उसकी आखों में चमक थी. आज, हम एक कहानी के लेंस के माध्यम से राजस्व मान्यता की दुनिया में उतरेंगे. कल्पना कीजिए कि रवी ने अद्वितिय केस और चार्जर बनाकर और बेचकर अपना खुद का मोबाइल फोन एक्सेसरीज व्यवसाई शुरू किया है. रवी अपनी आकांक्षाओं से जु पध्यमशीलता यात्रा पर निकल रहा है. तो उसे यह समझने की जरूरत है कि वह अपने ग्राहकों के साथ किये गए अनुबंधों से राजस्व को कैसे पहचाने. Industries AS 115 के तहट, राजस्व तब पहचाना जाता है जब वस्तूओं या सेवाओं का नियंतरन ग्राहक को हस्तांतरित किया जाता है और यह पांच चरणिय प्रक्रिया के माध्यम से निर्धारित किया जाता है. रवी ने ध्यान से सुना जब उसके शिक्षक ने पहला चरण समझाया. पहला कदम ग्राहक के साथ अनुबंध की पहचान करना है. मान लीजिये कि रवी को एक स्थानिय स्टोर से एक सौ मोबाइल फोन केस का ओर्डर मिला है. यह आदेश एक अनुबंध का गठन करता है, क्योंकि यह कीमत और डिलिवरी समयरेखा सहित विशिष्ट शर्तों को रेखांकित करता है. समझ गया सर, अगला कदम क्या है? रवी ने और अधिक जानने के लिए उत्सुख होकर पूछा. दूसरा चरण अनुबंध में प्रदर्शन दायत्वों की पहचान करना है. शिक्षक ने विस्तार से बताया. इस मामले में रवी को मामलों को वित्रित करके आदेश को पूरा करना होगा. हाला कि यदि वह मामलों के लिए वारंटी प्रदान करने का भी वादा करता है, तो उस वारंटी को एक अलग प्रदर्शन दायत्व माना जाता है, क्योंकि यह ग्राहक को अतिरिक्त मूल्य प्रदान करता है. रवी ने जानकारी को आत्मसात करते हुए सिर हिलाया. यदि स्टोर सौ मामलों के लिए दस हजार रुपए का भुक्तान करने के लिए सहमत होता है, तो यह लेंदेन मूल्य बन जाता है. हाला कि यदि रवी छूट की पेशकश करता है, तो उसे इसे अंतिम कीमत में शामिल करना होगा. दिल्चस्प मैं देखता हूँ कि यह कैसे काम करता है. रवी ने कहा, उसका उत्सा बढ़ रहा है. शिक्षक ने आगे कहा, चौथे चरण में प्रदर्शन दायत्वों के लिए लेंदेन मूल्य आवंटित करना शामिल है. यदि रवी के अनुबंध में मामले और वारंटी दोनों शामिल हैं, तो उन्हें अपने स्टैंडलोन बिक्री मूल्यों के आधार पर प्रत्येक दायत्व के लिए दस हजार रुपे का एक हिस्सा आवंटित करने की आवशक्ता होगी. यह सुनिश्चित करता है कि मान्यता प्राप्त राजस्व प्रत्येग घटक के मूल्यों को दर्शाता है. वा, यह काफी विस्त्रित है, रवी ने कहा. और अन्तिम चरण क्या है? शिक्षक ने अपने उत्सावर धक्स्वर में कहा, प्रदर्शन दायत्वों को पूरा करने पर अन्तिम चरण राजस्व को पहचानना है. एक बार जब रवी मामलों को स्टोर में पहुँचा देता है और नियंतरन स्थानांतरित कर देता है, तो वह अपने वित्तिय विवरणों में राजस्व को पहचान सकता है. यदि वारंटी एक वर्ष से अधिक बढ़ जाती है, तो वह वारंटी के लिए राजस्व को अलग से पहचानेगा क्योंकि वह समय के साथ उस दायत्व को पूरा करता है. इस प्रक्रिया को समझकर रवी की आखे चौड़ी हो गई. तो राजस्व की सही पहचान करने के लिए मुझे इस बात पर नजर रखने की ज़रूरत है कि मैं मामले कब सौम्पता हूं और कब वारंटी सेवाएं प्रदान करता हूं. बिलकुल शिक्षक ने पुष्टी की. इस पांच चरणिया मॉडल को समझने से आपको यह सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि आपकी वित्तिय रिपोर्टिंग इंड एज 115 के साथ संद्रेखित है. आपके व्यवसाय के वित्तिय प्रदर्शन को सटीक रूप से चित्रित करने के लिए उचित राजस्व पहचान महत्वपूर्ण है. जैसे ही पाठ समाप्थ हुआ, शिक्षक ने जोड दे कर कहा, याद रखें, रवी, राजस्व को पहचानना केवल संख्याओं को दर्ज करने के बारे में नहीं है, यह अंतरनेहित अनुबंधों और आपके ग्रहकों को प्रदान किये गए मूल्य को समझने के बारे में है. यह ज्यान आपको एक उद्यमी के रूप में अपने व्यवसाई को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए सशक्त बनाएगा. इंड एज 115 की नई समझ के साथ, रवी प्रेरित महसूस करते हुए कक्षा से बाहर चला गया. वह इन सिध्धान्तों को अपने मोबाइल फोन एक्सेसरीज व्यवसाई में लागू करने के लिए उच्साहित थे, जिससे यह सुनिश्चित हो सके कि वे राजस्व की सटीक पहचान कर सकें और अपने उद्यम की सपष्ट वित्तिय तस्वीर पेश कर सकें. क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं. एक उचली दोपहर में, रवी अपनी कक्षा में दाखिल हुआ. यह देखने के लिए उचसुक था कि उसके शिक्षक के पास क्या मनमोहक पाठ है. अपने अद्वितिय कहानी कहने के कौशल के लिए प्रसिद्ध, शिक्षक इंड-AS 116 के जटिल विशय का पता लगाने के लिए तैयार थे, जो की पहले के इंड-AS 17 की जगा पट्टो से संबंधित है. रवी इस बात को लेकर उचसुक थे कि इस अवधारणा को एक कहानी के माध्यम से कैसे व्यक्त किया जाएगा. शुप दौपहर, कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया, उसकी आवाज गर्म जोशिपूर्ण और आमंत्रित्थी. आज हम एक कहानी के माध्यम से पट्टे के बारे में जानने जा रही हैं. कल्पना कीजिए कि रवी अपने पडोस में एक छोटा सा कैफे शुरू कर रहा है. अपने कैफे को चलाने और चलाने के लिए उसे संचालत करने के लिए जगह की आवशकता है. जब रवी ने खुद को एक कैफे मालिक के रूप में देखा तो उसकी रुची बढ़ गई. उसे किस तरह की जगह चाहिए सर? शिक्षक ने आगे कहा, रवी के कैफे के लिए आदर्श स्थान एक व्यस सडक के कोने पर एक अनोखी छोटी सी जगह है. हालां कि संपत्ती खरीदने के बज़ाए, रवी ने इसे पांच साल की अवधी के लिए पट्टे पर देने का फैसला किया. यह निरनय उसे अपने व्यवसाई के अन्य पहलूओं, जैसे उपकरण और इन्वेंट्री के लिए अपने धन को संरक्षित करने की अनुमती देता है. पट्टे की व्यावहारिक्ता को समझते हुए रवी ने सिर हिलाया. तो इंड-AS 116 कैसे चलन में आता है? शिक्षक ने समझाया, इंड-AS 116 का सार यह है कि यह वित्तिय विवरणों में पट्टो का हिसाब किताब करने के तरीके को महत्वपूर्ण रूप से बदल देता है. इस मानक के तहट, जब रवी लीज समझोते पर हस्ताक्षर करता है, तो उसे अपनी बैलन्स शीट पर उप्योग के अधिकार वाली संपत्ती और लीज देंदारी को पहचानने की आवशक्ता होती है. यह इंडस्ट्रीज एस सत्रह से अलग है, जहां पट्टो को परिचालन या वित्पट्टो के रूप में वर्गी क्रित किया गया था. क्या आप इसे और समझा सकते हैं? सर, रवी ने उच्छुकता से पूछा. बेशक हमारे मामले में एक बार जब रवी पट्टे पर हस्ताक्षर कर देता है, तो उसे भविश्य के पट्टे के भुकतान के वर्तमान मूल्य की गणना करनी होगी, शिक्षक ने विस्तार से बताया. मान लीजिये की वार्शिक पट्टा भुकतान एक लाख रुपए है, जो प्रत्यक वर्ष के अंत में देय है. रवी को अपनी बैलन्स शीट पर पहचानी जाने वाली कुल्लीज देंदारी निर्धारित करने के लिए इन भविश्य के भुकतानों में छूट देनी होगी. रवी की भौवें हलकी सी सिकुड गई. उप्योग के अधिकार वाली संपत्ती के बारे में क्या? शिक्षक ने आगे कहा, उप्योग की संपत्ती लीज अवधी के दौरान पट्टे पर दी गई जगह का उप्योग करने के रवी के अधिकार का प्रतिनिधित्व करती है. वह शुरू में इस संपत्ती को लीज देंदारी के समान राशी पर पहचानेगा, जिसे किसी भी प्रीपेड लीज भुक्तान या प्रारंभिक प्रत्यक्ष लागत के लिए समायोजित किया जाएगा. यहां आर्थिक वास्तविक्ता को दर्शाता है कि रवी पट्टे की अवधी के लिए पट्टे पर दी गई जगह को नियंत्रित करता है. यहां समझ में आता है, रवी ने अवधारणा को समझना शुरू करते हुए कहा. पट्टे की अवधी के दौरान क्या होता है? बहुत अच्छा प्रश्न, शिक्षक ने उत्तर दिया. जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, रवी को उप्योग के अधिकार वाली संपत्ती का परिशोधन करना होगा और पट्टे की देंदारी पर ब्याज व्याय को पहचानना होगा. हर महीने, वह उप्योग के अधिकार वाली संपत्ती के मूल यहरास और बकाया लीज देंदारी पर ब्याज व्याय का हिसाब देगा. यहाँ द्रिश्टिकोण व्याय पहचान को उस अवधी के साथ संदेखित करता है, जिसमें उसे पट्टे से लाब होता है. तो, इसका मेरे वित्तिय विवर्णों पर क्या प्रभाव पढ़ता है? रवी ने पूछा. प्रभाव महत्वपूर्ण है, शिक्षक ने जोड दिया. पट्टा देंदारी और उप्योग के अधिकार वाली संपत्ति को पहचानने से, रवी की बैलेंस शीट उनकी वित्तिय स्थिती को अधिक सटीक रूप से दर्शाएगी. उसका कैफे अधिक लाभप्रत दिखाई देगा, जिससे पता चलेगा कि उसके पास संपत्ति और संबंधित देंदारी दोनों हैं. इसके अतिरिक्त, INDAS 116 के तहट यहाँ नया उपचार कंपनी की लीजिंग गतिविधियों के संबंध में अधिक पारदर्शिता प्रदान करता है. जैसे जैसे पार्ट आगे बढ़ा, रवी ने INDAS 116 के महत्व को समझना शुरू कर दिया. तो लीजिंग मेरी लाभप्रत्ता और वित्तिय अनुपात को प्रभावित कर सकती है. है ना? उन्होंने पूछा. बिल्कुल, शिक्षक ने पुष्टी की. इस मानक को समझने से आपको पट्टे पर देने बनाम संपत्ती खरीदने के बारे में सूचित निरने लेने में मदद मिलेगी और आप हिद्धारकों के सामने अपनी वित्तिय स्थिती को सटीक रूप से प्रस्तुत कर सकेंगे. जैसे ही कक्षा समाप्थ हुई, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें, रवी, इंड एस 116 की मुख्य बात यह है कि यह पट्टा लेखांकन में पारदर्शिता और जवाब देही पर जोड देता है. संपत्ति के उप्योग के अधिकार और पट्टे की देंदारी को पहचान कर, आप यह सुनिश्चित करेंगे कि आपके वित्तिय विवर्ण आपके कैफे व्यवसाई की वास्तविक्ताओं को सटीक रूप से दर्शाते हैं. पट्टो की नई समझ के साथ, रवी प्रेरित होकर कक्षा से बाहर चला गया. उन्होंने पट्टे और अपने वित्तिय स्वास्थे पर इसके प्रभाव का ध्यान रखते हुए अपने कैफे के प्रबंधन की चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार महसूस किया. क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपपणी करें और घंटी आइकन दबाएं. एक थंडी दोपहर में, रवी अपनी कक्षा में चला गया, अपने शिक्षक से एक और आकरशक पाठ के लिए उच्साहित होकर, जो अपनी कहानी कहने की क्षमताओं के लिए जाना जाता है. आज का विशय इंड एज एक सो उन्नीस था, जो सेवा रियायत व्यवस्था से संबंधित है. रवी इस बात को लेकर उच्सुक थे कि उनके शिक्षक इस जटे लवधारना को एक कहानी में कैसे पिरोएंगे. शुब दोपहर, कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया, उसकी मुस्कान प्रभावशाली थी. आज, हम एक कथा के माध्यम से सेवा रियायत व्यवस्था का पता लगाएंगे. आईए कल्पना करें कि रवी ने अपने समुदाय में एक सारवजनिक पार्क को विक्सित करने और प्रबंधित करने की परियोजना शुरू की है. रवी की आखे दिल्चस्पी से चौड़ी हो गई. एक पार्क यह मजेदार लगता है. वास्तव में यह है शिक्षक ने जारी रखा. इस परिद्रिश्य में स्थानिय सरकार ने रवी को सेवा रियायत व्यवस्था से सम्मानित किया है. इसका मतलब यह है कि उसे एक निर्दिश्ट अवधी, मान लीजिये कि 20 वर्ष के लिए पार्क को विक्सित करने, संचालत करने और बनाए रखने का अधिकार है. इस दौरान, रवी जनता को पार्क सेवाएं, जैसे रखर खाव, सुविधाएं और मनोरंजग गतिविधियां प्रदान करेगा. यह एक बड़ी जिम्मेदारी की तरह लगता है. रवी ने जानकारी को आत्मसात करते हुए कहा. बिलकुल. हाला की, इसमें एक दिक्कत है. शिक्षक ने समझाया. हाला की रवी के पास पार्क को संचालित करने का अधिकार है. स्थानिय सरकार अभी भी भूमी का स्वामित्व बरकरार रखती है. इन्डस्ट्रीज एस 119 के अनुसार, रवी को अपने वित्तिय विवर्णों में इस व्यवस्था का हिसाब देना होगा. ठीक है, लेकिन वहां ऐसा कैसे करता है? रवी ने उच्सुक्ता से पूछा. शिक्षक ने विस्तार से बताया, पहला कदम सेवा रियायत से संबंधित वित्तिय संपत्ति या अमूर्ध संपत्ति को पहचानना है. यदी सरकार ने रवी को पार्क तक पहुँच के लिए उप्योग करताओं से शुल्क लेने का अधिकार प्रदान किया है, तो इससे राजस्व उत्पन होता है. इस मामले में, रवी एक वित्तिय परिसंपत्ति को मान्यता देगा जो उप्योग करताओं से नकदी प्रवाह प्राप्त करने के उनके अधिकार को दर्शाता है, जैसे कि प्रवेश शुल्क और घटनाओं से किराये की आए. रवी ने संबंध समझते हुए सिरहिलाया. परिचालन अनुदान प्रदान करती है, तो उसे एक अमूर्थ संपत्ति की पहचान करनी चाहिए, शिक्षक ने स्पष्ट किया. यह अमूर्थ संपत्ति सेवा रियायत व्यवस्था के तहत उसे दिये गए अधिकारों का प्रतिनिधित्व करती है. उदाहरण के लिए, यदि सरकार खेल का मैदान बनाने के लिए धनराशी का योगदान देती है, तो रवी इसे अपनी बैलन्स शीट पर एक अमूर्थ संपत्ति के रूप में दर्ज करेगा. यह दिल्चस्प है, सर, खर्चों के बारे में क्या? रवी ने आगे पूछा, शिक्षक ने समझाया, पार्प का प्रबंधन करते समय रवी को भी खर्च उठाना पड़ेगा. इंडेस 119 के अनुसार, उसे इन खर्चों को उसी रूप में पहचानने की आवश्चक्ता होगी जैसे वे किये गए हैं. उदाहरण के लिए, यदि वह पार्प के रखरखाव के लिए कर्मचारियों को नियुक्त करता है या उपकरण खरीदता है, तो ये लागत उसके लाभ और हानी विवरण में दिखाई देगी. रवी ने एक पल के लिए सोचा और फिर पूछा, इससे मेरी समग्र वित्तिय स्थिती पर क्या प्रभाव पड़ेगा? शिक्षक ने कहा, प्रभाव महत्वपूर्ण है, वित्तिय और अमूर्द संपत्तियों को पहचानने से, रवी की बैलेंस शीट सेवा रियायत व्यवस्था से प्राप्त मूल्य की सपष्ट तस्वीर दिखाएगी. इसके अतिरिक्त, उसे यह सुनिश्चित करने की आवशक्ता होगी कि उप्योग करता शुलक और अनुदान से उसका राजस्व व्यवस्था की आर्थिक वास्तविक्ता को दर्शाते हुए सटीक रूप से रिपोर्ट किया गया है. वाह, यह विचार करने लायक बहुत कुछ है. रवी ने स्वीकार किया. अगर व्यवस्था खत्म हो गई तो क्या होगा? मैं इसका हिसाब कैसे दूँ? शिक्षक ने आगे कहा, जब सेवा रियायत व्यवस्था समाप्थ हो जाएगी, तो रवी को संपत्ती के मूल्य और किसी भी शेश दायत्वों पर विचार करना होगा. अगर उसने पार्क विक्सित करने में निवेश किया है, तो उसे यहां आकलन करना होगा कि क्या वह उन लागतों को वसूल कर सकता है. वित्तिय या अमूर्द समपत्ती में किसी भी शेश मूल्य का उचित हिसाब लगाया जाना चाहिए. जैसे ही पार्ट समाप्त हुआ, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें. रवी, Industries AS 119 सेवा रियायत व्यवस्था में पारदर्शिता पर जोड देता है. यह सुनिश्चित करता है कि सार्वजनिक शेत्र और निजीक शेत्र दोनों संस्थाएं अपने अधिकारों और दायत्वों का सटीक हिसाब लगा सकें. यह समझ आपको स्पष्ट वित्तिय तस्वीर पेश करते हुए अपने प्रोजेक्ट को प्रभावी धंग से प्रबंधित करने में सक्षम बनाएगी. सेवा रियायत व्यवस्था के नए ज्यान से रवी प्रेरित होकर कक्षा से बाहर चला गया. उन्होंने पार्प के प्रबंधन की चुनौती लेने के लिए तैयार महसूस किया, यह सुनिश्चित करते हुए कि वह अपने उद्यम के हर पहलों का सटीक हिसाब दे सकें. क्रिप्या सूचनाए प्राप्त करने के लिए साजा करें, सदस्यता लें, टिपणी करें और घंटी आइकन दबाएं. एक धूब भरी सुभा में, रवी अपने शिक्षक से सीखने के लिए उच्सुक होकर अपनी कक्षा में दाखिल हुआ, जो अपने आकरशक कहानी कहने के द्रिष्टिकोन के लिए प्रसिद्ध थे. आज का विशय इंड एज एक सौबीस था, जो सरकारी रणों के लेखांकन पर केंद्रित है. रवी यह जानने के लिए उच्साहित थे कि उनके शिक्षक इस विशय को एक मनोरम कथा में कैसे बदल देंगे. सुप्रभाद, कक्षा, शिक्षक ने अभिवादन किया, उसकी आवाज उच्साह से भरी थी. आज हम एक कहानी के माध्यम से सरकारी रणों के बारे में जानेंगे. आईए कलपना करें कि रवी का अपने समुदाय में एक स्थाई बेकरी खोलने का सपना है. इस उद्यम को शुरू करने के लिए उसे वित्तिय सहायता की आवश शकता है और वह छोटे व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए डिजाइन किये गए सरकारी रण के लिए आवेदन करने का निरनय लेता है. रवी परिद्रिश्य से उच्सुक होकर जुग गया. यह एक महान अवसर की तरह लगता है. सर, लेकिन रिण कैसे काम करता है? शिक्षक ने बताया, सरकार रवी के आवेदन को मंजूरी दे देती है और उसे सामान्य से कम ब्याजदर पर पांच लाख रुपए का रिण प्रदान करती है. यह रिण उन्हें उपकरण, सामगरी खरीदने और प्रारमभिक परिचालन लागत को कवर करने में मदद करेगा. हाला कि रिण की शर्तों में विशिष्ट शर्ते शामिल हैं, जिन्हें रवी को पांच साल के बाद रिण माफी के लिए अरहता प्राप्ट करने के लिए पूरा करना होगा. कर्ज माफी? यह कैसे काम करता है? रवी ने पूछा, उसकी जिग्यासा बढ़ गई. अच्छा सवाल है. इंड एज 120 के तहट, जब रवी को सरकारी रिण मिलता है, तो उसे इसे अपनी बैलेंस शीट पर देंदारी के रूप में पहचानना चाहिए, शिक्षक ने विस्तार से बताया. रिण राशी एक वित्तिय दायत्व का प्रतिनिधित्व करती है, और उसे इसे समय के साथ, आम तौर पर ब्याज के साथ वापस चुकाना होगा. हाला कि चुकी यह रिण विशेश रूप से उद्यमिता को प्रोचसाहित करने के लिए डिजाइन किया गया है, सरकार अनुकूल शर्तों की पेशकश कर सकती है, जिसमें कम ब्याज दर या कुछ शर्ते पूरी होने पर संभावित माफी शामिल है. रवी ने अवधारणा को समझने की शुरुवात करते हुए सिर हिलाया. तो इसका मेरे लेखांकन पर क्या प्रभाव पड़ता है? शिक्षक ने आगे कहा, एक बार जब रवी धन का उप्योग करना शुरू कर देता है, तो उसे रिण के ब्याज व्याय का हिसाब रखना होगा. हर महीने, जैसे ही वह भुक्तान करता है, वह अपने लाब और हानी विवरण में ब्याज व्याय दर्ज करेगा. हाला कि यदी वह रिण माफी के मान्दंडों को पूरा करता है, तो वह रिण के उस हिस्से को सरकारी अनुदान के रूप में मान्यता दे सकता है. दिल्चस्प तो मैं अनुदान का हिसाब कैसे दूँ? रवी ने उच्शुक्ता से पूछा. शिक्शक ने समझाया, यदी रवी रिण माफी के लिए अरहता प्राप्त करता है, तो उसे उस राशी का आकलन करना चाहिए जिसे वह अनुदान के रूप में पहचान सकता है. इंड एज 120 के अनुसार, वह इस अनुदान को अपने लाभ और हानी विवरण में आय के रूप में दर्ज करेगा, जिससे उसके समग्र खर्चों को कम करने में मदद मिलेगी. यह सम्मान उन्हें सरकार से प्राप्त वित्तिय सहायता को सटीक रूप से प्रतिभिम्बित करने में मदद करता है. समझ गया. लेकिन क्या होगा अगर मैं माफी की शर्टों को पूरा नहीं कर पाता? रवी ने थोड़ा चिंतित होकर पूछा. शिक्षक ने उसे आश्वस्त किया. यदि रवी मानदंडों को पूरा नहीं करता है, तो उसे रिन चुकाना जारी रखना होगा और इससे जुड़े ब्याज व्याय को स्वीकार करना होगा. यह सुनिश्चित करता है कि उसके वित्तिय विवर्ण सटीक रहें और उसके दायत्वों को प्रतिबिम्बित करें. जैसे जैसे कक्षा आगे बढ़ी, रवी चर्चा में और अधिक व्यस्त हो गया. क्या होता है जब रिन पूरी तरह से चुका दिया जाता है? शिक्षक ने समझाया, एक बार जब रवी ने पूरी तरह से रिन चुका दिया है, तो उसे अपनी बैलेंस शीट से देंदारी हटा देनी चाहिए. उस समय, उसके पास अपनी वित्तिय स्थिती की स्पष्ट तस्वीर होगी, जिससे पता चलेगा कि अब उस पर वह दायित्वन नहीं है. यदि वह रिन के किसी भी हिस्से को अनुदान के रूप में पहचानने में सक्षम था, तो यह उसके लाब और हानी विवरण में भी सकारात्मक योगदान देगा. जैसे ही पाठ समाप्थ हुआ, शिक्षक ने संक्षेप में कहा, याद रखें, रवी, इंडेस 120 सरकारी रिनों के लेखांकन में पारदर्शिता और जवाब देही पर जोड देता है. इन रिनों और किसी भी संभावित अनुदान को पहचानने के तरीके को समझने से आपको लेखांकन मानकों का अनुपालन करते हुए अपनी बेकरी के वित्त को प्रभावी धंग से प्रबंधित करने में मदद मिलेगी. सरकारी रिनों की नई समझ के साथ रवी प्रेरित और आश्वस्थ होकर कक्षा से बाहर निकला. उन्होंने वित्तिय लेखांकन और सरकारी सहायता की जटिलताओं से निपटने के ज्यान से सुसजित स्थाई बेकरी खोलने की अपनी यात्रा शुरू करने के लिए तैयार महसूस किया.